Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम कंप्लीट World Geography map के माध्यम से कवर करेंगे और सब यहाँ पे महाद्वीप वाइज देखेंगे, सभी कॉन्टिनेंट वाइज चीज़ें कवर करेंगे और हर टॉपिक इसी वीडियो के माध्यम से आपका कवर हो जाएगा। अब देख लीजिए, इसमें सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट महाद्वीप होगा वो होगा एशिया महाद्वीप। एशिया महाद्वीप के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ना है, अफ्रीका के बारे में, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ना है। इसके अलावा जितने भी छोटे छोटे महाद्वीप मतलब द्वीप समूह जिसको कहते हैं, माइक्रोनेशिया, पॉलीनेशिया, मेलानेशिया, इनसे भी क्वेश्चन बनते हैं जो कि RO/ARO एग्जाम में ये वाले क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। और बाकी के जो टाइप है, ये जो सातों महाद्वीप हैं, इनसे भी कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो आपके वीडियो के री एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, वीडियो का आने वाला एग्जाम या फिर जितने भी एग्जाम हैं जिसमें World Geography पूछी जाती है, उन सभी के लिए ये वीडियो काम करेगा। तो इसको बहुत ध्यान से कवर करिएगा। जो भी टेस्ट वगैरह है या फिर जो भी नोट्स वगैरह आप देखते हैं, वो सभी नोट्स और सभी टेस्ट ज्वाइन करने के लिए जो पेड ग्रुप है उसको ज्वाइन करना हो तो इस नंबर पर WhatsApp करके ग्रुप की डिटेल्स ले सकते हैं। डिटेल्स प्रॉपरली पढ़कर उसको ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें सभी जो हैंड रिटन नोट्स हैं वो मिल जाएंगे, टेस्ट वगैरह सब चीज़ें, क्विज वगैरह सब मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने दक्षिणी अमेरिका लिया है और जो सबसे इंपॉर्टेंट वाले महाद्वीप हैं वो है एशिया महाद्वीप, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है और इसके अलावा यूरोप से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उत्तरी अमेरिका से पूछे जाते हैं, लेकिन मैंने कई बार उसको पहले भी कवर कराया हुआ है, इसीलिए इसको दक्षिणी अमेरिका को पहले करेंगे। इसी वीडियो में लास्ट में सभी महाद्वीप आ जाएंगे। तो दक्षिणी अमेरिका में बात करते हैं, पहले पॉलिटिकल मैप इधर दिया हुआ है और जो चीज़ें फिजिकल में इंपॉर्टेंट है इधर दी हुई हैं। तो पहले मैप से देख लेंगे। यहाँ पे चार तरह के घास के मैदान पाए जाते हैं, तो पूछा जा सकता है इनमें से कौन सा दक्षिणी अमेरिका में है। तो चारों दक्षिणी अमेरिका में है। एक तो हो गया लानोस, दूसरा हो गया सेल्वास, तीसरा कंपास, तीसरा पंपास, चौथा है यहाँ पर पंपास। तो ये सभी कहाँ पाए जाते हैं? तो सभी हैं यहाँ पर घास के मैदान दक्षिणी अमेरिका में। इधर जो है ये पेटागोनिया का पठार पाया जाता है, ये पठार है पेटागोनिया का पठार। और सबसे ऊंची अगर चोटी की बात करें पूरे दक्षिणी अमेरिका की तो ये है एकांकागुआ चोटी। और विश्व की सबसे लंबी रेंज जो है, अभी सब यहाँ पे मैप से बस देख रहे हैं, तो ये जो सबसे लंबी रेंज है इसका नाम है एंडीज़, जो कि दक्षिणी अमेरिका में है। सबसे लंबी हो गई एंडीज़। और एक है रॉकीज रेंज जो कि नॉर्थ अमेरिका में है, वो सेकंड नंबर पर लार्जेस्ट रेंज है। और थर्ड पे आती है एक ग्रेट डिवाइडिंग रेंज जो कि ऑस्ट्रेलिया में है, और फोर्थ नंबर पर हमारा हिमालय आता है। तो ये चीज़ें हैं, लंबाई की बात की जा रही है यहाँ पर, ऊंचाई की बात नहीं की जा रही है। इसके अलावा यहाँ पर एक ज्वालामुखी पर्वत है जिसका नाम है ओजस डेल सलाडो, यहाँ पर स्थित है चिली के पास, ओजस डेल सलाडो। देखिए ये चिली देश है, इधर जो लंबा लंबा है। अगर बात करें कि सबसे बड़ा देश कौन सा है पूरे दक्षिणी अमेरिका का, तो ब्राज़ील है, ये पीला वाला ब्राज़ील सबसे बड़ा है। और सबसे छोटे की बात करें तो यहाँ पर है एक फ्रेंच गुयाना, ये यहाँ का देश नहीं है, ये एक टेरिटरी है फ्रांस की, ये फ्रांस की टेरिटरी है जो कि दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। अभी हम सब ये भी देखेंगे क्या कौन किसकी टेरिटरी है।
नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं, ये अमेजन नदी जो है ये जीरो डिग्री इक्वेटर के पास बहती है, यहाँ पर जीरो डिग्री जाता है और जीरो डिग्री के आसपास वाला जो क्षेत्र होता है काफ़ी गर्म होता है। तो इसके आसपास वाले जो घास के मैदान हैं वो भी उष्णकटिबंधीय घास के मैदान होंगे, ट्रॉपिकल रीजन वाले होंगे। और ये जो पंपास वगैरह हैं ये दूर है थोड़ा जीरो डिग्री से, तो इसे कहते हैं शीतोष्णकटिबंधीय या फिर सब ट्रॉपिकल घास के मैदान। नेक्स्ट बात करेंगे, एक यहाँ पर मरुस्थल है जिसका नाम है अटाकामा मरुस्थल, जो कि विश्व का सबसे सूखा शुष्क मरुस्थल है। चौथा ये सबसे बड़ा महाद्वीप है दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप। एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अंटार्कटिका फिर आता है, फिर यूरोप, फिर ऑस्ट्रेलिया। तो ये चौथे नंबर पर आता है दक्षिणी अमेरिका। याद रखना ये कि अंटार्कटिका जो है यूरोप और ऑस्ट्रेलिया से बड़ा है। अंटार्कटिका कौन सा रीजन होगा? तो ये मान लीजिए पूरी पृथ्वी है, तो जो ऊपर वाला हिस्सा है ये एक सागर है जिसका नाम है आर्कटिक महासागर। ये महाद्वीप नहीं है, ऐसे देखने में लगता है कि ऊपर वाला भी एक महाद्वीप होगा, लेकिन ये जो अंटार्कटिका महाद्वीप है ये नीचे वाले में है, दक्षिणी ध्रुव में। नेक्स्ट बात करते हैं स्थलरुद्ध देश कौन कौन से हैं ये दक्षिणी अमेरिका के, तो दो ही हैं, बोलिविया और पराग्वे। इनसे काफ़ी ये चीज़ क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि दक्षिणी अमेरिका के दो दो ही हैं जो स्थलरुद्ध हैं, लैंड लॉक्ड हैं, तो बोलिविया है और पराग्वे। ये हो गया बोलिविया, ये मैप में देखिए ये बोलिविया हो गया, ये हो गया पराग्वे। बोलिविया की राजधानी यहाँ पर लापाज और पराग्वे की है असंसियान। बोलिविया की लापाज, पराग्वे की असंसियान है। बाकी जो यहाँ पे पहला पार्ट है इसको देख लेते हैं, ये पार्ट वन है, जो ऊपर वाले जितने भी देश हैं इसको पार्ट वन के माध्यम से देख लेंगे। तो पहले आएगा यहाँ पर कोलंबिया, ये कंट्री है कोलंबिया। सभी मैप के माध्यम से एक दिमाग में रहता है तो चीज़ें याद रहती हैं। और इसी कोलंबिया से ही जुड़ा हुआ है ये पनामा शहर, और यहीं पर है पनामा नहर। तो पनामा नहर जो है किसके किसके पास है? यही कोलंबिया, दक्षिणी अमेरिका के कोलंबिया के पास है। तो ये हो गया कोलंबिया जिसकी राजधानी है बोगोटा। फिर आता है ये सेकंड नंबर पर वेनेजुएला जिसकी राजधानी है कराकस। फिर यहाँ पे आएगा एक छोटा सा कंट्री जिसका नाम है गुयाना, इसकी राजधानी है जॉर्ज टाउन। ये जो राजधानियाँ हैं दक्षिणी अमेरिका की ये इंपॉर्टेंट रहती हैं ज़्यादा। तो जहाँ पे जो चीज़ इंपॉर्टेंट है, किसी का फिजिकल मैप इंपॉर्टेंट होता है, किसी का पॉलिटिकल, तो यहाँ पे पॉलिटिकल ज़्यादा ध्यान देना है। वेनेजुएला की राजधानी कराकस। फिर आता है यहाँ पर गुयाना, गुयाना की राजधानी जॉर्ज टाउन। फिर एक छोटा सा कंट्री आता है ये ग्रीन वाला जो है, इसका नाम है सूरीनाम। सूरीनाम की राजधानी है यहाँ पर पैरामारिबो, सूरीनाम की पैरामारिबो। उसके बाद फ्रेंच गुयाना आता है जिस पर फ्रांस का अधिकार है, इसकी राजधानी है केएनी। सूरीनाम की राजधानी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसकी राजधानी है पैरामारिबो। नेक्स्ट बात करेंगे बाकी के जो पार्ट है, ये हो गया पहला पार्ट ऊपर जो गोला बना है, और बाकी का इसको हम सेकंड पार्ट में पढ़ रहे हैं। तो सेकंड पार्ट में ये पहला आएगा इक्वाडोर। इक्वाडोर कहाँ है? तो ये है इक्वाडोर, ये हो गया इक्वाडोर जिसकी राजधानी क्विडो, इक्वाडोर की राजधानी क्विडो। उसके बाद पेरू आएगा, पेरू है ये ग्रीन वाला, इसकी राजधानी है लीमा। देखिए इक्वाडोर भी समुद्र से सीमा साझा कर रहे हैं, बाकी सभी कंट्री समुद्र से सीमा साझा कर रहे हैं बोलिविया और पराग्वे को छोड़कर। पेरू की राजधानी हो गई लीमा, लीमा। उसके बाद ये है चिली, ये पीला वाला जो है ये चिली, इसकी राजधानी है सैंटियागो। फिर आएगा ब्राज़ील, ये सबसे बड़ा वाला देश हम ब्राज़ील देख रहे हैं, इसकी राजधानी है ब्राज़ीलिया, इसकी राजधानी है ब्राज़ीलिया।
और ये सबसे बड़ा देश है और विश्व में बात करें तो ये पाँचवें नंबर पर आता है, विश्व का पाँचवें नंबर का सबसे बड़ा देश है। फिर आएगा अर्जेंटीना जो सेकंड लार्जेस्ट है यहाँ पर, ये हो गया ग्रीन वाला अर्जेंटीना, ये ग्रीन वाला हो गया अर्जेंटीना जिसकी राजधानी ब्यूनस आयर्स। फिर आता है उरुग्वे। उरुग्वे कहाँ है? तो ये वाला देश है उरुग्वे, ब्राज़ील और अर्जेंटीना के बीच में है उरुग्वे और इसकी राजधानी है मॉन्टेवीडियो। उरुग्वे की राजधानी मॉन्टेवीडियो। इसके अलावा इसमें जो चीज़ें पूछी जाती हैं, ड्रेक पैसेज कहाँ है? तो ड्रेक पैसेज जो है दक्षिणी अमेरिका को अंटार्कटिका से अलग करता है। ये पैसेज पूछा जा सकता है, ड्रेक पैसेज किसके किसके बीच में है? दक्षिणी अमेरिका और अंटार्कटिका के बीच में। और यहीं पर एक जलसंधि है जिसका नाम है मैगलन जलसंधि। ये मैगलन जलसंधि, स्टेट ऑफ मैगलन जो है, ये पूरे जो मुख्य भूमि है दक्षिणी अमेरिका की मुख्य भूमि, उसको एक द्वीप है यहाँ पर, छोटा सा द्वीप जिसका नाम है टियरा डेल फ्यूगो। तो मैगलन जलसंधि जलसंधि जो है ये पूरे मुख्य भूमि को टियरा डेल फ्यूगो से अलग करती है, मैगलन जलसंधि। तो पूछा जा सकता है किस भाग में है मैगलन, तो दक्षिणी अमेरिका के सबसे दक्षिणी भाग में। नेक्स्ट बात करेंगे, एंडीज पर्वतमाला जो है ये विश्व की सबसे लंबी श्रृंखला है और इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम है एकांकागुआ चोटी। और यहाँ के जो पठार और झीलें वगैरह हैं तो बोलिविया का पठार है यहाँ पर, बोलिविया देश के पास ही है, पेरू और बोलिविया के बीच में पड़ता है ये बोलिविया का पठार, और ये टिन उत्पादन के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। पैटागोनिया का पठार, पठार यहाँ पर है जो कि अर्जेंटीना में हमने देखा था, पैटागोनिया पठार अर्जेंटीना में है। और ये जो है यहाँ पे फॉकलैंड ठंडी धारा बहती है इसी के बगल से, ये मैप में देखिए यहाँ पे, यहाँ पर है, ये है पैटागोनिया का पठार और यहीं पर जो है फॉकलैंड ठंडी धारा बहती है जो कि इसको काफ़ी शुष्क बना देती है इस पठार को। नेक्स्ट बात करेंगे जो मेटोग्रोसो का पठार है, एक मोटोग्रोसो का पठार, ये मध्य ब्राज़ील में आता है और सोने और हीरे के लिए प्रसिद्ध है। फिर एक मराकाइबो झील है यहाँ पर दक्षिणी अमेरिका में जो कि वेनेजुएला के उत्तर में है। वेनेजुएला सबसे उत्तरी हमने एरिया देखा था, वेनेजुएला काफ़ी गरीब देश अब हो चुका है, तेल के तेल के खदान यहाँ पर काफ़ी है लेकिन फिर भी यहाँ पे महंगाई बहुत ज़्यादा है। तो वेनेजुएला के उत्तर में है ये मराकाइबो झील और ये तेल उत्पादक झील है, काफ़ी प्रसिद्ध है तेल उत्पादन के लिए। टीटीकाका लेक, ये टीटीकाका जो है पेरू और बोलीविया की सीमा पर स्थित है और सबसे ऊंची नौकागम्य झील है, मतलब यहाँ पर नाव चलाई जाती है, ऐसी झील सबसे ऊंची ऐसी है जिस पर नाव चलाई जा सकती है। फिर आती है एक पोपो झील जो है ये पेरू और चिली की सीमा पर स्थित है पोपो झील। चिली जो है ये नाइट्रेट का सबसे बड़ा उत्पादक है विश्व में, नाइट्रेट का उत्पादक की बात करें तो चिली सबसे बड़ा है। फिर नेक्स्ट बात करेंगे, इस वाले महाद्वीप में बहुत कम चीज़ें याद रखनी है और सभी हमने वन लाइनर में लिख दी है और बाकी जो है उसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसको ज़रूर देखिएगा। ऑस्ट्रेलिया वगैरह जो है उसके मैप में बहुत सारी चीज़ें ऐसी पूछी जाती है, कौन सा उत्तर में है कौन सा दक्षिण में है। पराग्वे, उरुग्वे और पराना नदियाँ जो है यहाँ पर हैं दक्षिणी अमेरिका में, और इनसे मिलकर जो एक मैदान बनता है, एक बेसिन बनता है जिसका नाम है ला प्लाटा बेसिन। तो पूछा जा सकता है ला प्लाटा बेसिन जो है किस महाद्वीप में स्थित है, तो यह है दक्षिणी अमेरिका में, जो कि पराग्वे, उरुग्वे और पनाना नदियों से बनता है। ये नदी के नाम भी हैं, ये देश के नाम भी हैं।
नेक्स्ट बात करेंगे दक्षिणी अमेरिका को पक्षियों का महाद्वीप कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर ज़ीरो डिग्री जो है इक्वेटर वो अमेजन बेसिन से होकर जाती है और वहाँ पे काफ़ी घने जंगल पाए जाते हैं जिसको अमेजन के जंगल कहते हैं, और वहाँ पे पक्षियों की कई सारी प्रजातियाँ पाई जाती हैं, इसलिए इसको पक्षियों का महाद्वीप भी कहा जाता है। साओ पालो जो कि ब्राज़ील में है, ये ब्राज़ील की सबसे बड़ी कहवा मंडी है। कहवा मंडी कहाँ पे है? साओ पालो, ये ब्राज़ील में है। कोटोपैक्सी और चिम्बाराजो दो यहाँ पर ज्वालामुखी पर्वत है, जो कि ये ज्वालामुखी पर्वत दोनों इक्वाडोर में है, कोटोपैक्सी और चिम्बाराजो। नेक्स्ट बात करेंगे अर्जेंटीना जो है, अर्जेंटीना, ब्राज़ील, उरुग्वे में एक घास पाई जाती है जिसका नाम है अल्फा अल्फा घास। तो पूछा जा सकता है अल्फा अल्फा घास किस महाद्वीप में पाई जाती है, तो ये दक्षिणी अमेरिका में पाई जाती है। केला का सबसे बड़ा निर्यातक जो है यहाँ पर इक्वाडोर है, विश्व का सबसे बड़ा केला निर्यातक इक्वाडोर है। सबसे बड़ी तांबे की खान कहाँ पे है? तो चिली में ही स्थित है, जिसका नाम है चुक्कीमाटा खान। ये पूछा जा चुका है कई बार, तांबे की खान चुक्कीमाटा कहाँ पर स्थित है? तो ये चिली में है। अर्जेंटीना की दलदली भूमि को क्या कहा जाता है, जो हमने देखा था सेकंड लार्जेस्ट यहाँ का देश है दक्षिणी अमेरिका का अर्जेंटीना, वहाँ पर दलदली भूमि को ग्रैंड चाको कहा जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे मैगलन जलसंधि जो है ये दक्षिणी अमेरिका के दक्षिणी भाग जो कि उसका दक्षिणी एक द्वीप था टेरा डेल फ्यूगो, उससे अलग करती है मैगलन जलसंधि। भूमध्य रेखा और मकर रेखा इसी द्वीप से होकर गुजरती है, दो रेखाएं मुख्य रेखाएं यहाँ से गुजरती हैं, एक भूमध्य रेखा हो गई, एक मकर रेखा। भूमध्य रेखा पर जो इसके देश आते हैं वो आता है इक्वाडोर, कोलंबिया और ब्राज़ील। इक्वाडोर ये हमने देखा था अभी मैप में, भूमध्य रेखा पर आता है इक्वाडोर, कोलंबिया और ये हो गया ब्राज़ील। और मकर रेखा पर जो आता है ये हो गया चिली और इधर हो गया अर्जेंटीना, पराग्वे और ब्राज़ील। चिली, अर्जेंटीना, पराग्वे और ब्राज़ील जो है ये मकर रेखा पर आते हैं। तो पूछा जा सकता है इनमें से कौन सा मकर पे आता है, कौन किस पे आता है। अब यूरोप महाद्वीप देखना है तो ये सिक्स्थ लार्जेस्ट महाद्वीप है। पहले नंबर पर एशिया, फिर अफ्रीका, फिर उत्तरी अमेरिका, फिर दक्षिणी अमेरिका, अंटार्कटिका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया। अब यूरोप के उत्तर में कौन कौन सा चीज़ है, कहाँ उत्तर दक्षिण में क्या क्या है, तो उत्तर में है बैरेंट सागर, इधर जो है ये बैरेंट सागर है उत्तर में, और ये जो है आर्कटिक महासागर भी इसको कहा जा सकता है। दोनों में से कुछ भी लिखा मिल सकता है, चाहे बैरेंट सागर, सागर जो होते हैं वो छोटे भाग होते हैं महासागरों के, तो बैरेंट सागर इसके उत्तर में है, आर्कटिक महासागर का हिस्सा है। दक्षिण में है इसके भूमध्य सागर या फिर मेडिटेरेनियन सी जिसको कहते हैं, ये हो गया भूमध्य सागर। फिर दक्षिण में हो गया भूमध्य सागर, पश्चिम में हो गया अटलांटिक महासागर, इधर जो है अटलांटिक ओशन है। फिर पूर्व में यूराल पर्वत है, ये हो गया यूराल माउंटेन ये वाला। फिर काकेकस पर्वत है इधर, ये हो गया काकेकस पर्वत इधर ही साइड है। कैस्पियन सागर भी यहीं पर है। तो ये सब सीमा बनाते हैं। पूछा जा सकता है यूरोप की सीमा निर्धारित करने वाले कौन कौन से जगह है, मतलब क्या क्या है। तो पहले तो पश्चिम में अटलांटिक महासागर है, दक्षिण में भूमध्य सागर है, उत्तर में बैरेंट सागर है, और पूर्व वाला ज़्यादा पूछा जाता है तो यूराल पर्वत, काके काकेकस पर्वत, कैस्पियन सागर, ये सभी पूर्व में है इसके। अब कुछ जल संधियाँ जो कि पूछी जाती हैं, तो जल संधियों में पहली है जिब्राल्टर जल जल संधि, जो कि स्पेन जो है, ये वाला स्पेन हो गया, स्पेन को ये मोरक्को से अलग करती है। ये स्पेन जो हो गया, ये हो गया स्पेन, और यहीं पर ये जिब्राल्टर जल संधि है, ये अफ्रीका का देश है मोरक्को। तो स्पेन और मोरक्को के बीच में जिब्राल्टर जल संधि, या फिर इस तरह से भी पूछा जा सकता है किन दो वाटर बॉडी बॉडीज़ के बीच में है, तो इधर हो गया भूमध्य सागर, इधर हो गया अटलांटिक महासागर, इन दोनों को जोड़ने का काम करती है जिब्राल्टर जल संधि। तो यहाँ पे दोनों चीज़ें लिखी हुई हैं, स्पेन जो कि यूरोप का है और मोरक्को अफ्रीका से इसको दोनों को अलग करने का काम करती है जिब्राल्टर, और भूमध्य सागर और अटलांटिक महासागर के बीच में स्थित है, उनको जोड़ने का काम करती है। अगली जल संधि यहाँ पर बोनीफेसियो जल संधि। बोनीफेसियो जल संधि कहाँ पर है मैप में? तो ये सर्डिनिया, इटली के सर्डिनिया से और सिसिली, सिसिली ये भी इटली का ही है, इनको दोनों को जोड़ने का काम करती है बोनीफेसियो जल संधि। अभी मैप में कहाँ है? तो ये हो गया सर्डिनिया, इधर ये ग्रीन वाला भाग हो गया सर्डिनिया, और ये हो गया इधर सिसिली, इनके बीच में जो जल संधि इसका नाम है बोनीफेसियो जल संधि। नेक्स्ट बात करते हैं, और ये अगर कहा जाए किस सागर के बीच में है तो टायरेनियन सागर और भूमध्य सागर के बीच में है। टायरेनियन सागर और भूमध्य, टायरेनियन सागर कहाँ पे है मैप में? तो अभी दिखाते हैं यहाँ पर टायरेनियन सागर कहाँ पर होगा। इधर देखिए ऊपर वाले मैप में ये हो गया टायरेनियन सागर, ये टायरेनियन सागर, और इधर हो गया एड्रियाटिक सागर, ये है एड्रियाटिक सागर, ये है एजियन सागर, इसको एजियन सागर कहते हैं, और यहीं पर एक सागर है जिसका नाम है मरमरा सागर। तो ये एकदम दिमाग में रहना चाहिए। इधर टेरेनियन हो गया, फिर एड्रियाटिक, फिर एजियन, फिर इधर मरमरा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे अगली जो जल संधि उसका नाम है मेसिना जल संधि। मेसिना जल संधि जो है सिसिली द्वीप, इटली के सिसिली द्वीप को इटली प्रायद्वीप से अलग करती है। अब हमें यहाँ पे फिर से देखना है मैप में, ये जो सिसिली द्वीप था, ये है सिसिली द्वीप, इसको मुख्य भूमि जो इटली वाली मुख्य भूमि है उससे अलग करने का काम करती है। नेक्स्ट बात करेंगे, और ये अगर सागर की बात करें तो टेरेनियन सागर और भूमध्य सागर के बीच में स्थित है। ज़्यादा ये नहीं देखना है, यहाँ पे ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, सिसिली द्वीप और इटली प्रायद्वीप को अलग करने का काम करती है मेसिना जल संधि। फिर आती है ओट्रांटो जल संधि जो कि इटली और बाल्कन प्रायद्वीप के बीच में है, इटली और बाल्कन प्रायद्वीप के बीच में आएगी ओट्रांटो जल संधि। बस इतना याद रखिए, इसमें बाल्कन प्रायद्वीप ये वाले हैं, ये वाले जो सभी देश हैं इसको कहते हैं बाल्कन, बाल्कन कंट्रीज़। इनके बीच में इटली और बाल्कन कंट्रीज़ के बीच में जो संधि है उसका नाम है ओट्रांटो जल संधि। फिर आती है बास्पोरस जल संधि, मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो कि काला सागर और मरमरा सागर के बीच में है। कई बार पूछी जा चुकी है काला सागर और मरमरा सागर के बीच में कौन सी जल संधि है, तो बास्पोरस। और मैप में ही कहाँ है, तो इधर हो गया ये काला सागर हो गया और इधर हो गया ये मरमरा सागर, ये जो छोटा सा है ये मरमरा सागर हो गया। इन दोनों के बीच में जो जल संधि है इसका नाम है अभी जो देखा था बास्पोरस जल संधि। फिर कर्च जल संधि कहाँ है, तो ये अजोव सागर और काला सागर के बीच में है। इसमें हम इधर वाला इसलिए नहीं पढ़ रहे हैं क्योंकि इसके सागर ज़्यादा पूछे जाते हैं, बास्पोरस के, कर्च के, डार्डेनल्स के, तो इन तीनों के सागर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। काला सागर, मरमरा सागर, कर्च, कर्च जल संधि जो है अजोव सागर और काला सागर के बीच में है। अब अजोव सागर कहाँ पर है, तो ये वाला जो ये हो गया काला सागर बड़ा वाला, और यहीं पर है अजोव सागर, इसको कहते हैं मैप में देखिए ये हो गया अजोव सागर और ये हो गया काला सागर, इनके बीच में जो जल संधि है इसका नाम है कर्च जल संधि। नेक्स्ट बात करेंगे डार्डेनल्स जल संधि। डार्डेनल्स जो है बाल्कन प्रायद्वीप और अनातोलिया प्रायद्वीप के बीच में है। बस इतना याद रखना है कि मरमरा सागर और एजियन सागर के बीच में है। डार्डेनल्स कहाँ है? मरमरा सागर, मरमरा सागर ये है, इधर मरमरा सागर है और एजियन सागर, इसके बीच में जो है जो जल संधि है इसका नाम है डार्डेनल्स जल संधि। तो तीनों यहाँ पे याद रखना है। इधर हो गई अजोव सागर और काला सागर के बीच में हो गई कर्च जल संधि, और इधर जो काला सागर और इधर जो ये वाला जो सागर है जिसका नाम है मरमरा सागर, काला सागर और मरमरा सागर के बीच में जो जल संधि है इसका नाम है बास्पोरस जल संधि, काला सागर और मरमरा सागर के बीच में। उसके बाद मरमरा सागर और एजियन सागर के बीच में डार्डेनल्स जल संधि। ये बहुत पूछी जाती है, इसको कई बार इसलिए मैंने रिपीट किया है। अब खाड़ी देखते हैं तो रीगा की खाड़ी कहाँ पर है? तो ये एस्टोनिया और लाटविया के बीच में स्थित है और बाल्टिक सागर में आएगी ये रीगा की खाड़ी। ये है बाल्टिक सागर, एस्टोनिया और लाटविया के बीच में है ये रीगा की खाड़ी। रीगा जो है ये लाटविया की राजधानी है। नंबर वन पे देखिए यही लिखा है, तो यही हो गई, मैप में भी वन यहीं पे लिखा है। तो ये रीगा की खाड़ी यहाँ पर स्थित है, खाड़ी वाला ऐसे बना रहता है। तो ये हो गई रीगा की खाड़ी बाल्टिक सागर के अंतर्गत। फिर फिनलैंड की खाड़ी कहाँ पर है? तो फिनलैंड और एस्टोनिया के बीच में है। ये हो गया फिनलैंड, ये हो गया एस्टोनिया, इसके बीच में जो नंबर दो पे ये खाड़ी है इसका नाम है फिनलैंड की खाड़ी, और ये भी बाल्टिक सागर में आएगी। पूरा यहाँ से यहाँ तक पूरा बाल्टिक सागर है। और बाल्टिक कंट्री किसे कहते हैं, या फिर जो Nordic countries, Scandinavian countries, Balkan countries, ये सब अभी आएगा आगे। तो ये बोथनिया की खाड़ी कहाँ पर है? बोथनिया की खाड़ी स्वीडन और फिनलैंड के बीच में स्थित है। ये जो ये जो खाड़ी दिख रही है ये वाली, इसको कहते हैं बोथनिया की खाड़ी। ये स्वीडन और फिनलैंड के बीच में स्थित है। फिर आएगी इंग्लिश चैनल कहाँ पर है? तो ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में स्थित है इंग्लिश चैनल। ब्रिटेन, ये हो गया ब्रिटेन और ये हो गया फ्रांस, यहाँ पर स्थित है चौथे नंबर पर। फोर्थ, यहाँ पे भी फोर्थ लिखा है, यहाँ पर भी फोर्थ लिखा है, ये हो गया इंग्लिश चैनल। फिर बिस्के की खाड़ी कहाँ है? फ्रांस और स्पेन के बीच में। फ्रांस ये हो गया, स्पेन ये हो गया, इसके बीच में जो खाड़ी बनी है इसको कहते हैं बिस्के की खाड़ी, पाँचवें नंबर पर। फिर छठवें नंबर पर आएगी, ये छठवां नंबर है, ये लायन की खाड़ी। लायन की खाड़ी फ्रांस के दक्षिण में स्थित है, भूमध्य सागर के अंतर्गत। अब पहाड़ की बात करें तो यूरोप का सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो एल्ब्रुस चोटी है, 5642 मीटर है ये। अब कुछ पर्वत हैं, जैसे इंग्लैंड में कौन कौन सा पर्वत है, मैचिंग वगैरह में आता है, तो पिनाइन है, कैम्ब-, कैम्ब्रियन पर्वत है। पिनाइन काफ़ी पूछा जाता है, पिनाइन और कैम्ब्रियन इंग्लैंड में है। स्कॉटलैंड में ग्रैम्पियन पर्वत है। फ्रांस और स्पेन की सीमा पर एक पर्वत है जिसका नाम है पेरेनीज। पेरेनीज फ्रांस और स्पेन की सीमा पर स्थित है। फिर फ्रांस में कौन कौन से हैं? तो जूरा पर्वत आएगा। जूरा पर्वत पूछा जाता है किन दो देशों के बीच में स्थित है, तो फ्रांस और स्विट्जरलैंड के बीच में स्थित है जूरा पर्वत। फिर आएगा वासजेस पर्वत जो कि फ्रांस और जर्मनी के बीच में स्थित है। फ्रांस और जर्मनी के बीच में वासजेस पर्वत है। फिर आल्प्स जो है कई देशों में फैला हुआ है और आल्प्स की सबसे ऊंची चोटी भी पूछी जाती है, तो माउंट ब्लैंक जो है यहाँ की सबसे ऊंची चोटी है। आल्प्स स्विट्जरलैंड में है, फ्रांस में, इटली में, ऑस्ट्रिया में, जर्मनी में, कई देशों में फैला हुआ है।
स्पेन की बात करें तो यहाँ एक पर्वत है जिसका नाम है सियरा नेवादा, और इसी नाम से एक पर्वत अमेरिका में भी है, तो कंफ्यूज नहीं होना। सियरा नेवादा एक स्पेन में, एक अमेरिका में है, दोनों में से एक ही ऑप्शन रहेगा। फिर एक यहाँ पर है कैंटाब्रियन, जो कि उत्तरी स्पेन में स्थित है, कैंटाब्रियन पर्वत। फिर जर्मनी की बात करें तो जर्मनी में ब्लैक फॉरेस्ट है, बवेरिया आल्प्स है, एजबर्ग है और हॉर्ज है। ब्लैक फॉरेस्ट, बवेरिया आल्प्स, एजबर्ग और हॉर्ज कहाँ पर स्थित है? ये सभी जर्मनी में है। इटली में एक पर्वत है जिसका नाम है एपीनाइन। एपीनाइन बहुत पूछा जाता है कहाँ पर है, इटली में स्थित है। फिर बुल्गारिया में बाल्कन पर्वत है, बुल्गारिया में बाल्कन रेंजेस हैं और इसी के आसपास जो देश आते हैं उनको बाल्कन कंट्रीज़ भी कहा जाता है। रूस में है यूराल, रूस का हिस्सा एशिया में भी आता है और यूरोप में भी आता है। तो यहाँ पर स्थित है यूराल, बर्खोयांस्क, स्टेनोयाक और काकेकस, ये सभी रशिया के पर्वत है। नेक्स्ट बात करेंगे नदी की, तो टेम्स नदी जो है ये इंग्लैंड में स्थित है, उत्तरी सागर में जाकर गिरती है। कहाँ पर गिरती है ये चीज़ें बहुत पूछी जाती हैं, तो ये इंग्लैंड में बहती है और उत्तरी सागर में जाकर गिरती है। डेन्यूब नदी ये जर्मनी की है, ब्लैक फॉरेस्ट से निकलती है और काला सागर में जाकर गिरती है। डेन्यूब जो है बहुत इंपॉर्टेंट नदी है क्योंकि ये पांच राजधानियों से होकर गुजरती है। यूरोप की पांच राजधानी से गुजरने वाली नदी डेन्यूब है। पहली तो बुखारेस्ट से गुजरती है जो कि रोमानिया की राजधानी है, फिर बेलग्रेड से गुजरती है सर्बिया की राजधानी, बुडापेस्ट हंगरी की राजधानी, वियना जो है ऑस्ट्रिया की राजधानी है और ब्राटिस्लावा जो है स्लोवाकिया की राजधानी है। तो इतनी पांच राजधानियों से होकर गुजरती है। सभी राजधानियां भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। रोमानिया की है बुखारेस्ट, सर्बिया की है बेलग्रेड, बुडापेस्ट की हंगरी, वियना जो है ऑस्ट्रेलिया की है, ऑस्ट्रिया की है और ब्रिटिश ब्रतिस्लावा जो है स्लोवाकिया की है। फिर आती है रोन नदी, फ्रांस की जूरा पर्वत से निकलती है और भूमध्य सागर में जाकर गिरती गिरती है। काला सागर में डेन्यूब गिरती है, याद रखना है, डेन्यूब काला सागर। रोन जो है ये भूमध्य सागर में गिरती है और रोन के किनारे फ्रांस का एक शहर है जिसका नाम है लियोन। तो लियोन शहर पूछा जा सकता है किस नदी के तट पर स्थित है, तो ये रोन नदी पर है। फिर नेक्स्ट है यहाँ पर लुइरे नदी, ये फ्रांस की नदी है लुइरे नदी, और बिस्के की खाड़ी में जाकर गिरती है। बिस्के की खाड़ी में गिरती है लुइरे नदी। बिस्के की खाड़ी कहाँ है? तो स्पेन और फ्रांस के बीच में भी हमने देखा था। राइन नदी जो है सबसे बेस्ट नदी, अगर अंतःस्थलीय नदियों की बात करें जहाँ पे अंतःस्थलीय नदियों में परिवहन होता है, तो राइन नदी जो है ये जर्मनी, नीदरलैंड, स्विट्जरलैंड वगैरह में बहती है। आल्प्स पर्वत से निकलती है और उत्तरी सागर में गिरती है। उत्तरी सागर कहाँ पर है? तो इंग्लैंड के दक्षिण में हमने देखा था उत्तरी सागर है। फिर आती है और इसी राइन नदी के तट पर एकदम जहाँ पे समुद्र में गिरने वाली होती है तो वहाँ पर एक डैम, एक बंदरगाह है, एक पत्तन है जिसका नाम है रॉटरडैम। रॉटरडैम जो है राइन नदी के तट पर स्थित है। फिर बात करेंगे यहाँ पर एल्ब नदी की, ये चेक गणराज्य के पर्वतों से निकलती है और उत्तरी सागर में जाकर गिरती है। उत्तरी सागर में जाकर गिरती है इंग्लैंड के दक्षिण में, यहाँ पे उत्तरी सागर है उसी पे जाके गिरती है एल्ब एल्ब नदी। और जर्मनी का जो एक शहर है हैमबर्ग शहर, हैमबर्ग जो है एल्ब नदी के तट पर स्थित है, ये पूछा जा चुका है कई बार। नेक्स्ट बात करेंगे पो नदी, ये इटली की नदी है पो नदी, इसको इटली की गंगा कहा जाता है। तो ये आल्प्स से निकलती है, आल्प्स रेंजेस से, और एड्रियाटिक सागर में गिरती है। एड्रियाटिक सागर में वेनिस की खाड़ी के पास गिरती है। वेनिस जो शहर है ये वेनिस इटली के अंतर्गत ही आता है।
नेक्स्ट बात करेंगे टाइबर नदी, ये भी इटली की नदी है टाइबर नदी, और इसी में, इसी के किनारे इटली की जो राजधानी है रोम, इसी टाइबर नदी के किनारे स्थित है। और ये एपेना, एपनीज जो पर्वत हैं इटली में, उससे निकलकर भूमध्य सागर में जाकर गिरती है। नेक्स्ट बात करेंगे बाल्टिक कंट्रीज़ में कौन कौन से देश आते हैं, तो एस्टोनिया आता है जिसकी राजधानी है टालिन। ये तीनों देश जो हैं ये रशिया से अलग हुए थे। एक बार फिर से मैप देखना पड़ेगा हमें। तो ये हो गए, ये तीन देश जो हैं ये एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया, ये पहले रशिया के पार्ट थे लेकिन बाद में अलग हुए, तो इनको बाल्कन, बाल्टिक कंट्रीज़ कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर बाल्टिक सागर है, ये पूरा बाल्टिक सागर है। इन तीनों को ही सिर्फ बाल्टिक कंट्रीज़ कहते हैं। तो पहले एस्टोनिया, फिर लाटविया, फिर लिथुआनिया। अगर अरेंज करने को आ जाए तो पहले एस्टोनिया, फिर लाटविया, फिर लिथुआनिया। नेक्स्ट बात करेंगे अगला जो है यहाँ पर बाल्टिक कंट्रीज़ में एस्टोनिया की राजधानी है टालिन और लाटविया की राजधानी है रीगा, लिथुआनिया की राजधानी है विलनियस। फिर स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में कौन कौन आते हैं, तो नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क आता है स्कैंडिनेवियन में, नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क। देख लेते हैं यहाँ पे मैप में कहाँ पे है। ये देश काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं इसलिए हम मैप में देख रहे हैं। पहले तो हो गया ये वाला हो गया नॉर्वे, ये पूरा है नॉर्वे और इसकी राजधानी क्या है, एक सेकेंड, ये हो गया नॉर्वे, इसकी राजधानी है ओस्लो, ये हो गया ओस्लो। ये हो गया स्वीडन, नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क, ये तीनों कंट्री को कहते हैं स्कैंडिनेवियन कंट्री। वैसे तो ये जो अगर भौतिक रूप से बात करें तो फिनलैंड भी इसमें आ जाता है, लेकिन इसको इसलिए काउंट नहीं किया जाता है क्योंकि इन तीनों देशों को सिर्फ स्कैंडिनेवियन इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ की भाषाएं वगैरह, रहन सहन, तीनों सब चीज़ें यहाँ पे सेम है और इसका थोड़ा अलग हो जाता है। लेकिन अगर स्कैंडिनेवियन प्रायद्वीप की बात की जाएगी तो ये फिनलैंड भी इसमें आ जाता है। प्रायद्वीप अगर बात की जाएगी स्कैंडिनेवियन तो ये फिनलैंड इसमें आ जाएगा। और देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने, यहाँ पे जो बाल्टिक स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ हैं इसमें नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क हो गया और स्कैंडिनेवियन प्रायद्वीप में नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड आएगा। नॉर्डिक कंट्रीज़ किसे कहते हैं, तो ये वाले जो तीनों हैं इसी में फिनलैंड को जोड़ दीजिए, नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क में फिनलैंड को, आइसलैंड को और फेरो द्वीप समूह को। आइसलैंड और फेरो द्वीप समूह कहाँ है, तो ये जो है ये है आइसलैंड, यहाँ पर हो गया आइसलैंड और यहीं पर है फेरो द्वीप समूह जो कि डेनमार्क की टेरिटरी है। फेरो द्वीप समूह जो है डेनमार्क के अंतर्गत आते हैं, डेनमार्क के यहाँ पर डेनमार्क के अधीन है। नेक्स्ट बात करेंगे, यहाँ पे सबकी राजधानी भी देख लीजिए, नॉर्वे की ओस्लो है, स्वीडन की स्टॉकहोम है, डेनमार्क की कोपनहेगन है, फिनलैंड की हेलसिंकी है। सबसे खुश देश विश्व का छठवीं बार सबसे हैप्पीनेस में नंबर वन पे आया है फिनलैंड। फिर और भारत का नंबर कितना है, तो भारत का नंबर है एक सौ छब्बीस। आइसलैंड की रेक्याविक है, फेरो द्वीप समूह की डेनमार्क राजधानी है। अब बाल्कन कंट्रीज़ किसे कहते हैं, जो छोटे छोटे से कंट्री अभी हमने देखे थे इटली के बगल में, उसको बाल्कन कंट्रीज़ कहते हैं। तो इसमें सर्बिया और मोंटेनेग्रो आता है जिसकी राजधानी है बेलग्रेड, सर्बिया की राजधानी बेलग्रेड। फिर यहाँ पे मोंटेनेग्रो की राजधानी पॉडगोरिका है, ये नहीं याद रखना, सर्बिया की याद रखिए बेलग्रेड है। उसके बाद फिर यहाँ पर बुल्गारिया की राजधानी है सोफिया और रोमानिया की राजधानी है बुखारेस्ट।
और क्रोएशिया की राजधानी है जाग्रेब, क्रोएशिया जाग्रेब। और स्लोवेनिया की जुबलाना, अल्बानिया की तिराना राजधानी, ग्रीस की राजधानी एथेंस, कोसोवो की राजधानी प्रिस्टीना, बोस्निया और हर्जेगोविना की राजधानी साराजेवो। इसमें बस कुछ चीज़ें याद रखनी है कि जो छोटे छोटे कंट्री हैं मैप में यहाँ पे देख लेते हैं, ये सभी जो कंट्रीज़ हैं, ये सर्बिया हो गया और यहाँ पे जो हो गया बोस्निया हर्जेगोविना, ये ये सर्बिया हो गया। और यहाँ पर जो है जुबलाना ये कंट्री, स्लोवेनिया वगैरह जो है, और इधर जो है अल्बानिया हो गया, ये इधर ग्रीस हो गया, ये सभी चीज़ें जो है ये इसमें आएंगी, जो बाल्कन कंट्रीज़ हैं उसी में आ जाती हैं। आगे बात करेंगे ये बाल्कन के बाद यूके में क्या आता है, जो यूनाइटेड किंगडम है, इसमें क्या क्या कौन कौन से देश आते हैं, तो इंग्लैंड आता है, स्कॉटलैंड, वेल्स और उत्तरी आयरलैंड। इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, वेल्स और उत्तरी आयरलैंड इसमें आते हैं। इंग्लैंड की राजधानी लंदन और स्कॉटलैंड की एडिनबर्ग, वेल्स की कार्डिफ और उत्तरी आयरलैंड मतलब आयरलैंड की राजधानी क्या है, डबलिन। तो ये यूके में आ जाएगा। और ग्रेट ब्रिटेन में क्या आता है, तो इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स, उत्तरी आयरलैंड इसमें नहीं आता है। तो यही एक मुद्दा फंसा हुआ है आयरलैंड वाला, जो ब्रेग्जिट हो गया, मतलब यूरोपियन यूनियन से ग्रेट ब्रिटेन बाहर हो गया है, लेकिन अब ग्रेट ब्रिटेन में आयरलैंड तो नहीं आता, लेकिन यूके आता है, तो आयरलैंड का ही मुद्दा हमेशा फंसता है। नेक्स्ट बात करेंगे, यूरोप में जो घास के मैदान है उसमें दो है, एक पुस्ताज है, एक स्टेपीज है। पुस्ताज और स्टेपीज कहाँ के घास के मैदान है, तो यूरोप के हैं। और ये दोनों जो हैं ये यूरोप पूरा ठंडे एरिया में है, भूमध्य रेखा से बहुत काफ़ी दूर है, कर्क रेखा से भी दूर है। तो यहाँ पे जो मैदान, जो घास के मैदान होंगे सभी ठंडे होंगे। पुस्ताज और स्टेपीज जो है शीतोष्ण कटिबंधीय हैं। मेसेटा पठार की बात करें तो ये स्पेन और पुर्तगाल में मेसेटा पठार स्थित है, काफ़ी फेमस है ये। आर्कटिक वृत्त जो है कहाँ कहाँ से होकर गुजरता है, जो ये आर्कटिक वृत्त है साढ़े छाछठ डिग्री जो नॉर्थ वाला अक्षांश होता है उसको आर्कटिक वृत्त कहते हैं। तो ये फिनलैंड, नॉर्वे और स्वीडन जो ऊपर वाले तीनों देश हैं उनसे होकर गुजरता है ये। और ये आइसलैंड की बात करें तो आइसलैंड इस वृत्त के दक्षिण में आता है। कभी कभी कन्फ्यूज़न होता है जो आइसलैंड है ये इस वृत्त के किस तरफ है या इस वृत्त से गुजरता है, वृत्त इससे गुजरता है कि नहीं, तो आइसलैंड से नहीं गुजरता, आइसलैंड इसके नीचे आ जाता है। फिर आता है यहाँ पर लग्जमबर्ग, एक काफ़ी विकसित देश है, बहुत छोटा सा है, जर्मनी, बेल्जियम और फ्रांस के बीच में छोटा सा देश है लग्जमबर्ग। लिंचेस्टीन की बात करें तो ऑस्ट्रिया और स्विट्जरलैंड के बीच में छोटा सा देश है लिंचेस्टीन, ऑस्ट्रिया और स्विट्जरलैंड के बीच में। माल्टा देश जो है ये भूमध्य सागर में स्थित है, छोटा सा द्वीप है मेडिटेरेनियन सी में माल्टा। और मोनाको द्वीप जो है ये भी भूमध्य सागर में स्थित है। इस तरह के द्वीप पूछ लिए जाता है, जाते हैं कि किस सागर में स्थित है, कहाँ पर स्थित है, किस देश के दक्षिण में, यूरोप के उत्तर पर, पूरब या फिर पश्चिम में, ऐसे पूछ लिया जाता है। माल्टा जो है भूमध्य सागर में है, मोनाको भी भूमध्य सागर में है। मोनाको जो है ये फ्रांस की टेरिटरी है, फ्रांस का इस पर अधिकार है मोनाको पर।
अब स्पेन के अधीन कौन कौन से द्वीप आते हैं? तो कनारी द्वीप जो है अटलांटिक महासागर में कनारी द्वीप आते हैं। अफ्रीका महाद्वीप के पश्चिम में है ये द्वीप, कनारी द्वीप समूह। और कनारी नाम की एक जलधारा भी है जो कि ठंडी जलधारा है। तो स्पेन के ये हैं द्वीप, स्पेन के अधीन है। फिर क्वेटा द्वीप जो है अफ्रीका के उत्तर में मोरक्को के पास स्थित है, ये भी क्वेटा द्वीप भी स्पेन के ही हैं। मेलेला द्वीप भी स्पेन के हैं मोरक्को के उत्तर में। फिर डेनमार्क के अंतर्गत आता है ग्रीनलैंड, जो कि विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ग्रीनलैंड, ये डेनमार्क की टेरिटरी है। और फेरो आइलैंड जो हमने देखा था ये भी जो है डेनमार्क की टेरिटरी है। फिर पुर्तगाल की बात करें तो इसकी टेरिटरी है एंटिलीज, जो कि अरेबियन सागर में स्थित है। इसके अलावा अजोशोट जो है ये अटलांटिक महासागर में स्थित है, पुर्तगाल का ये। मेडेरिया अटलांटिक में ही स्थित है, पुर्तगाल का है। फिर फ्रांस का है गुआडिलोप, गुआडिलोप जो है कैरेबियन सागर में स्थित है। उसके बाद फ्रेंच पॉलिनेशिया, ये भी फ्रांस का ही है, दक्षिण पश्चिम प्रशांत महासागर में स्थित है, अभी हम आगे देखेंगे। मार्टिनिक द्वीप जो है ये कैरेबियन सागर में स्थित है, फ्रांस का है। फ्रेंच गुयाना जो हमने देखा था दक्षिणी अमेरिका में, ये ब्राज़ील सूरीनाम के बीच में स्थित है फ्रेंच गुयाना। रीयूनियन द्वीप जो है ये हिंद महासागर में स्थित है, रीयूनियन फ्रांस का है। न्यू कैलेडोनिया ये ऑस्ट्रेलिया के पूरब में स्थित है, ये भी अभी आएगा न्यू कैलेडोनिया, ये फ्रांस का है। फिर आता है ब्रिटेन के द्वीप, ब्रिटेन का है वर्जिन आइलैंड जो कि कैरेबियन सागर के बीच में स्थित है। फिर फॉकलैंड द्वीप जो कि उत्तरी अटलांटिक महासागर के पास है। सेंट हेलेना आइलैंड जो कि दक्षिणी अटलांटिक में आता है। मॉन्टेसेराट जो है कैरेबियन सागर के अंतर्गत आता है। अब दूसरा जो महाद्वीप आ जाता है ओशिनिया। ओशिनिया के अंदर अंतर्गत हमें सिर्फ ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को नहीं देखना, ऑस्ट्रेलिया देखना है, न्यूजीलैंड, पॉलीनेशिया, मेलानेशिया, माइक्रोनेशिया, सब इसी में देखेंगे। तो अब ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के बारे में इसके छः राज्य हैं टोटल और दो यूनियन टेरिटरी हैं। तो छः राज्य इसके कौन कौन से हैं? पहला तो हो गया पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, ये हो गया वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, ये जो लाइट ग्रीन वाला एरिया है ये वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया हो गया। इसकी राजधानी है पर्थ, पर्थ यहाँ पर स्थित है। अब पूछ लिया जाता है ऑस्ट्रेलिया के बारे में, पर्थ जो है किस एरिया में स्थित है ऑस्ट्रेलिया के, तो पश्चिम में है पर्थ। फिर आता है यहाँ पर दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया यानी साउथ ऑस्ट्रेलिया जो है ये वाला पार्ट है साउथ ऑस्ट्रेलिया। और साउथ ऑस्ट्रेलिया की जो राजधानी है उसका नाम है एडेलिडे, यहाँ पर स्थित है एडेलिडे, इसकी राजधानी है। फिर आता है तीसरा जो यहाँ का राज्य है उसका नाम है New South Wales. New South Wales ये वाला पार्ट है और इसकी राजधानी सिडनी, सिडनी ये जो है ये पूर्वी तट पर स्थित है, एकदम तट पर ही है सिडनी। नेक्स्ट बात करेंगे जो चौथा है क्वींसलैंड है। क्वींसलैंड ये वाला है, ये है क्वींसलैंड, इधर वाला पूरा पार्ट जो है ये क्वींसलैंड हो गया। इसकी राजधानी है ब्रिज टाउन, ये भी यहाँ पर कोस्ट पर ही स्थित है ब्रिज टाउन। फिर विक्टोरिया आता है, विक्टोरिया जो है ये है, ये विक्टोरिया, इसकी राजधानी है मेलबर्न। मेलबर्न में काफ़ी मैच वगैरह खेले जाते हैं, हमने सुना होगा। ये जो है इसके पूरब दक्षिणी पार्ट पर स्थित है मेलबर्न यहाँ पर। और विक्टोरिया के बाद विक्टोरिया की मेलबर्न हो गई राजधानी। फिर है एक तस्मानिया, तस्मानिया ये वाला एक आइलैंड है ये तस्मानिया, लेकिन ये इसका ऑस्ट्रेलिया का ही राज्य है, तो इसकी राजधानी है होबर्ट, तस्मानिया की राजधानी है होबर्ट। उसके बाद दो यूनियन टेरिटरी हैं इसके, एक उत्तरी राज्य यानी नॉर्दर्न टेरिटरी, एक कैनबरा जो इसकी राजधानी है। नॉर्दर्न टेरिटरी कहाँ है?
तो ये हो गई नॉर्दर्न टेरिटरी, इसकी राजधानी है डार्विन। और एक हो गया कैनबरा, जो इसका एक राजधानी है पूरे ऑस्ट्रेलिया की कैनबरा, ये भी केंद्र शासित है। और इधर नॉर्थ टेरिटरी जो है, नॉर्दर्न टेरिटरी, ये भी केंद्र शासित है। ये जो कैनबरा है ये कोस्ट पर स्थित नहीं, याद रखिएगा। कैनबरा जो है ये न्यू साउथ वेल्स के अंदर ही आता है और ये लैंड लॉक्ड है कैनबरा। नेक्स्ट बात करते हैं ट्रांस ट्रांस ऑस्ट्रेलियन जो रेल मार्ग है ये सिडनी से पर्थ तक जाता है। तो पूछा जा सकता है कि जो सबसे लंबा रेल मार्ग है यहाँ का कौन सा है, किसको किसको कनेक्ट करता है। तो यहाँ सिडनी से शुरू होता है ये, ये हो गया सिडनी जो कि न्यू साउथ वेल्स की राजधानी है सिडनी, यहाँ से लेकर जो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की राजधानी पर्थ, यहाँ तक जाता है, पर्थ तक जाता है। तो पूरे ऑस्ट्रेलिया को ये कवर करता है। और इसके बीच में ही दो खाने आती हैं जिसका नाम है कालगुर्ली और कूलगार्डी। ये दोनों खाने जो हैं यहीं पर स्थित हैं और इनके बारे में पूछा जाता है किस लिए फेमस हैं, तो सोने की खाने हैं सभी। अब यहाँ पे देखिए कुछ खाड़ी वगैरह देख ली, पूछी जाती है ऑस्ट्रेलिया के बारे में। तो गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया कहाँ है, तो ये है गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया जो कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के सबसे उत्तरी वाले एरिया में स्थित है, गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया। और अगर वैसे पूछा जाए तो ये नॉर्दर्न टेरिटरी और क्वींसलैंड के बीच में, नॉर्दर्न टेरिटरी जो है इसकी और क्वींसलैंड। अगली जो यहाँ पे खाड़ी है वो गल्फ ऑफ जोसेफ है। गल्फ ऑफ जोसेफ यहाँ पर स्थित है, ये वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया और ये नॉर्दर्न टेरिटरी के बीच में यहाँ पर है गल्फ ऑफ जोसेफ। और इधर जो है तिमोर सागर है, ये प्रशांत महासागर का ही भाग है तिमोर सागर। और इधर कोरल सागर है। और ये जो सबसे लंबी कोरल रीफ है यहाँ पर, अगर पूछा जाए कोरल रीफ ऑस्ट्रेलिया के किधर है, तो ऑस्ट्रेलिया के पूर्व में स्थित है कोरल रीफ। अगला जो यहाँ पे एक खाड़ी है उसका नाम है सार्क बे। इधर है सार्क बे, तो ये पूरे ऑस्ट्रेलिया के पश्चिम में आती है, ऑस्ट्रेलिया के पश्चिम में आएगी सार्क बे जो है। इसके अलावा इधर है एक ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट, ये जो है कहा जाता है ये एक बाइट की तरह दिखता है, तो ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट जो है ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण में है। और इधर एक गल्फ है जिसका नाम है, एक बे है, मतलब गल्फ है एक जिसका नाम है खाड़ी कहते हैं गल्फ को, तो ये स्पेंसर खाड़ी है, स्पेंसर खाड़ी यहीं पर स्थित है। और ये जो छोटे छोटे आइलैंड दिख रहे हैं इसको कहते हैं कंगारू आइलैंड। तो स्पेंसर खाड़ी, ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट, ये सभी चीज़ें ऑस्ट्रेलिया में ही स्थित हैं। और ये जो था तस्मानिया, ये था तस्मानिया इसका एक राज्य। तस्मानिया और विक्टोरिया के बीच में एक स्ट्रेट है जलसंधि जिसका नाम है बॉस जलसंधि। तो बॉस जलसंधि किसको किससे अलग करती है, तो ऑस्ट्रेलिया से तस्मानिया को अलग करती है। अब देख लेते हैं यहाँ पर कुछ और चीज़ें, जैसे ये ब्राउन वाले जो हैं ये रेंजेस हैं, पर्वत पर्वत श्रेणियाँ हैं। तो ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, ये ब्राउन वाला जो ऊपर से लेकर नीचे तक पार्ट दिख रहा है ये है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। और ये एंडीज रॉकीज के बाद तीसरे नंबर पर आ जाता है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, लंबाई के माध्यम, लंबाई में देखा जाए तो तीसरे नंबर पर आता है। और इसी ग्रेट डिवाइडिंग रेंज का एक इधर वाला जो पार्ट है इसको कहते हैं न्यू इंग्लैंड रेंज, ये हो गई न्यू इंग्लैंड रेंज। और यहाँ वाला जो पार्ट है इसको कहते हैं ऑस्ट्रेलियन आल्प्स। तो ये सभी ग्रेट न्यू इंग्लैंड रेंज और ऑस्ट्रेलियन आल्प्स जो हैं ये अगर ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की पूरे बात की जाए ये पूरब में स्थित है।
और यहीं पर एक चोटी है जिसका नाम है माउंट कोसियोस्को, जो कि ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी है। इसकी ऊंचाई है 2228 मीटर। कोसियोस्को जो कहाँ है, ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर एक इधर रेंजेस आती हैं, मैकडोनल्ड रेंज। मैकडोनल्ड रेंज कहाँ पर है, ऑस्ट्रेलिया में, नॉर्दर्न टेरिटरी में। और इधर आती है मैसग्रोव रेंज। ये सब मैचिंग वगैरह में आ सकता है। मैसग्रोव रेंज कहाँ है, ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। अब इधर पूरब के साइड में तीन रेंज है, एक हो गई हर्सेल और इधर हो गई विक्टोरिया और ये हो गई डार्लिंग रेंज। देखिए डार्लिंग नाम से एक नदी भी बहती है यहाँ पर, विक्टोरिया और डार्लिंग नाम से यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं। तो विक्टोरिया एक यहाँ पर राज्य भी है, विक्टोरिया इधर वाली इधर है एक रेंज, इधर हर्सेल रेंज हो गई और ये डार्लिंग रेंज है और डार्लिंग नाम से नदी भी है। एक है मुर्रे नदी, ये वाली जो यहाँ से निकलती है ऐसे मुर्रे नदी, और ये ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट में ही जाकर गिरती है और इसी से आकर मिलती है डार्लिंग नदी। तो जो दो फेमस नदियाँ यहाँ पर मुर्रे मुर्रे और डार्लिंग, और दोनों ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट में आकर गिरती हैं। नेक्स्ट यहाँ पे जो और चीज़ देखना था, एक यहाँ पर एक प्रायद्वीप है जिसे पेनिनसुला कहते हैं, तो केप यॉर्क प्रायद्वीप यहाँ पर स्थित है, क्वींसलैंड राज्य में आता है, क्वींसलैंड राज्य के उत्तर में आता है केप यॉर्क प्रायद्वीप। नेक्स्ट जो चीज़ है यहाँ पर लगभग सभी चीज़ें कवर हो गई। यहाँ पे बहुत सारे मरुस्थल पाए जाते हैं इस वाले एरिया में, काफ़ी मरुस्थल है, ज़्यादा जनसंख्या इधर ही पाई जाती है इस वाले एरिया में। यहाँ पर एक हवा बहती है जिसका नाम है लोकल हवा, जिसका नाम है ब्रिक फील्डर। तो इसी की वजह से ये वाला पूरा एरिया जो है शुष्क हो जाता है, बहुत का बहुत कम वर्षा होती है यहाँ पर। एक झील है, एक झील है जिसका नाम है आयर झील, जो कि यहाँ की सबसे बड़ी झील है आयर झील। और लगभग जितनी नदियाँ हैं इसको मर्रे और डार्लिंग को छोड़कर लगभग नदियाँ जो हैं इसी आयर झील में आकर गिरती हैं, जो कि ऑस्ट्रेलिया की नदियाँ हैं। और इधर एक बेसिन पाया जाता है जिसका नाम है आर्टिजन बेसिन, आर्टिजन बेसिन है यहाँ पर। नेक्स्ट बात करेंगे अगला जो है पठार और खान वगैरह मरुस्थल देख लेते हैं। बहुत सारे मरुस्थल हैं यहाँ पर, मरुस्थलों से पूछ, पूछा जाता है क्वेश्चन ऑस्ट्रेलिया के। तो ग्रेट सैंडी मरुस्थल है, तनामी मरुस्थल है, गिब्सन मरुस्थल है, ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल है, सिम्पसन है। तो बस इतना याद रखिए कि कौन कौन से ऑस्ट्रेलिया में मरुस्थल हैं। तो great Sandy, Tanami, Gibson, great Victoria और सिम्पसन। इसके अलावा कुछ पठार हैं, जैसे ये हो गया किम्बरले पठार, ये हो गया अरहन लैंड पठार, ये है बकलैंड पठार, तो ये सब पठार हो गए। और इधर एक जगह है जिसका नाम है वीपा, ये बॉक्साइट के लिए काफ़ी फेमस है, वीपा जगह क्वींसलैंड में आती है। इधर सिडनी जो है ये, ये जो हमने देखा था न्यू साउथ वेल्स की राजधानी सिडनी, ये कागज़ के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। और इधर दो खाने जिनका नाम है कालगुर्ली और कूलगार्डी, जो कि ट्रांस ऑस्ट्रेलियन जो रेल मार्ग है उस पर स्थित है। पीलबरा यहाँ पर है लॉ की खान, जो कि आती है यहाँ पर जो पश्चिम वाली टेरिटरी है इसी में आती है पीलबरा लॉ खान। तो ये हो गया ऑस्ट्रेलिया वाला। अब देखेंगे मेलानेशिया, पॉलिनेशिया, माइक्रोनेशिया, न्यूजीलैंड वगैरह। तो यहाँ पे एक माइक्रोनेशिया है और इसी के नीचे मेलानेशिया, और ये जो त्रिभुज जैसा दिख रहा है ये है पॉलिनेशिया। तो ये जो न्यूजीलैंड है ये पॉलिनेशिया के अंतर्गत ही आता है। दो द्वीप है न्यूजीलैंड के, एक उत्तरी न्यूजीलैंड, एक है दक्षिणी न्यूजीलैंड।
और यहाँ की जो राजधानी है वो है वेलिंगटन। वेलिंगटन जो है उत्तरी न्यूजीलैंड में स्थित है, उसी के तट पर है वेलिंगटन। और यहाँ पर एक स्ट्रेट है, यह बीच में एक जलसंधि है जिसका नाम है कुक स्ट्रेट। कुक ने जो है इसकी खोज की थी न्यूजीलैंड की, उन्हीं के नाम पे बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। तो क्विक कुक जलसंधि है यहाँ पर, एक कुक चोटी भी है जो सबसे ऊंची चोटी है न्यूजीलैंड की, कुक चोटी है। और इधर एक क्षेत्र है, इसका एक एरिया पड़ता है कैंटरबरी। कैंटरबरी कहाँ पर है? न्यूजीलैंड में। और यहाँ पे गेहूँ वगैरह काफ़ी मात्रा में होता है, तो कैंटरबरी के मैदान न्यूजीलैंड में स्थित है। और इधर एक शहर है जिसका नाम है ऑकलैंड। यहाँ पे सबसे ज़्यादा जनसंख्या पाई जाती है ऑकलैंड में, काफ़ी फेमस है ऑकलैंड, न्यूजीलैंड के उत्तरी वाले न्यूजीलैंड में है। तो अब ये हो गया पॉलिनेशिया के अंतर्गत। और पॉलिनेशिया में और क्या क्या आता है? तो तुवाली द्वीप आता है, बिलीज फुटाना द्वीप आता है। देखिए तुवालू हो गया, ब्लूज फुटाना हो गया, समोआ द्वीप आता है, American Samoa, Cook, French Polynesia. तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये सभी जो द्वीप हैं किस महासागर में स्थित हैं, तो प्रशांत महासागर में स्थित हैं सभी द्वीप। और ये पॉलिनेशिया के अंतर्गत आएंगे Tuvalu, Wallis Futuna, Samoa, Cook, American Samoa और फ्रेंच पॉलिनेशिया। नेक्स्ट यहाँ पे माइक्रोनेशिया की बात करें तो माइक्रोनेशिया में आएगा Mariana, Mariana island, Guam island, Marshall island, Palau आता है, माइक्रोनेशिया और किरीबाती। किरीबाती से भूमध्य रेखा होकर गुजरती है, आपने देखा होगा जीरो डिग्री। अब मेलानेशिया की बात करें तो मेलानेशिया में पपुआ आता है, सोलोमन आता है, वनुवातु आता है, फिजी और New Caledonia. Fiji, New Caledonia, Vanuatu, Solomon, Papua, ये सभी किस में आएंगे? तो ये सभी मेलानेशिया के अंतर्गत आते हैं। तो ये अभी तक दक्षिणी अमेरिका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया तक हो गया है। अब आगे यहाँ पर देखेंगे एशिया वगैरह। इस वीडियो में हम कंप्लीट एशिया महाद्वीप को मैप के माध्यम से देखेंगे और हर पार्ट अलग-अलग देखेंगे, जैसे मध्य एशिया में कौन-कौन से कंट्रीज़ आते हैं उनके बारे में जो चीज़ें हैं, या फिर यहाँ पर गल्फ़ कंट्रीज़ में कौन-कौन से देश आते हैं, और जो भूमध्य भूमध्य सागर से जो सीमा साझा करते हैं वो वाले देश, और इधर वाले दक्षिण पूर्व एशिया वाले देश, सभी चीज़ें हम कवर करेंगे। और जैसे यूपी पीसीएस में क्वेश्चन पूछा जाता है हमेशा क्रम लगाने को, कुछ आइलैंड्स होते हैं, कुछ द्वीप होते हैं, उनको उत्तर से दक्षिण, दक्षिण से पूरब से पश्चिम, इस तरह की चीज़ें देखेंगे। और जितनी भी जल संधियाँ, जितने सागर हैं, पर्वत हैं, वो सभी कवर करेंगे। और लास्ट में इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखे हुए हैं, वो ज़रूर देख लीजिएगा लास्ट तक, लास्ट में ही है, दो पेज में वो लिखा हुआ है पूरा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे जो सबसे बड़ा महाद्वीप है, यही है एशिया महाद्वीप। ये एरिया में भी सबसे बड़ा है और ये जनसंख्या में भी सबसे बड़ा है। पूरा विश्व का जितना भी भूभाग है उसका 29.9% जो है एशिया महाद्वीप का आता है। ये कुछ बेसिक बातें हैं, पहले आसपास की सीमाएं देख लेते हैं, उसके बाद मेन पॉइंट पे चलेंगे। लगभग ये महाद्वीप जो है पूरी तरह से उत्तरी गोलार्ध में है, लेकिन कुछ द्वीप ऐसे हैं इंडोनेशिया के जो कि दक्षिणी गोलार्ध में आते हैं। तो इंडोनेशिया के द्वीप कुछ दक्षिणी गोलार्ध में जाते हैं। इसके अलावा एशिया और यूरोप के बीच में कौन-कौन सा चीज़ जो है वो सीमा बनाता है, पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सा सीमा निर्धारण का काम नहीं करता है। तो ये ये सीमा निर्धारित करते हैं एशिया और यूरोप के बीच में। तो पहला तो हो गया यूराल पर्वत, यूराल पर्वत हो गया। इसके अलावा कैस्पियन सागर हो गया, यहाँ पे कैस्पियन सागर है मैप में देखिए। इसके अलावा यहाँ पे काके काकेकस माउंटेन हो गया जो कैस्पियन सागर से लेकर काला सागर तक फैला हुआ है।
फिर डार्डेनल्स जल संधि हो गई जो कि एजियन सागर और मरमरा सागर के बीच में है। डार्डेनल्स जल संधि जो है कहाँ पर है? तो ये एजियन सागर और मरमरा सागर के बीच में है। एजियन सागर जो है यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये काला सागर है, इधर वाला ये काला सागर है, इधर ये छोटा सा है जो इसे, इसे कहते हैं मरमरा सागर, और भूमध्य सागर के अंतर्गत आता है एजियन सागर। तो इनके दोनों के बीच में डार्डेनल्स जल संधि, इसको अभी हम आगे भी देखेंगे डार्डेनल्स जल संधि, तो ये भी एशिया और यूरोप की सीमा का निर्धारण करती है। एशिया और अफ्रीका के बीच में लाल सागर और स्वेज नहर है, ये हो गया रेड सी, और ये हो गई यहाँ पर स्वेज नहर जो कि लाल सागर को भूमध्य सागर से जोड़ती है। आगे देखेंगे यहाँ पर एशिया और उत्तरी अमेरिका के बीच में बेरिंग जल संधि है जो कि रशिया को अलास्का से अलग करती है। तो एशिया और उत्तरी अमेरिका के बीच में बेरिंग जल संधि हो गई रूस और अलास्का के बीच में। एशिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में कौन सा द्वीप है? तो यहाँ पर पड़ता है न्यू गिनी द्वीप। ये है न्यू गिनी द्वीप जो कि एशिया को अलग करता है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से। तो यहाँ पे सीमा निर्धारण की बात हो गई। आगे चलेंगे, जो विश्व का सबसे बड़ा देश है रूस, रूस भी एशिया में आता है, ये आपको पता ही होगा। और रूस जो है इससे पहले और बड़ा था जब इसको कहा जाता था यूएसएसआर, पूर्व सोवियत संघ जो था इसका नाम पहले सोवियत संघ नाम था, अब रशिया नाम हो गया। इसका विघटन कब हुआ था रूस का? तो 21 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में। उन्नीस सौ इक्यानवे में रूस का विघटन हो गया और विघटन होने के बाद पंद्रह से पंद्रह देश बने थे। अब ये देश कौन कौन से पूछा जाता है, तो ये देश यहाँ पे देख लीजिए। सबसे पहले तो बाल्टिक कंट्रीज आते हैं। बाल्टिक कंट्रीज जो है यूरोप में आते हैं। बाल्टिक कंट्रीज तीन हैं जो कि यूरोप के हैं और इनका उत्तर से दक्षिण क्रम क्या है ये देख लीजिएगा। एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया। एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया जो हैं ये तीन कंट्रीज़ हैं बाल्टिक कंट्रीज़। एस्टोनिया पहले आता है, पहले ए आएगा, फिर एल आएगा, फिर एल आएगा, A L L, Latvia, Lithuania. इसके अलावा ये जो बारह और देश पर, ये तो तीन हो गए, ये पंद्रह जो देश बने थे उसमें तीन बाल्टिक कंट्रीज़ हो गए, बारह अन्य बचे। अब बारह अन्य में मध्य एशिया के देश पाँच देश आ जाते हैं। मध्य एशिया का जो गठन हुआ है वो यूएसएसआर के विघटन से ही हुआ है। तो मध्य एशिया के पांच देश कौन से हैं एशिया में आएंगे कि कजाकिस्तान हो गया, ये जिस तरह से लिखा है उसका क्रम भी वही है, ये याद रखिएगा। ये कजाकिस्तान हो गया, जैसे ये मैप बनाया छोटा सा, ये हो गया कजाकिस्तान, फिर उज्बेकिस्तान ये हो गया, फिर तुर्कमेनिस्तान ये हो गया, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान, ये किर्गिस्तान हो गया, ये तजाकिस्तान हो गया। मैप में भी इसी तरह से है, आगे देख लीजिए। ये मैप में जो है ये हो गया कजाकिस्तान, इधर वाला कजाकिस्तान, फिर उज्बेकिस्तान, फिर तुर्कमेनिस्तान, फिर इधर है किर्गिस्तान और तजाकिस्तान। अभी याद नहीं होता, सब में तान तान है, इसके लिए इसका क्रम भी याद करना ज़रूरी है। अब क्रम कैसे याद होगा, तो पहले के के यू टी, मतलब के यू टी मतलब कुट हो गया, कुत्ती, इसके आगे ईरान भी आ जाता है। अब ईरान अलग है, मतलब मध्य एशिया में ईरान नहीं आता है, पर कुत्ती हो गया ये। अब अपने मतलब मैंने ट्रिक बनाई है अपने याद करने के लिए, थोड़ा फनी, कुत्ती हो गया, ये कौन हो गया, ये कजाकिस्तान हो गया, उज्बेकिस्तान हो गया और तुर्कमेनिस्तान हो गया। और इधर वाला जो दो कंट्री है किर्गिस्तान और तजाकिस्तान, ये के टी हो गया, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान जो है के टी हो गया।
अब यहाँ पे दो तान और बचे, पाकिस्तान अफगानिस्तान तो आएगा नहीं, दो तान और बचे हैं तो किर्गिस्तान हो गया और तजाकिस्तान, के और टी, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान। तो इस तरह से याद रखना है यहाँ पर Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, K U T, उसके बाद इधर हो गया किर्गिस्तान और तजाकिस्तान। अब इसकी कैपिटल भी पूछी जाती है अक्सर, तो कैपिटल भी देख लेते हैं। जिस तरह से लिखा है उसी क्रम में कैपिटल भी है इसकी, उसी क्रम में लिखी हुई है। तो कजाकिस्तान की कैपिटल है नूर सुल्तान, उज्बेकिस्तान की कैपिटल है ताशकंद। पहले नूर सुल्तान, पहले कजाकिस्तान की कैपिटल अस्ताना थी, अब नूर सुल्तान हो गई है। उज्बेकिस्तान की है ताशकंद और तुर्कमेनिस्तान की है अश्काबाद, तुर्कमेनिस्तान की अश्काबाद है। और यहाँ पर किर्गिस्तान की कैपिटल बिश्केक है और तजाकिस्तान की कैपिटल दुशांबे है। और ये कैपिटल मैचिंग में बहुत पूछा जाता है मध्य एशिया की कंट्री, कजाकिस्तान नूर सुल्तान, उज्बेकिस्तान का ताशकंद जहाँ पे लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु हुई थी, और तुर्कमेनिस्तान की राजधानी है अश्काबाद, किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक और तजाकिस्तान की दुशांबे। नेक्स्ट बात करेंगे अन्य जो कुछ देश बचे, सात देश और बचे हैं। तीन तो बाल्टिक कंट्रीज हो गए यूएसएसआर के विघटन के बाद, पांच मध्य एशिया के कंट्री हो गए, सात अन्य देश हो गए। अन्य देश में कौन कौन सा आएगा, यहाँ पर जॉर्जिया आता है जो कि एशिया का हिस्सा है, जॉर्जिया एशिया का हिस्सा है और इसकी राजधानी क्या है, तिब्लिसी। जॉर्जिया की राजधानी तिब्लिसी है। फिर अर्मेनिया की राजधानी, अब यहाँ पे दो तान और बचे, पाकिस्तान अफगानिस्तान तो आएगा नहीं, दो तान और बचे हैं तो किर्गिस्तान हो गया और तजाकिस्तान, के और टी, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान। तो इस तरह से याद रखना है यहाँ पर Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, K U T, उसके बाद इधर हो गया किर्गिस्तान और तजाकिस्तान। अब इसकी कैपिटल भी पूछी जाती है अक्सर, तो कैपिटल भी देख लेते हैं। जिस तरह से लिखा है उसी क्रम में कैपिटल भी है इसकी, उसी क्रम में लिखी हुई है। तो कजाकिस्तान की कैपिटल है नूर सुल्तान, उज्बेकिस्तान की कैपिटल है ताशकंद। पहले नूर सुल्तान, पहले कजाकिस्तान की कैपिटल अस्ताना थी, अब नूर सुल्तान हो गई है। उज्बेकिस्तान की है ताशकंद और तुर्कमेनिस्तान की है अश्काबाद, तुर्कमेनिस्तान की अश्काबाद है। और यहाँ पर किर्गिस्तान की कैपिटल बिश्केक है और तजाकिस्तान की कैपिटल दुशांबे है। और ये कैपिटल मैचिंग में बहुत पूछा जाता है मध्य एशिया की कंट्री, कजाकिस्तान नूर सुल्तान, उज्बेकिस्तान का ताशकंद जहाँ पे लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु हुई थी, और तुर्कमेनिस्तान की राजधानी है अश्काबाद, किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक और तजाकिस्तान की दुशांबे। नेक्स्ट बात करेंगे अन्य जो कुछ देश बचे, सात देश और बचे हैं। तीन तो बाल्टिक कंट्रीज हो गए यूएसएसआर के विघटन के बाद, पांच मध्य एशिया के कंट्री हो गए, सात अन्य देश हो गए। अन्य देश में कौन कौन सा आएगा, यहाँ पर जॉर्जिया आता है जो कि एशिया का हिस्सा है, जॉर्जिया एशिया का हिस्सा है और इसकी राजधानी क्या है, तिब्लिसी। अर्मेनिया की राजधानी इरेवान, अर्मेनिया की इरेवान जो कि एशिया में आएगा। अजरबैजान की राजधानी है बाकू, ये भी एशिया में आता है। जॉर्जिया एशिया में आता है, अर्मेनिया, अजरबैजान और रसिया जो है ये एशिया और यूरोप दोनों का पार्ट है। रसिया खुद जो है ये एशिया और यूरोप दोनों का पार्ट है। फिर यूरोप के तीन कंट्री आएंगे, माल्डोवा, यूक्रेन और बेलारूस। माल्डोवा की कैपिटल है किशिनेव, और उसके बाद यूक्रेन की कैपिटल है कीव और बेलारूस की कैपिटल है मिन्स्क, बेलारूस की कैपिटल है मिन्स्क। तो इतने कंट्रीज आते हैं यहाँ पे। एशिया का याद रखिएगा, जॉर्जिया है एशिया का जिसकी राजधानी तिब्लिसी, अर्मेनिया जिसकी राजधानी इरेवान, अजरबैजान है जिसकी राजधानी है बाकू। ये तीनों कंट्री जो है एशिया में आएंगे।
आगे बात करेंगे यूएसएसआर के विघटन के बाद अब हम दक्षिण पश्चिम जो एशिया है उसको देख लेंगे। दक्षिण पश्चिम एशिया में कौन कौन सी कंट्री आते हैं जो ब्राउन वाले हैं, ये सभी दक्षिण पश्चिम एशिया में आएंगे। अब इसको देखना है सबसे पहले जिस क्रम में लिखा है ये भूमध्य सागर के बगल बगल में है, ये वाला जो है ये इधर हो गया मेडिटेरेनियन सी यानी भूमध्य सागर। इसके बगल बगल के पहले देश देखते हैं तो तुर्की आता है, तुर्की की राजधानी है, टर्की की राजधानी अंकारा है। फिर आता है सीरिया, टर्की के बाद आएगा सीरिया, ये देखिए टर्की है, ये सीरिया मैप में। उसके बाद फिर आता है सीरिया की राजधानी दमिश्क। फिर आता है लेबनान, एकदम छोटा सा लेबनान आता है, लेबनान की राजधानी है बेरूत। फिर आता है इसराइल जिसकी राजधानी है तेल अवीव या जेरूसलम, इसराइल की राजधानी यहाँ पर जेरूसलम। तो ये जो चारों कंट्रीज हैं तुर्की, सीरिया, लेबनान, इसराइल, ये चारों कंट्रीज इसी क्रम में उत्तर से दक्षिण में भूमध्य सागर से सीमा साझा करते हैं, यानी मेडिटेरेनियन सी से सीमा साझा करने वाले देश कौन कौन से हैं एशिया के? टर्की, सीरिया, लेबनान और इसराइल। फिर आगे बात करेंगे यहाँ पर कुछ और देश जो दक्षिण पश्चिमी एशिया में ही आएंगे, ब्राउन वाले सभी दक्षिण पश्चिम एशिया में ही हैं। फिर साइप्रस आता है, साइप्रस जो है भूमध्य सागर में द्वीपीय देश है, यहाँ पर छोटा सा देश है साइप्रस। अब साइप्रस की राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है निकोसिया, साइप्रस की राजधानी है निकोसिया। फिर आता है सऊदी अरब जिसकी राजधानी है रियाद, और यमन आता है, ये हो गया बड़ा वाला, सबसे बड़ा यहाँ पे जब दक्षिण पश्चिम एशिया हम पढ़ते हैं तो सबसे बड़ा देश जो आता है वो सऊदी अरब है जिसकी राजधानी है रियाद, सऊदी अरब की राजधानी है रियाद। इसके अलावा ये जो है फिर आता है यहाँ पर यमन, ये वाला जो है यमन आता है, मैप में देखिए ये सऊदी अरब हो गया, ये हो गया यमन। ये दोनों जो है ऊपर नीचे है, याद रखिएगा, ऊपर है सऊदी अरब, नीचे है यमन। और यमन और सऊदी अरब दोनों जो है लाल सागर से सीमा बनाते हैं, सऊदी अरब और यमन दोनों जो है लाल सागर से सीमा बनाते हैं। फिर यमन के बगल में ये वाला हिस्सा जो हो गया ये हो गया ओमान, यमन के बगल में पूरब में जो है ये हिस्सा हो गया ओमान, और ओमान की राजधानी क्या है? मस्कट। यमन की राजधानी क्या है? साना। ये सभी राजधानियां भी इसी तरह से एक दो बार पढ़ेंगे तो याद हो जाएगी, अभी सिर्फ सुन लीजिए। ओमान की राजधानी है मस्कट। फिर कुवैत आता है, यहाँ पे कुवैत, बहरीन और कतर जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ हैं, क्योंकि ये ये जो पर्शियन गल्फ है, ये वाली एरिया जो है ये पर्शियन गल्फ कहा जाता है इसको। इसमें तीन छोटे छोटे कंट्रीज़ आते हैं। पहला तो है यहाँ पर उत्तर से दक्षिण देखिए इस जगह पे है कुवैत, ये हो गया ऊपर कुवैत, इसकी राजधानी कुवैत सिटी। फिर बहरीन आता है, सबसे छोटा है बहरीन, यहाँ पे एकदम छोटा सा आता है बहरीन, इसकी राजधानी है मनामा, इसको मोतियों का शहर भी कहा जाता है। फिर आता है कतर, इस जगह पे आएगा कतर, कतर की राजधानी है दोहा। तो तीन कंट्री छोटे छोटे आते हैं पर्शियन गल्फ के अंतर्गत, पर्शियन गल्फ में ही स्थित हैं ये द्वीपीय देश हैं। तो इसमें कौन कौन सा आएगा? कुवैत आएगा, बहरीन आएगा और कतर आएगा। फिर आगे यहाँ पर इसी के बगल में एक कंट्री आता है ये वाला, यहाँ पे एक छोटा सा है ये, जो कि सऊदी अरब और यमन के बीच में है। सऊदी अरब और यमन के बीच में है, पर्शियन गल्फ से सीमा साझा करता है यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात। इसकी राजधानी क्या है? अबू धाबी। यहाँ पे एक कन्फ्यूज़न होता है, यूएई की कैपिटल दुबई है या फिर अबू धाबी, तो यहाँ पे अबू धाबी है। मतलब कन्फ्यूज़न तो नहीं होता है, लेकिन कई बार ऑप्शन में थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है। तो यूएई की कैपिटल है अबू धाबी। फिर इराक की बात करें तो इराक की राजधानी है बगदाद। इराक कौन सा कंट्री है? ये वाला, ये भी पर्शियन गल्फ से सीमा साझा करता है इराक, इसकी राजधानी हो गई बगदाद। फिर आता है यहाँ पर ईरान। अब ईरान की कैपिटल है तेहरान। ये हो गया इराक, मैप में देखिए ब्राउन वाला, ये हो गया इराक, ये हो गया ईरान। ईरान की राजधानी क्या है? तेहरान। फिर आता है यहाँ पर एक कंट्री छोड़ गया था बीच में, जॉर्डन। जॉर्डन की राजधानी अम्मान, और जॉर्डन कहाँ पर है? यहाँ पर छोटू सा है, ये है जॉर्डन, जो कि सऊदी अरब और इसराइल के बीच में है। सऊदी अरब और इसराइल के बीच में है जॉर्डन, और जॉर्डन के और इसराइल के बीच में इसकी सीमा पर, इसराइल इधर था और जॉर्डन इधर है, इसकी सीमा पर एक यहाँ पे सागर है जिसका नाम है डेड सी या फिर मृत सागर, जो कि समुद्र तल से सबसे नीचाई नीचे स्थित है। समुद्र तल से इसकी जो आ, सबसे नीचे स्थित है ये वाला सागर, मृत सागर, इसराइल और जॉर्डन की सीमा पर। तो ये कंट्रीज़ हो गए जो कि दक्षिण पश्चिम एशिया के हैं, दक्षिण पश्चिमी एशिया के कंट्रीज़ हो गए जितने भी ब्राउन वाले कंट्रीज़ हैं। फिर से एक बार देख लीजिए ये वाला पार्ट, टर्की, सीरिया, लेबनान और इधर हो गया इसराइल, फिर जॉर्डन हो गया, जॉर्डन भूमध्य सागर से सीमा साझा नहीं करता है। फिर सबसे बड़ा जो कंट्री है सऊदी अरब, इधर यमन हो गया, इधर ओमान, इधर यमन होगा, याद रखेगा यमन ओमान में कंफ्यूजन होता है। लाल सागर से जो सीमा साझा करता है वो यमन होता है। फिर इधर जो है ओमान हो जाएगा जो अरब सागर से सीमा साझा करेगा। फिर इधर यूएई हो जाएगा छोटा सा। इधर जो कंट्रीज आते हैं पर्शियन गल्फ में वो है कुवैत, बहरीन और कतर। फिर इधर यूएई है और इधर इराक है, इधर ईरान है। तो सभी दक्षिण पश्चिम एशिया के हो गए। आगे बात करेंगे गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल एक बनी है जिसे कहते हैं खाड़ी सहयोग परिषद। अब खाड़ी सहयोग परिषद का मुख्यालय कहाँ पर है? तो सबसे बड़ा जो कंट्री है खाड़ी कंट्री वो कौन सा है? सऊदी अरब। तो यहीं पर इसका मुख्यालय है, इसकी राजधानी रियाद में। और आधिकारिक भाषा क्या है खाड़ी सहयोग परिषद की? तो अरबी भाषा है। वहाँ की ज़्यादातर देशों की भाषा अरबी है, तो इसलिए आधिकारिक भाषा जो है अरबी है। अब गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल में कौन कौन सी कंट्री आएंगे? तो टोटल छः देश हैं। इसमें याद रखिएगा छः देशों में ईरान और इराक नहीं आते। ईरान और इराक जो पर्शियन गल्फ से सीमा साझा कर रहे थे, अभी हमने देखा था मैप में, वो जो हैं इसमें नहीं आएंगे। इसमें कौन कौन सा आएगा? जहाँ पे इसका मुख्यालय सऊदी अरब, इसके अलावा यूएई, यूएई जो है पर्शियन गल्फ से सीमा साझा करता है और ये भी करता है। सभी चीज़ें यहाँ, सभी देश जितने भी हैं यहाँ पर सभी पर्शियन गल्फ से सीमा साझा करते हैं, लेकिन ईरान इराक भी करता है और वो इसमें शामिल नहीं है। सऊदी अरब शामिल है, यूएई शामिल है, ओमान शामिल है इसमें, कुवैत शामिल है, बहरीन शामिल है, कतर, जो छोटे छोटे कंट्री हैं वो भी इसमें शामिल हैं, लेकिन इराक ईरान जो है इसमें शामिल नहीं है। Saudi Arab, UAE, Oman, Kuwait, Bahrain, Qatar. अब गल्फ कंट्रीज़ में, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल में जितने भी देश आते हैं इनकी मुद्रा भी इंपॉर्टेंट है। तो छः देश की मुद्रा यहाँ पर कौन कौन सी है? सऊदी अरब की मुद्रा है रियाल, और रियाल ही कहाँ कहाँ की और है? तो ओमान की और कतर की।
सऊदी अरब सऊदी अरब की, ओमान की और कतर की मुद्रा है रियाल। कुवैत और बहरीन बहरीन की मुद्रा है दीनार, जो दोनों फारस की खाड़ी के दो, तीनों देश हैं। तो सबसे उत्तर में कौन सा आता है फारस की खाड़ी में? तो सबसे उत्तर में आता है कुवैत, उसके बाद छोटा सा है बहरीन, फिर है कतर। तो कुवैत और बहरीन, कुवैत ऊपर वाला कुवैत, उसके बाद बहरीन, इन दोनों की जो मुद्रा है वो है दीनार। और लास्ट वाला जो है कतर, कतर की मुद्रा है रियाल, कतर की मुद्रा है रियाल। और रियाली कहाँ की है? सऊदी अरब की है और ओमान की है, सऊदी अरब की है और ओमान की है। यूएई की मुद्रा है दिरहम, यूएई अपनी अलग मुद्रा चलाता है, कौन सी है? दिरहम। तो ये मुद्राएं याद होनी चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे, अब दक्षिण पूर्व एशिया की बात करते हैं। आगे जो जलसंधियाँ हैं उसको आगे देखेंगे। दक्षिण पूर्व एशिया जो पिंक वाला एरिया है, ये वाला पिंक हो या जो भी कलर हो ये, तो ये जो है ये दक्षिण पूर्व एशिया है। इसमें कौन कौन से कंट्री आएंगे? तो म्यांमार आता है, ये वाला जो भारत के बगल में म्यांमार, जिसकी राजधानी है नेपिदाओ। फिर थाईलैंड आता है, ये थाईलैंड है, थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक। अब इसकी सीमा पे कौन सी नदी आती है वो सभी चीज़ें देखेंगे बाद में। फिर आता है लाओस, जिसकी राजधानी वियंतियान। यहाँ पे आएगा लाओस, ये छोटा सा कंट्री है, मैप में देखिए ये छोटा सा कंट्री जितना रेड रेड है वो है लाओस। और ये एकमात्र ऐसा दक्षिण पश्चिम दक्षिण पूर्वी एशिया का कंट्री है जो कि लैंड लॉक्ड है, लैंड लॉक्ड कंट्री है ये लाओस कंट्री। फिर आता है वियतनाम, इधर जो लंबा लंबा पूरा ये है वियतनाम, जिसकी राजधानी है हनोई। फिर आता है कंबोडिया, कंबोडिया इधर है, ये कंबोडिया, और इसकी राजधानी है नोमपेन। कंबोडिया की राजधानी क्या है? नोमपेन। फिर आता है मलेशिया, जिसकी राजधानी है कुआलालंपुर। मलेशिया की कैपिटल क्या है? ये है मलेशिया, और इसकी कैपिटल क्या है? मलेशिया यहाँ तक पूरा फैला हुआ है। अभी हम आगे देखेंगे ये द्वीप कौन सा है। तो इसकी राजधानी है कुआलालंपुर। फिर आता है सिंगापुर, जिसकी राजधानी सिंगापुर सिटी। फिर यहाँ पे इंडोनेशिया आता है, जो बहुत सारे द्वीप है इंडोनेशिया में, जिसकी राजधानी अब है कालीमंतन। उसके बाद फिर फिलीपींस आता है, जिसकी राजधानी है मनीला। ये वाला फिलीपींस है, इसकी राजधानी है मनीला। फिर आता है ब्रुनेई, ब्रुनेई की कैपिटल क्या है? बंदर सेरी। ब्रुनेई की कैपिटल क्या है? बंदर सेरी। ब्रुनेई यहीं पर स्थित है। ये वाला जो है ये छोटा सा एक कंट्री है ब्रुनेई, ये पूरा बोर्नियो द्वीप है, इसी में मलेशिया आ जाता है थोड़ा पार्ट, और एक छोटा सा देश ब्रुनेई आ जाता है, और इधर इंडोनेशिया भी आता है। तो तीन कंट्री, पिछली बार पीसीएस में ये क्वेश्चन पूछा गया था, अभी द्वीप वाले सेक्शन में इसको कवर करेंगे। आगे देखेंगे इंडोनेशिया के द्वीप देख लेते हैं। इंडोनेशिया के द्वीप बहुत, यहाँ पे बहुत सारे द्वीप हैं, लेकिन कुछ बड़े हैं जिनको अरेंज करने को अक्सर पूछा जाता है। तो इंडोनेशिया के द्वीप जो हैं पश्चिम से पूर्व देखिए तो सुमात्रा हो गया, ये वाला द्वीप जो है ये मैप में सुमात्रा हो गया, ये हो गया जावा, ये जावा हो गया। फिर बोर्नियो आता है, बोर्नियो ये वाला द्वीप है। उसके बाद आता है लोम्बोक, लोम्बोक द्वीप, यहीं पे छोटे छोटे द्वीप समूह द्वीप जो हैं उसी में लोम्बोक द्वीप आता है। उसके बाद सुम्बावा आता है, सुम्बावा एक द्वीप, यहाँ पे लिखा नहीं है सुम्बावा, लेकिन क्रम यही है। फिर सुलावेसी द्वीप आता है, सुलावेसी द्वीप भी यहीं पर है।
तो ये द्वीप जो हैं ये इंपॉर्टेंट है, इनका क्रम यही है, क्रम याद रखिएगा, Sumatra, Java, Borneo, Lombok, Sumbawa, Sumbawa और सुलावेसी। ये पूछा जा चुका है पहले, उसमें ऑप्शन में यही था, सुमात्रा, जावा, बोर्नियो और लोम्बोक। नेक्स्ट बात करते हैं, विश्व का तीसरा और एशिया का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो विश्व का और विश्व का तीसरा है और एशिया का सबसे बड़ा द्वीप है बोर्नियो। बोर्नियो में तीन कंट्री आते हैं, कौन कौन से देश हैं? इंडोनेशिया आता है, मलेशिया आता है और ब्रुनेई आता है। सबसे छोटा इसमें ब्रुनेई है। ब्रुनेई जो है एकदम छोटू सा देश है जिसका बंदर सेरी कैपिटल है। तो इंडोनेशिया, मलेशिया और ब्रुनेई जो है बोर्नियो द्वीप पर स्थित है। अब विश्व की बात कर लेंगे तो सबसे बड़ा जो द्वीप है वो ग्रीनलैंड है, जो कि डेनमार्क की टेरिटरी है। सेकंड नंबर पे जो द्वीप आता है न्यू गिनी। न्यू गिनी में भी दो देश हैं, अभी आगे देखेंगे। न्यू गिनी द्वीप आता है, उसके बाद फिर बोर्नियो द्वीप जो तीसरे नंबर पे है विश्व में। फिर चौथे नंबर पे मेडागास्कर आता है जो कि हिंद महासागर में है, अफ्रीका महाद्वीप के अंतर्गत आता है। फिर बैफिन द्वीप है जो कि कनाडा का है। तो पांच हैं ये विश्व वाले, और एशिया की केवल बात करें तो नंबर वन पे आ जाता है बोर्नियो। अब आता है यहाँ पर उत्तर पूर्वी एशिया। अब उत्तर पूर्वी एशिया में उत्तर वाला भी पूरा एशिया देख लेंगे, ये वाला पार्ट पूरा जितना भी दिख रहा है इसको कंप्लीट देखेंगे। और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट कंट्री है वो है चाइना। चाइना का मतलब हर तरफ वर्चस्व रहता है, आपको पता ही होगा। तो इसकी राजधानी है बीजिंग, और ये जो है अपनी बाईस हज़ार किलोमीटर की सीमा को साझा करता है। हर तरफ फैला हुआ है, सबको बटोर लेता है, अपने में मिला देता है कुछ ना कुछ तिकड़म लगा के। तो बाईस हज़ार किलोमीटर की सीमा साझा करता है। अब किस किस देश से चीन जो है सीमा साझा करता है, तो सबसे नंबर वन पे हो गया रूस। रूस से सीमा साझा करता है, पीला वाला है चाइना, और ये बीच में मंगोलिया है, बीच में मंगोलिया, ये पीला वाला है चाइना, और ऊपर वाला ये रेड जो भी कलर है ये, ये जो है ये है रूस। तो रूस से सीमा साझा करता है। उत्तर कोरिया से सीमा साझा करता है, ये है नॉर्थ कोरिया, ये छोटू सा, ये है साउथ कोरिया। तो ये उत्तर कोरिया से सीमा साझा करता है, दक्षिण कोरिया से नहीं करता है। चाइना जो है उत्तर कोरिया से सीमा साझा करता है। इसके अलावा मंगोलिया से करता है ये वाला, फिर कजाकिस्तान से करता है, कजाकिस्तान से यहाँ पे, फिर आता है किर्गिस्तान से करता है, ये वाला एरिया किर्गिस्तान हो गया, कजाकिस्तान के बाद किर्गिस्तान। फिर तजाकिस्तान से करता है, ये वाला एरिया तजाकिस्तान यहाँ पे करता है। फिर अफ़गानिस्तान से करता है, इधर देखिए ये अफ़गानिस्तान से करेगा, यहाँ पे थोड़ा सा एरिया केवल अफ़गानिस्तान से सीमा साझा करता है। फिर पाकिस्तान से करता है, वैसे तो पाकिस्तान से ना करता, लेकिन अब ये लोग जो है आपस में बहुत सारी जगह जो है भारत ने जो आ, पाकिस्तान को दी थी वो पाकिस्तान ने पाकिस्तान ने हमसे लिया, हमसे चाइना को दे दी, तो इस तरह से उनकी सीमा जो है आपस में मिल चुकी है। तो पाकिस्तान और चाइना की सीमा जो है मिली हुई है। नेपाल, यहाँ पे नेपाल तो सीमा साझा करेगा ही चाइना से, इसके अलावा भूटान भी करता है, म्यांमार भी करता है, यहाँ पर म्यांमार करता है, लाओस और वियतनाम। ये कंट्री बहुत पूछे जाते हैं, और ख़ास करके नीचे वाले जो हैं इनमें से कौन से देश से सीमा नहीं लगती है यहाँ पे चाइना की, ऐसा पूछा जाता है इस वाले एरिया में। तो म्यांमार से लगती है, लाओस से लगती है, वियतनाम से लगती है। म्यांमार, लाओस, वियतनाम। कंबोडिया से नहीं लगती है, थाईलैंड से नहीं लगती है, याद रखिएगा।
नेक्स्ट बात करेंगे उत्तर कोरिया की। तो उत्तर कोरिया जो है ये भी इसी एरिया में आएगा। उत्तर कोरिया ये जो छोटू सा है, इसकी राजधानी प्योंगयांग, उत्तर कोरिया की राजधानी प्योंगयांग। ये अभी देखते चलिए सिर्फ मैप में, और जब क्वेश्चन आता है तो अपने आप ही कहाँ पे कौन सा चीज़ है वो याद आ जाता है। फिर दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल, दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल। फिर यहाँ पे आएगा ताइवान, ताइवान की राजधानी ताइपे। यहाँ पे कई जलसंधियाँ जो आगे देखेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे जापान की। तो जापान की जो तो राजधानी है वो है टोक्यो। जापान, ये हो गया जापान, राजधानी हो गई टोक्यो। और जापान के द्वीप पूछे जाते हैं उत्तर से दक्षिण। तो जापान के उत्तर से दक्षिण द्वीप कौन कौन से हैं? तो सबसे उत्तर पे आएगा होक्काइडो, सबसे उत्तरी जो द्वीप है ये वाला होक्काइडो द्वीप है। उसके बाद आता है होन्सू। टोक्यो जो इसकी राजधानी है जापान की, वो होन्सू द्वीप पर ही स्थित है और ये सबसे बड़ा द्वीप है जापान का। जापान का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? होन्सू द्वीप, और इसी पर टोक्यो स्थित है। फिर आता है नागोया द्वीप, यहाँ पे नागोया आता है और नागोया पर, नागोया को ही जापान का डेट्रॉइट कहा जाता है। नागोया को जापान का डेट्रॉइट कहा जाता है। इसके अलावा रेशम उद्योग यहाँ पे काफ़ी विकसित है। क्योटो शहर जो इसका, जापान का क्योटो शहर, जहाँ का क्योटो प्रोटोकॉल फेमस है। क्योटो प्रोटोकॉल किस चीज़ के लिए है? तो ये जो ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में जो कमी लानी थी क्योटो प्रोटोकॉल के तहत, कब आया था ये? 1997 में। तो ये क्योटो प्रोटोकॉल जो है, क्योटो जो जगह है ये जापान में ही स्थित है, नागोया द्वीप पर। इसके अलावा हिरोशिमा, हिरोशिमा पे जो हमला किया गया था, जो परमाणु बम गिराया था अमेरिका ने 6 अगस्त को, 6 अगस्त 1945 में, और इसको कहा गया था लिटिल बॉय। 6 अगस्त 1945 में जो बम गिरा था उसको लिटिल बॉय कहा गया था, और ये हिरोशिमा जो है इसी नागोया पर है। फिर आता है शिकोकू, शिकोकू आता है इधर छोटा सा। फिर आता है इधर क्यूशू, शिकोकू और क्यूशू, मतलब क्रम यही है उत्तर से दक्षिण, होक्काइडो, होन्सू, नागोया, शिकोकू और क्यूशू। क्यूशू पर जो है नागासाकी स्थित है। हिरोशिमा जो है नागोया पर था, और नागासाकी हिरोशिमा दोनों जगह बम गिरा था। एक जगह, एक जगह छः तारीख को गिरा था, एक तारीख, एक जगह नौ तारीख को कुछ दिन बाद गिरा था 1945 में ही, 9 अगस्त 1945। और ये वाला जो बम था नागासाकी पर जो गिरा था उसको फैट मैन कहा गया था। हिरोशिमा वाले को लिटिल बॉय और नागी, नागासाकी वाले को फैट मैन कहा गया था। और क्यूशू द्वीप पर ही मिनीमाटा शहर स्थित है। मिनीमाटा किस लिए फेमस है? पारे से संबंधित है। पारा जो एच जी होता है, एच जी जो प्रदूषण होता है उससे संबंधित है मिनीमाटा शहर, जो कि क्यूशू द्वीप पर स्थित है जापान के। नेक्स्ट बात करते हैं मंगोलिया की। तो मंगोलिया भी इसी एरिया में आएगा। इसकी राजधानी उलान बटोर, जो भी हमने देखा था, रशिया और चाइना के बीच में स्थित है। इधर रशिया हो गया, इधर मंगोलिया हो गया, इधर चाइना हो गया। नेक्स्ट बात करेंगे रूस भी इसी पर है, उत्तर पूर्वी हम पूरा देख रहे हैं तो रूस भी इसी में आएगा। राजधानी क्या है? राजधानी है इसकी मॉस्को। और ये जो है इसका साइबेरिया क्षेत्र काफ़ी फेमस है, जो कि काफ़ी ठंडा रहता है। ये बीच वाला क्षेत्र है साइबेरिया क्षेत्र, जहाँ पे ये रशिया का क्षेत्र है, ये साइबेरिया क्षेत्र है, जहाँ पे काफ़ी जंगल है और ध्रुवों से आने वाली जो हवाएं बहुत ज़्यादा यहाँ पर ठंडी कर देती हैं। यहाँ का मौसम बहुत ज़्यादा ठंडा रहता है, सबसे ज़्यादा ठंडी यहीं पर रहती है। नेक्स्ट बात करेंगे कि रूस में ही उत्तर में, रूस के उत्तर में क्या है, ये रूस हो गया, उत्तर में आर्कटिक महासागर है फैला हुआ। फिर पूर्व में क्या है, तो बेरिंग जल संधि, इधर अलास्का हो गया, उत्तरी अमेरिका वाला महाद्वीप। इसके अलावा पूर्व में ही एक सखालिन द्वीप है। सखालिन द्वीप रूस का ही है अपना, लेकिन ये पूछ लिया जाता है कि रशिया के पूर्व में है स्थित सखालिन द्वीप, किधर स्थित है, ये पूर्व में, ये वाला है सखालिन द्वीप जो कि रशिया के अंतर्गत ही आता है। आगे बात करेंगे यहाँ पर सखालिन द्वीप। उसके बाद दक्षिण में क्या है, दक्षिण में मंगोलिया है और पश्चिम में यूरोप है। पश्चिम में यूरोप है, ये रूस हो गया, इधर पश्चिम में यूरोप हो गया, और इधर जो हो गया, ये इधर मंगोलिया हो गया, इधर उत्तरी अमेरिका हो गया, इधर आर्कटिक महासागर हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर दक्षिण एशिया की। दक्षिण एशिया में हमारा इंडिया भी आ जाता है और राजधानी है नई दिल्ली। भारत से सीमा साझा करने वाले राज्य कौन कौन, देश कौन कौन से हैं, और ये जो है इनकी सीमा जितनी ज़्यादा सीमा साझा करते हैं उनके घटते क्रम में लिखा है। तो भारत सबसे ज़्यादा सीमा साझा करता है बांग्लादेश से, सबसे ज़्यादा बांग्लादेश से नंबर वन पे, फिर चाइना से करता है, क्रम वही लिखा हुआ है, बांग्लादेश, उसके बाद चाइना, उसके बाद पाकिस्तान से, पहले पाकिस्तान आएगा फिर नेपाल आएगा, पाकिस्तान फिर नेपाल, फिर भूटान और म्यांमार और अफगानिस्तान। सबसे छोटी सीमा अफगानिस्तान के साथ है और सबसे बड़ी सीमा बांग्लादेश के साथ है। बीच के जो कंट्री है इसमें पूछा जाता है कई बार अरेंज करने को किससे सबसे ज़्यादा सीमा लगती है, तो पहले बांग्लादेश आएगा, फिर चाइना आएगा, फिर पाकिस्तान आएगा, फिर नेपाल आएगा, फिर भूटान आएगा, उसके बाद म्यांमार आएगा और अफगानिस्तान आएगा। नेक्स्ट बात करेंगे अगला जो देश है इस एरिया का वो है बांग्लादेश, जिसकी राजधानी है ढाका। सीमा इसकी किससे किससे लगती है, तो भारत और म्यांमार से। यहाँ पे कुछ सीमाएं भी देखनी पड़ेंगी क्योंकि हमारे आसपास का कंट्री है ये। तो बांग्लादेश किससे, बांग्लादेश जो है ये भारत और म्यांमार दोनों से सीमा साझा करता है। अब इंडिया के मैप में हम देखेंगे कि भारत के कौन कौन से राज्य से लगता है, पांच राज्य से टोटल लगता है। नेक्स्ट यहाँ पे पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान की राजधानी है इस्लामाबाद, और पाकिस्तान कहाँ कहाँ से सीमा साझा करता है, तो भारत से करता है। यहाँ पे पाकिस्तान देख लीजिए, पाकिस्तान जो है ये है पाकिस्तान ग्रीन वाला, और ये भारत से सीमा साझा करता है, और इधर जो है ये अफगानिस्तान से सीमा साझा करता है, तजाकिस्तान से सीमा साझा करता है, और ये ब्राउन वाला जो है ये ईरान से सीमा साझा करता है। और आगे देखते हैं चाइना से सीमा साझा जो है ये करता ना, लेकिन अब करता है। मान लीजिए अब वो वाला एरिया जो है इसने अपना खुद ही दे दिया, तो जो है ये चाइना से भी सीमा साझा करता है। अफगानिस्तान की बात करें तो ये काबुल इसकी राजधानी है। नेपाल की बात करें तो काठमांडू इसकी राजधानी है। सीमा जो है भारत और चाइना से सीमा साझा करता है नेपाल, भारत और चाइना के बीच में स्थित है। भूटान की राजधानी थिम्पू, ये भी भारत और चाइना के बीच में स्थित है। नेपाल और भूटान दोनों भारत और चीन से सीमा साझा करते हैं। आगे बात करेंगे श्रीलंका की, तो इसकी राजधानी श्री जयवर्धनेपुरा, और ये जो है जलीय सीमा साझा करता है भारत के साथ। ये आपको पता ही होगा, नीचे आंसू की बूंद की तरह इसका शेप है, ये भी पूछ लिया जाता है, आंसू की बूंद की तरह इसका शेप है। मालदीव, मालदीव की राजधानी है माले, जो कि हमारे दक्षिण में स्थित है।
नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे कुछ प्रमुख सागर जो हैं। सागर से बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है और इनका क्रम पूछा जाता है, उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम। तो ऐसे देख लेते हैं। यहाँ पे पहले ऊपर वाला जो एरिया है ये है आर्कटिक महासागर। ऊपर जो है रशिया के उत्तर में ये है आर्कटिक महासागर। अब आर्कटिक महासागर के कुछ सागर हैं, सागर अलग होते हैं, छोटा एरिया होता है। तो यहाँ पे पश्चिम से पूरब चलते हैं, पश्चिम से पूरब तो आर्कटिक महासागर के मतलब रशिया के उत्तर में कारा सागर आएगा पहले, कारा सागर, फिर लैपटेव सागर आता है, फिर पूर्वी साइबेरियन सागर आता है। काला सागर, लैपटेव सागर और पूर्वी साइबेरियन सागर। अब यहीं पे एक और सागर है जिसका नाम है चुकची सागर, जो कि बेरिंग जलसंधि है यहाँ पर। तो ऊपर वाला जो सागर है उसे कहते हैं चुकची सागर, चुकची सागर। और इसके जो बीच में जो जलसंधि हम पार कर जाते हैं तो नीचे वाला जो सी है इसको कहते हैं बेरिंग सागर। नीचे वाला सी जो है इसको बेरिंग सागर कहा जाता है, ये है बेरिंग सागर। फिर इधर जो है ये वाला एरिया इसको कहा जाता है ओखोटस्क सागर। ये जो है ओखोटस्क सागर है जो कि यहाँ पर रशिया के पूरब में स्थित है, रशिया के पूरब में स्थित है ओखोटस्क सागर। फिर आता है नीचे इसके जापान सागर। ये हो गया जापान सागर जो कि रसिया और जापान के बीच में स्थित है, रशिया और जापान के बीच में स्थित है जापान सागर। फिर आता है यहाँ पर पीला सागर। पीला सागर कहाँ है? तो ये रश चीन, चीन और यहाँ पर जो साउथ कोरिया है उसके बीच में स्थित है। जो कोरिया वाला प्रायद्वीप है, नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया, उसके और चीन के बीच में स्थित है पीला सागर। ये है पीला सागर। और यही पीले सागर में ही जो सबसे बड़ी नदी है यहाँ की यांगजी नदी, यांगजी नदी जो कि चाइना में बहती है और पीले सागर में आके गिरती है। तो पीला सागर जो है चाइना और जो कोरिया प्रायद्वीप है उसके बीच में स्थित है। फिर आता है पूर्वी चीन सागर। ये जितने भी सागर हैं किस महासागर के अंतर्गत आ रहे हैं? इधर वाले प्रशांत महासागर के अंतर्गत आ रहे हैं। ऊपर वाले जो थे ये आर्कटिक महासागर के अंतर्गत थे, इधर वाले प्रशांत महासागर के अंतर्गत हैं। पीला सागर के नीचे कौन सा सागर है ये? तो पूर्वी चीन सागर या फिर ईस्ट चाइना सी। ये हो गया ईस्ट चाइना सी जो कि चाइना के ईस्ट में है। फिर उसके नीचे आता है दक्षिण चीन सागर। दक्षिण चीन सागर ये पहले ये उत्तरी था, ये दक्षिणी है। दक्षिणी चीन सागर कहाँ पर है? तो ये जो मलाया प्रायद्वीप है, ये वाला मलाया प्रायद्वीप है, इसको मलेशिया वगैरह सभी इसमें आ जाते हैं, सिंगापुर वगैरह। तो यहाँ इसके जो है पूर्व में स्थित है दक्षिण चीन सागर, या फिर कह दिया जाए फिलीपींस के किस एरिया में है? फिलीपींस के पश्चिम में स्थित है। ये फिलीपींस हो गया, इसके पश्चिम में है यहाँ पर दक्षिण चीन सागर, या कह दिया जाए मलाया प्रायद्वीप के पूर्व में है चीन सागर। तो मैप इसके लिए देखना पड़ेगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं, अगला जो सागर है वो है सुलू सागर। सुलू सागर कहाँ? ये वाला फिलीपींस, और यहाँ पे बोर्नियो द्वीप, जो कि ये बोर्नियो द्वीप जो है किसका है? इंडोनेशिया का, और ये फिलीपींस एरिया है। तो सुलू सुलू सागर जो है ये फिलीपींस और बोर्नियो द्वीप के बीच में स्थित है। फिर आता है सेलेबीज या फिर सेलेब्स सागर। ये है सेलेबीज या फिर सेलेब्स सागर, जो कि एक सेलेब्स करके यहाँ पे द्वीप भी है, एक सेलेब्स द्वीप, और यहाँ पे जो बोर्नियो द्वीप है इसके बीच में सेलेब सागर स्थित है। सेलेब्स द्वीप और बोर्नियो द्वीप के बीच में स्थित है ये सेलेब सागर, बोर्नियो द्वीप, बोर्नियो द्वीप वही है जो कि एशिया का सबसे बड़ा द्वीप है। नेक्स्ट बात करेंगे बांदा सागर कहाँ पर है। ये हो गया बांदा सागर जो कि सेलेब सागर और ये जो न्यू गिनी वाला द्वीप है, सेलेब सागर, सेलेब्स द्वीप और न्यू गिनी द्वीप के बीच में स्थित है। सेलेब्स द्वीप और न्यू गिनी के द्वीप के बीच में बांदा सागर स्थित है। फिर आता है फ्लॉन सागर। फ्लॉन सागर कहाँ है? तो ये वाला एरिया है फ्लॉन सागर। फ्लॉन सागर जो है ये सुलावेसी द्वीप, ये है सुलावेसी द्वीप, इसके पूर्व में स्थित है। सुलावेसी द्वीप के पूर्व में स्थित है फ्लॉन सागर। फिर से देख लीजिए, ये वाला है फ्लॉन सागर। और फिर आता अराफुरा सागर जो कि तिमोर लेस्ते के पश्चिम में है। तिमोर लेस्ते के द्वीप के यहाँ पे पश्चिम में स्थित है अराफुरा सागर। फिर आता है तिमोर सागर। तिमोर द्वीप के बगल में ही पूर्व में स्थित है तिमोर सागर, पूर्व, पूर्व और दक्षिण में स्थित है तिमोर सागर। फिर जावा सागर जो है जावा के उत्तर में है, बोर्नियो और जावा के बीच में है जावा सागर। फिर आता है यहाँ पर अरब सागर। अरब सागर तो आपको पता ही होगा, हमारे जो भारत है, भारत के पश्चिम में अरब सागर स्थित है। फिर आता है यहाँ पर लाल सागर। ये हो गया लाल सागर जो कि अफ्रीका को एशिया से अलग करता है, ये है लाल सागर। और, और कौन सा सागर, सभी सागर हो गए इसमें, पूरा आर्कटिक महासागर का हो गया। और इधर जितने भी देश हैं, इधर जितने भी सागर हैं आर्कटिक प्रशांत महासागर में, वो भी हो गए। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं जल संधियों के बारे में, और इसको कई बार देखना पड़ेगा। ये मैप जो है डेली अगर पाँच मिनट देखा जाए तो बहुत सारी चीज़ें अपने आप ही क्लियर होने लगती हैं। एशिया की जल संधियाँ कौन कौन सी हैं यहाँ पर, तो सबसे पहले यहाँ बेरिंग से शुरू करेंगे। बेरिंग जल संधि जो है ये एशिया को उत्तरी अमेरिका से अलग करती है, एशिया महाद्वीप को उत्तरी अमेरिका महाद्वीप से अलग करती है। चुक्ची सागर और बेरिंग सागर के बीच में है, ऊपर चुक्ची सागर है, नीचे बेरिंग सागर है। फिर आती है तत्तर जल संधि। तत्तर कहाँ पर है, ये देखिए यहाँ पे जो टिक लगा हुआ है ये पूरा ये, ये वाली है तत्तर जल संधि, ये वाली है तत्तर जल संधि जो कि पूर्वी रूस को सखालिन द्वीप से अलग करती है। ये पूरा पूर्वी रूस हो गया, ये वाला रूस का एरिया हो गया पूर्वी वाला, और ये छोटा सा जो है ये सखालिन द्वीप है, ये भी रूस का है, लेकिन इनके बीच में जो जल संधि है उसको कहते हैं तत्तर जल संधि। फिर आती है लेपेरोज जल संधि। लेपेरोज जल संधि किसके बीच में है, तो ये सखालिन द्वीप और होक्काइडो द्वीप के, होक्काइडो किसका है, जापान का। तो सखालिन और होक्काइडो के बीच में कौन सी जल संधि है, तो ये वाली है जिसका नाम है लेपेरोज जल संधि। सखालिन द्वीप और यहाँ पर होक्काइडो द्वीप के बीच में स्थित है। नेक्स्ट बात करेंगे कोरिया जल संधि। कोरिया जल संधि दक्षिण कोरिया और जापान के बीच में स्थित है। ये है कोरिया जल संधि जो कि दक्षिण कोरिया और जापान के बीच में स्थित है। और इसी के बगल एक और जल संधि है, ये भी दक्षिण कोरिया और जापान के बीच में स्थित है, क्योंकि बीच में छोटा सा एक द्वीप और आ जाता है। तो तुशिमा जल संधि कहाँ पर है, दक्षिण कोरिया और जापान के बीच में। तो कोरिया और तुशिमा दोनों जापान को कोरिया से अलग करती हैं।
फिर आता है फार्मोसा जल संधि। फार्मोसा जल संधि जो चाइना है उसको ताइवान से अलग करती है। चाइना और ताइवान को कौन सी अलग करती है? फार्मोसा जल संधि। फिर आती है लुजोन जल संधि। ये जो है ताइवान को, ये जो है लुजोन जल संधि, ये ताइवान को फिलीपींस से अलग करती है। लुजोन जल संधि जो है ये ताइवान को फिलीपींस से अलग करती है। और फिलीपींस के किस द्वीप को? तो लुजोन द्वीप है यहाँ पर। फिलीपींस का जो उत्तरी द्वीप है उसका नाम है लुजोन द्वीप, और लुजोन द्वीप को ताइवान से अलग करने वाली जल संधि कौन सी है? लुजोन जल संधि। फिर आती है मकस्सार जल संधि। मकस्सार जल संधि जो है बोर्नियो और सेलेब्स द्वीप के बीच में स्थित है। बोर्नियो ये हो गया बोर्नियो द्वीप, और इधर हो गया मका सेलेब्स द्वीप। सेलेब्स द्वीप या फिर इसको सेलेबीज द्वीप भी कहा जाता है। दोनों के बीच में ये जो जल संधि ऑरेंज कलर की, ये है मकस्सार जल संधि। फिर आती है यहाँ पर सुंडा जल संधि। सुंडा जल संधि ये वाली है, ये वाली सुंडा जल संधि जो कि सुमात्रा को जावा से अलग करती है। ये इंडोनेशिया का सुमात्रा द्वीप, ये है जावा द्वीप, दोनों को अलग करने वाली जल संधि जो है सुंडा जल संधि। फिर आती है मलक्का जल संधि। मलक्का जो है इंडोनेशिया के सुमात्रा को किससे अलग करती है? ये मलेशिया, मलाया प्रायद्वीप, मलाया प्रायद्वीप में मलेशिया भी आ जाता है, इंडोनेशिया भी आ जा सकता है, आ सकता है। तो दोनों भी, दोनों को अलग करने वाली जल संधि कौन है? मलक्का जल संधि, सुमात्रा को मलय प्रायद्वीप से। फिर आती है बॉब अल मंदेव जल संधि। बॉब अल मंदेव कहाँ पर है? तो रेड सी और अदन की खाड़ी, ये हो गई अदन की खाड़ी, ये हो गई फारस की खाड़ी। तो अदन की खाड़ी को रेड सी से अलग कौन करती है? तो बाब अल मंदेव संधि। बाब अल मंदेव जल संधि जो है ये अदन की खाड़ी को लाल सागर से अलग करती है। या फिर इसको अदन की खाड़ी किसके अंतर्गत आएगी? अरब सागर के अंतर्गत आएगी। तो ये भी लिख दिया जाता है कभी कभी, लाल सागर और अरब, अरब सागर के बीच में है। आगे बात करते हैं यहाँ पर अगली जो जल संधि है यहाँ पर, ये छोटी वाली, ये वाली फारस की खाड़ी और ये जो है अरब सागर। फारस की खाड़ी और अरब सागर के बीच में हारमूज है। तो दोनों का यहाँ पर उत्तर दक्षिण पूछा जाता है कौन सा उत्तर में है, तो ये हारमूज उत्तर में आती है, ये थोड़ा दक्षिण पड़ जाती है बॉब अल मंदेव। आगे बात करते हैं यहाँ पर दो और बची हैं। अब पहले यहाँ पर बास्पोरस जल संधि देखते हैं। ये हो गया काला सागर, काला सागर इसके बगल में एक छोटा सा सागर है जिसका नाम है मरमरा सागर। तो काला सागर और मरमरा सागर के बीच में जो जल संधि है उसका नाम है बास्पोरस जल संधि। और इसी मरमरा सागर के इधर में थोड़ा सा एजियन सागर है। एजियन सागर जो है भूमध्य महासागर, भूमध्य सागर का हिस्सा है। तो एजियन सागर और मरमरा सागर के बीच में जो जल संधि है इसका नाम है डार्डेनल्स जल संधि। मरमरा सागर और एजियन सागर के बीच में डार्डेनल्स और काला सागर और मरमरा सागर के बीच में बास्पोरस, दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक कर्च जल संधि भी है जो इसमें नहीं लिखी हुई है। कर्च जल संधि जो है यहाँ पर अजोसी आता है, अजोसी, अजो सागर जो है, अजो सागर और काला सागर के बीच में, ये काला सागर हो गया, दोनों के बीच में जो जल संधि बनती है उसका नाम है कर्च जल संधि, कर्च जल संधि।
नेक्स्ट यहाँ पे चलते हैं, जल संधियाँ कवर हो गई। अब कुछ और महत्वपूर्ण बिंदु जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जैसे रूस की नदियाँ कुछ पूछी जाती हैं अक्सर, पश्चिम से पूर्व इसको, और सभी नदियाँ इसकी जो है रूस की उत्तर को बहती हैं। तो तीन नदी है इंपॉर्टेंट, पहली है ओब, ये वाली ओब हो गई जो जिसका मुहाना जो है ये कहाँ पे गिरती है, कारा सागर में, कारा सागर में गिरती है। फिर येनेसी हो गई, येनेसी जो कि कारा सागर में ही गिरती है। फिर हो गई लीना, ये जो है लैपटेव सागर में गिरती है। अभी हमने सागर देखे थे सभी, तो लीना जो है लैपटेव सागर में गिरती है। ये पश्चिम से पूर्व अरेंज करने को आ जाता है, ओब, एनएसी और लीना, ओब, एनएसी और लीना, दो पहली वाली कारा सागर में गिरती है, फिर लैपटेव सागर, और तीनों उत्तर दिशा में बहती हैं, आर्कटिक महासागर के अंतर्गत ही ये सागर आते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे संसार की जो सबसे ऊंची चोटी है एशिया में स्थित है माउंट एवरेस्ट, नेपाल और तिब्बत की सीमा पर। फिर मृत सागर कहाँ पर है, इजराइल और जॉर्डन की सीमा पर। इजराइल और जॉर्डन की सीमा पर स्थित है मृत सागर। इजराइल और जॉर्डन की सीमा पर स्थित है मृत सागर छोटू सा, जो कि समुद्र तल से इसकी कितने नीचे है, तो तीन सौ सत्तानबे मीटर नीचे है ये मृत सागर। फिर आता है टॉरस पर्वत, ये कहाँ पर है, तो ये साइप्रस से लेकर टर्की तक फैला हुआ है। टॉरस पर्वत जो है साइप्रस, हमने देखा था एक द्वीप था, भूमध्य सागर का एक द्वीप है साइप्रस, और ये जो है टर्की तक ये टॉरस पर्वत फैला हुआ है। फिर आता है एक जॉग्रोस पर्वत, जॉग्रोस पर्वत कहाँ है, तो ये वाला है, ये है जाग्रोस पर्वत, ईरान के दक्षिण पश्चिमी भाग में है जाग्रोस पर्वत। फिर काकेकस माउंटेन, ये कैस्पियन सागर से लेकर काला सागर तक फैला हुआ है, कैस्पियन से लेकर काला सागर तक फैला हुआ है काकेकस माउंटेन, काकेकस है ये। इसके अलावा नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे एल्बुर्ज पर्वत कहाँ है, तो ईरान और तुर्कमेनिस्तान पे मतलब सीमा पर ही है एल्बुर्ज पर्वत, ज़्यादातर ईरान लिखा रहता है इसका, तो लेकिन ईरान और तुर्कमेनिस्तान दोनों पर लगता है ये। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर फ्यूजियामा जो पर्वत है, ज्वालामुखी पर्वत कहाँ पर है, जापान में। स्टालिन पर्वत कहाँ पर है, ये पर्वत हैं ये सभी, इतने जो हैं ये पर्वत हैं, ये रूस में है। श्यान श्यान पर्वत कहाँ है, थियान श्यान या फिर श्यान श्यान कहा जाता है, चीन में है। अल्टाई माउंटेन्स कहाँ है, चीन और मंगोलिया दोनों में फैले हुए हैं अल्टाई माउंटेन्स, चीन और मंगोलिया दोनों में फैले हुए हैं अल्टाई माउंटेन। फिर अनातोलिया का पठार कहाँ है, काफ़ी फेमस अनातोलिया का पठार, ये टर्की में है, अनातोलिया का पठार टर्की में है। फिर तीन ठो बेसिन है जो कि चाइना में है, एक तो है तारिम बेसिन, दूसरा जुंगारियन बेसिन, तीसरा है लोएस बेसिन। तारिम, जुंगारियन और लोएस, अभी इसकी नदियाँ भी देखेंगे किसके बीच में है, पर्वत कुछ यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसके बारे में। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे किरथर श्रेणी, ये किरथर श्रेणी कहाँ पे पड़ती है, तो पाकिस्तान में। तो ये पूछ लिया जाता है कि निम्न में से कभी सुना नहीं रहता है और मैचिंग में आ जाता है, तो इस तरह की क्वेश्चन है। फिर आता है पोटवार पठार, पोटवार पठार और नमक श्रेणी, ये दोनों पाकिस्तान में है। पोटवार पठार और नमक श्रेणी जो है दोनों पाकिस्तान में है। अब नेपाल की जो चोटियां हैं पश्चिम से पूर्व अरेंज करने को आ जाती हैं, ये चोटियां जो है इसमें से कोई भी भारत में नहीं है।
सभी नेपाल की चोटियाँ और पश्चिम से पूर्व हिमालय की ही हैं। धौलागिरी पहले आती है, धौलागिरी, उसके बाद अन्नपूर्णा आती है, फिर गौरी शंकर आती है, फिर एवरेस्ट आती है, मकालू आती है और कंचनजंगा। यहाँ पे सबसे पहले धौलागिरी, अन्नपूर्णा, गौरी शंकर, एवरेस्ट, मकालू और कंचनजंगा, यही क्रम याद होना चाहिए, अक्सर पूछा जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे लैंड ऑफ थंडरबोल्ट किस देश को कहा जाता है, तो भूटान को लैंड ऑफ थंडरबोल्ट कहते हैं। सप्त पैगोडा का देश म्यांमार को कहा जाता है। शान पठार और क्या काइंती पठार कहाँ पर स्थित है? शान पठार और काइंती पठार जो है म्यांमार का पठार है। शान कई बार पूछा गया है। तो ये दोनों जो हैं खनिज के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हैं। शान पठार जो है यहाँ पे टिन बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, सबसे ज़्यादा जो खनिज पाया जाता है यहाँ पर टिन पाया जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे सालवीन नदी, ये म्यांमार की नदी है और ये म्यांमार और थाईलैंड की प्राकृतिक सीमा का निर्धारण करती है। म्यांमार और थाईलैंड की सीमा पर है सालवीन नदी, पूछ लिया जाता है अक्सर। फिर मेकांग नदी, मेकांग नदी किन किन देशों में बहती है, ये क्वेश्चन पीसीएस में पूछा जा चुका है, उसमें आंसर भी गलत दिया हुआ था। तो मेकांग नदी जो है तिब्बत से निकलती है, चीन जाती है, म्यांमार, थाईलैंड, लाओस, कंबोडिया और वियतनाम, इतने वियतनाम में ही ये मुहाना बनाती है अपना, मतलब सागर में गिरती है। तो तिब्बत, चीन, म्यांमार, थाईलैंड, लाओस, कंबोडिया और वियतनाम, जितने भी कंट्री यहाँ पे आते हैं जो दक्षिण पश्चिमी एशिया, दक्षिण पूर्वी एशिया वाले, उन सब में ये जाती है। मलेशिया में नहीं जाती, याद रखिएगा, मलेशिया में नहीं जाती। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर इरावदी नदी की बात करें तो ये म्यांमार, म्यांमार की नदी है इरावदी नदी, और ये म्यांमार की जीवन रेखा कही जाती है इरावदी नदी, और लगभग दो पार्ट में इसको डिवाइड कर देती है पूरे म्यांमार को, और जाके अंडमान सागर में यानी बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। इरावदी नदी कहाँ गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। फिर आता है एक मैदान जिसका नाम है क्वांटो का मैदान, काफ़ी फेमस है कृषि के लिए, जापान में स्थित है। फिर जापान का मानचेस्टर किसको कहते हैं? ओसाका को। जापान का डेट्रॉइट या फिर ब्रेडफोर्ड किसे कहा जाता है जापान का? तो नागोया को कहते हैं जापान का डेट्रॉइट। अगला यहाँ पर बंगका, बंगका और बिलिटन, ये दोनों टिन क्षेत्र हैं। पूछा जा सकता है कि इन दोनों क्षेत्र किस चीज़ से संबंधित हैं, तो टिन से संबंधित है बंगका और बिलिटन, और दोनों कहाँ है? बंगका और बिलिटन इंडोनेशिया में। फिर आता है गोपैक टिन की खान, ये गोपैक टिन की खान जो है पैराक शहर में, गोपैक टिन की खान बहुत बड़ी टिन की खान है। और इसके अलावा किंटा टिन खान ये पूछी जा चुकी है, इपोह में स्थित है, इपोह शहर मलेशिया में है। तो किंटा टिन खान और गोपैक टिन खान दोनों किस देश से संबंधित हैं? तो मलेशिया से। गोपैक और किंटा कहाँ से संबंधित है? मलेशिया से। बंगका और बिलिटन इंडोनेशिया से। नेक्स्ट, काली मिर्च के लिए जो प्रसिद्ध एक दो शहर हैं, सराबक और जालौर। सराबक और जालौर कहाँ पर स्थित हैं? ये मलेशिया के शहर हैं। सराबक और जालोर जो है काली मिर्च के लिए विश्व प्रसिद्ध है। फिर बेका घाटी सेब के लिए प्रसिद्ध है, बेगा बेका घाटी ये भी एशिया के अंतर्गत आती है, लेबनान में। और लेबनान जो है भूमध्य सागर से सीमा साझा करता है, छोटा सा देश है, आपने देखा होगा, इधर भूमध्य सागर हो गया, टर्की से लेकर कई सारे देश थे। तो ये लेबनान जो है ये बेका घाटी है यहाँ पर, जो कि सेब उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है।
फिर रब अल खाली और अल नफूद, ये दोनों मरुस्थल कहाँ पर हैं? तो सऊदी अरब के मरुस्थल हैं मरुस्थल हैं रब अल खाली और अल नफूद। बरघन पहाड़ी कहाँ पर है? तो ये कुवैत में स्थित है। कुछ ऐसे फेमस चीज़ें होती हैं जो अक्सर पूछी जा सकती हैं। बरघन पहाड़ी कहाँ पर है? कुवैत में। कनात सिंचाई ये कहाँ पे की जाती है? कनात सिंचाई किस मतलब किस एरिया में? तो मध्य पूर्वी देश में की जाती है, मुख्यतः ये ईरान में की जाती है। ईरान में कनात सिंचाई की जाती है। फिर हैफा बंदरगाह कहाँ पर है? ये बहुत प्रसिद्ध है हैफा बंदरगाह, ये सऊदी अरब में है। बरगन और मगवा तेल क्षेत्र कहाँ पर है? कुवैत में। बरगन और मगवा तेल क्षेत्र कहाँ पर है? ये कुवैत में स्थित है। फिर लिवांट तट काफ़ी फेमस है। लिवांट तट कहाँ पर है? लेबनान का तट है। छोटा सा लेबनान है, उसमें तट भी है इसका भूमध्य सागर के साथ। तो लिवांट तट कहाँ पर है? लेबनान में। फिर आता है सफ़ेद हाथियों का शहर, थाईलैंड को कहते हैं। न्यू गिनी पर कौन से दो देश हैं? न्यू गिनी एक द्वीप है बड़ा सा, और इस पर कौन कौन से देश हैं? तो इस पर इंडोनेशिया भी आ जाता है और पपुआ न्यू गिनी भी आ जाता है। पपुआ न्यू गिनी अलग देश है, इंडोनेशिया अलग देश है। फिर इंडोनेशिया जो है काफ़ी चारों तरफ फैला हुआ, बोर्नो बोर्नियो द्वीप पर भी है ये। आगे बात करेंगे बुशेर की, तो बुशेर जो है ये ईरान का पहला परमाणु संयंत्र है। परमाणु संयंत्र जो है ये बुशेर ये कहाँ का है? ईरान का। फिर आता है ईरान के कुछ तेल क्षेत्र हैं, पूछा जा सकता है निम्न में से कौन सा ईरान से संबंधित है। तो कमरन शाह है, नफ्त शाहिद शाफिद है, लाली है, हफ्त केल है और गच्छ शारन है। कमरन शाह, नफ्त शाफिद, लाली, हफ्त गेफ, हफ्त केल, उसके बाद फिर गफ गच्छ सारन। दस्ते लूट मरुस्थल कहाँ पर है? ईरान में। दस्ते लूट ईरान में। अल नफत कहाँ पर है? सऊदी अरब में भी हमने देखा था। फिर आता है नानशान पर्वत और कराशान पर्वत। नानशान और कराशान कहाँ पे हैं? तो ये चीन में स्थित है और इन दोनों के बीच में जो है एक मैदान है जो कि चीन का ही मैदान है, सैदाम मैदान। तो सैदान मैदान जो है चीन में है और ये नानशान पर्वत और करासान पर्वत के बीच में है। तीनों जगह कहाँ की हो गई? चीन की। फिर आता है कुनलुन पर्वत और श्यान श्यान पर्वत के बीच में कौन सा बेसिन स्थित है? तो तारिम बेसिन। तारिम का मैदान कहाँ पर स्थित है? कुनलुन पर्वत और श्यान पर्वत के बीच में, जो कि चाइना का बेसिन है, तारिम बेसिन। फिर श्यान के उत्तर में जो श्यान पर्वत है उसके उत्तर में मंगोलिया और रूस की सीमा पर एक बेसिन स्थित है, जो भी हमने देखा था, जुंगेरिया बेसिन। जुंगेरिया बेसिन कहाँ है? मंगोलिया और रूस की सीमा पर है, श्यान के उत्तर में है ये। फिर आता है गोल्डन ट्रायंगल के अंतर्गत कौन आ, क्या आता है? जो अफीम उत्पादक कुछ देश हैं, तो ये तीन देश हैं जो कि गोल्डन ट्रायंगल में आते हैं। गोल्डन ट्रायंगल का संबंध किससे है? अफीम उत्पादन से ये भी आता है। ये तीन देश कौन से हैं? म्यांमार है, लाओस है और थाईलैंड। गोल्डन ट्रायंगल में आने वाले तीन देश म्यांमार, लाओस और थाईलैंड। म्यांमार, थाईलैंड और लाओस। तो ये हो गया पूरा एशिया। बाकी चीज़ें जो है, अगर ज्वालामुखी की बात करें तो ज्वालामुखी हमने अलग से चैप्टर में भी कर लिया और फिर से दोबारा किसी वीडियो में कर लेंगे, विश्व के सभी ज्वालामुखी एक साथ में। तो ये सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। वीडियो पसंद आया हो, यूज़फुल लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
तो सबसे पहले अफ्रीका की अगर बात करें तो ये अफ्रीका जो है सेकंड लार्जेस्ट महाद्वीप है। इससे पहले हमने देखा था कि एशिया सबसे बड़ा था और ये सेकंड लार्जेस्ट है। एशिया जो था वो लगभग थर्टी परसेंट था विश्व के कंप्लीट भूभाग का, और अफ्रीका जो है ये ट्वेंटी पॉइंट टू परसेंट है, ट्वेंटी पॉइंट टू परसेंट है विश्व के भूभाग का। और यहाँ पे जो ये वाला मैप है इसमें दिया हुआ है कि किस तरह से हमने रीजन को डिवाइड किया है अलग-अलग कलर में, और ये सिर्फ पढ़ने की सहूलियत के लिए इसी तरह से हम लोग को भी पढ़ना है। सबसे ज़्यादा देश किस महाद्वीप में, तो इसी अफ्रीका महाद्वीप में सबसे ज़्यादा देश है, 54 कंट्रीज़ हैं इसमें। अब बात करें, ये एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जिससे चार जो प्रमुख रेखाएं होती हैं। पहली तो हो गई इसमें विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा यानी फिर कर्क रेखा, मकर रेखा और ग्रीनविच रेखा। ग्रीनविच वही देशांतर जीरो डिग्री जो देशांतर रेखा होती है उसे ग्रीनविच रेखा कहते हैं, और विषुवत रेखा जो, जो जीरो डिग्री जो अक्षांश रेखा होती है उसे विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा कहते हैं। अब पूछा जाता है कि दोनों कहाँ पे मिलती हैं, तो यहाँ से ग्रीनविच रेखा जो लंदन से आती हुई यहाँ पे गिनी की खाड़ी, यहाँ पर जीरो डिग्री इक्वेटर और जीरो डिग्री जो अक्षांश है वो मिलता है, मतलब भूमध्य रेखा और देशांतर रेखा यहाँ पर मिलती है ग्रीनविच रेखा। ग्रीनविच को हम अलग से कवर कर लेंगे, कौन-कौन से देशों को कवर करती है, यूरोप के कंट्रीज़ को कवर करती है और अफ्रीका को, उसके बाद दक्षिणी ध्रुव में चली जाती है। तो यहीं पर दोनों मिलती हैं, इसको ग्रीनविच रेखा कहते हैं, इसको भूमध्य रेखा कहते हैं। गिनी की खाड़ी में दोनों मिलेंगी। और ये अफ्रीका जो है एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जो कि चारों गोलार्धों में स्थित है। अभी हमने देख लिया ये जीरो डिग्री इधर और ये जीरो डिग्री देशांतर, तो इधर भी फैला हुआ है, इधर भी, इधर भी, इधर भी, तो चारों यहाँ पे गोलार्धों में ये फैला हुआ है, एकमात्र ऐसा महाद्वीप है। अब थोड़ा आसपास की सीमाएं देख लेते हैं, उसके बाद फिर जो पार्ट वाइज सभी चीज़ें कवर करनी है उसको देखेंगे। तो ये अफ्रीका और यूरोप के बीच में क्या है, तो भूमध्य सागर हमने पहले ही देख लिया था, ये मेडिटेरेनियन सी है, भूमध्य सागर है उत्तर में इसके, और उसके बगल इधर यूरोप आ जाता है पूरा। फिर अफ्रीका और एशिया के बीच में क्या है, तो इधर लाल सागर है, रेड सी है, और इधर स्वेज नहर है जो कि एशिया को अफ्रीका से अलग करने का काम करते हैं दोनों। फिर दक्षिण पश्चिम भाग में अटलांटिक महासागर है, इधर अटलांटिक महासागर हो गया, इसको अंध महासागर भी कहा जाता है। और पूरब में क्या है, तो पूरब में है इंडियन ओशन यानी हिंद महासागर। तो चारों दिशाएं हो गई। ऊपर जो है उत्तर साइड में मध्य, भूमध्य सागर है, फिर इधर साइड में लाल सागर है, इधर है इंडियन ओशन, फिर इधर है साउथ अटलांटिक ओशन। आगे बात करेंगे यहाँ पर पांच पार्ट में इसको किस तरह से डिवाइड किया गया है। देखिए तो ये वाला पी वन हो गया पहला वाला पार्ट, इसको हम पढ़ने के लिए सिर्फ डिवाइड कर रहे हैं पी वन। उसके बाद फिर ये वाला पार्ट जो हो गया इधर का, जिसको हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहा जाता है, इसको कहते हैं पी, यहाँ पे हम बांट लेते हैं पी टू में इसको, और उसके बाद पार्ट थ्री इधर हो गया, पार्ट फोर ये है और पार्ट फाइव, पांच पार्ट में इसको डिवाइड करेंगे। और पहला पार्ट यहाँ से चलिए शुरू करते हैं। अब इसको पश्चिम से पूर्व पढ़ना जिस तरह से पूछा जा सकता है एग्जाम में, पश्चिम से पूर्व पहले पार्ट को देखेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर वेस्टर्न सहारा आएगा, जिसकी राजधानी है लायूने। सबकी राजधानी यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं है, पहले वाले पार्ट की देख लीजिए, जो जो इंपॉर्टेंट है मैंने हाईलाइट कर दिया है। वेस्टर्न सहारा की राजधानी है लायूने। और वेस्टर्न सहारा है कहाँ, तो यहाँ मैप में देखते हैं, ये वाला पार्ट है वेस्टर्न सहारा, इधर वाला पार्ट जो है ये वेस्टर्न सहारा हो गया, और इसके बगल में ही है मोरक्को, ये वाला पार्ट हो गया मोरक्को, वेस्टर्न सहारा और मोरक्को।
अब यहाँ पे ये देख लेते हैं कि मोरक्को जो है किस, यहाँ पे एक जलसंधि आती है, तो किस जलसंधि से ये यूरोप से अलग होता है। यहाँ पर भूमध्य सागर में एक जलसंधि है जिसका नाम है जिब्राल्टर जलसंधि। जिब्राल्टर जलसंधि जो है ये स्पेन को, यूरोप के स्पेन को अफ्रीका के मोरक्को से अलग करने का काम करती है, जिब्राल्टर जलसंधि। आगे यहाँ पर बात करेंगे, नेक्स्ट है यहाँ पे मोरक्को की राजधानी क्या है, तो मोरक्को की राजधानी है रबात। वेस्टर्न सहारा की राजधानी थी लायूने और मोरक्को की राजधानी है रबात। फिर अगला जो देश आता है वो है अल्जीरिया, जो कि अफ्रीका का सबसे बड़ा देश है और इसकी राजधानी क्या है, तो राजधानी है अल्जीयर्स। राजधानी इसकी है अल्जीयर्स। मैप में कहा है अल्जीरिया, तो ये वाला पार्ट है अल्जीरिया, सबसे बड़ा है ये, अफ्रीका का सबसे बड़ा देश अल्जीरिया। उसके बाद आता है अल्जीरिया की राजधानी हो गई अल्जीयर्स। फिर आता है ट्यूनीशिया, यहाँ पर छोटा सा कंट्री है ट्यूनीशिया, ये हो गया ट्यूनीशिया मैप में देखिए। और ट्यूनीशिया की राजधानी है ट्यूनिस। अल्जीरिया और लीबिया के बीच में स्थित है ये, पूछा जा सकता है क्योंकि ये छोटा सा कंट्री है, भूमध्य सागर से सीमा साझा करता है और ये जो है अल्जीरिया और लीबिया के बीच में स्थित है। फिर आता है यहाँ पर लीबिया, लीबिया की राजधानी त्रिपोली। ये राजधानी इंपॉर्टेंट है, ये जो अल्जीरिया लीबिया बड़े वाले जो कंट्रीज़ हैं इसकी राजधानी इंपॉर्टेंट है। लीबिया की राजधानी यहाँ हो गई त्रिपोली। फिर आता है मिस्र यानी इजिप्ट, इजिप्ट की राजधानी है काहिरा और इसका एक प्रायद्वीप है जिसका नाम है सिनाई प्रायद्वीप। सिनाई प्रायद्वीप जो है सुएज नहर जो स्थित है, सुएज नहर के इस साइड है, दूसरे साइड है, पूरब साइड। तो सिनाई प्रायद्वीप पूछा जाता है मिस्र का कौन सा हिस्सा जो है हमारे एशिया की तरफ आ जाता है, तो वो है सिनाई प्रायद्वीप जो कि मिस्र का हिस्सा है और सुएज नहर के पूर्व में स्थित है। फिर अगला जो यहाँ पे आता है कंट्री वो है नॉर्थ, नॉर्थ सूडान। नॉर्थ सूडान ये वाला है, पहले ही पार्ट में है अभी हम, ये पूरा रेखा मैंने बना दी है, पहले पार्ट की रेखा है ये। और इसमें जो यहाँ पे नॉर्थ सूडान आता है इसकी राजधानी है खार्तूम। खार्तूम जो है ये ब्लू नाइल और वाइट नाइल जो है उनके मिलने का स्थान है। खार्तूम में ब्लू नाइल और वाइट नाइल आकर मिलती हैं और उसके बाद नील नदी बन जाती है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे साउथ सूडान की, जिसकी राजधानी है जूबा। यहाँ पे सूडान की राजधानी इंपॉर्टेंट है, नॉर्थ सूडान की है खार्तूम, साउथ सूडान की है जूबा। ये हो गया साउथ सूडान। फिर से एक बार देख लेते हैं ये वाला पार्ट। सबसे पहले हमने शुरू किया था वेस्टर्न सहारा से, ये हो गया वेस्टर्न सहारा, इधर हो गया मोरक्को, फिर अल्जीरिया हो गया, इधर छोटा सा है ट्यूनीशिया, फिर लीबिया, इजिप्ट, सूडान, ये उत्तरी सूडान हो गया, ये दक्षिणी सूडान। उत्तरी सूडान को केवल सूडान कहा जाता है और दक्षिणी सूडान को साउथ सूडान कहते हैं। तो ये हो गया पार्ट वन। अगला चलते हैं पार्ट टू पे। पहले जो मैप है वो क्लियर हो जाता है तो बाकी चीज़ें आसान हो जाती हैं, जैसे झीलें, नदियाँ और जो भी चीज़ें हैं, पहाड़ वगैरह, वो सब बाद में देख लेंगे। और कहाँ से कर्क रेखा, मकर रेखा भी जाती है, ये भी लास्ट में मैप के द्वारा हम पढ़ लेंगे। पार्ट टू में देखिए, पार्ट टू ये वाला वाला पार्ट है जो मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया, ये वाला पार्ट, ये है पार्ट टू। और इसमें जो पहला कंट्री हम देखेंगे ये इसी में आ जाएगा, हॉर्न ऑफ अफ्रीका। पहला जो इसमें कंट्री है वो है एरिट्रिया। पहला कंट्री है एरिट्रिया।
इसकी राजधानी इंपॉर्टेंट है, एरिट्रिया की राजधानी अस्मारा। एरिट्रिया की राजधानी क्या है? तो अस्मारा है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं, अगला जो यहाँ पे कंट्री है वो है जिबूती। ये हो गया छोटा सा एरिट्रिया और यहाँ पर है एकदम छोटा सा ये वाला पार्ट है जिबूती। जिबूती की राजधानी जिबूती है, ये भी दोनों यहाँ पे हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आएंगे। फिर आता है सोमालिया। अभी हम केवल वही कंट्री देख रहे हैं जो यहाँ पे समुद्र से सीमा साझा कर रहे हैं। तो पहला तो हो गया एरिट्रिया, फिर हो गया जिबूती, फिर आता है यहाँ पर सोमालिया। सोमालिया की राजधानी है मोगादिशु। सोमालिया की राजधानी क्या है? मोगादिशु। फिर आता है यहाँ पर केन्या। केन्या की राजधानी क्या है? नैरोबी। केन्या की राजधानी क्या है? ये है केन्या। और केन्या की राजधानी क्या है? नैरोबी। इंडियन ओशन से यहाँ पर सीमा साझा कर रहा है केन्या। और अभी हमने देखा था यहाँ पर एरिट्रिया जो था, एरिट्रिया किससे साझा कर रहा था? लाल सागर से। जिबूती भी लाल सागर से, सोमालिया लाल सागर से भी और इंडियन ओशन से भी। फिर आता है इथोपिया। इथोपिया बीच में है, लैंड लॉक्ड कंट्री है इथोपिया। हॉर्न ऑफ अफ्रीका का कौन सा ऐसा कंट्री है जो लैंड लॉक्ड है? तो इथोपिया है। इसकी राजधानी क्या है? तो अदीस अबाबा है। फिर आता है तंजानिया, जो कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका में नहीं आता है। तंजानिया जो है इसकी राजधानी क्या है? डोडोमा। ये हो गया तंजानिया, ये हो गया तंजानिया, इसकी राजधानी क्या है? डोडोमा। और पूरे अफ्रीका की जो सबसे ऊंची चोटी है जिसका नाम है किलिमंजारो, वो इसी तंजानिया में स्थित है। अभी आगे हम देखेंगे। और यहाँ पे कुछ चीज़ें और जो मैंने ये कंट्रीज़ बताई, इसमें हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कौन कौन सा आता है? तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका में एरिट्रिया आता है, जिबूती आता है, सोमालिया आता है, केन्या आता है और इथोपिया आता है। कहीं कहीं पे इनमें से एक आध कंट्री को नहीं दिया रहता है, कभी कभी दिया रहता है कि सिर्फ एरिट्रिया, जिबूती और सोमालिया, बाकी कंट्रीज़ को नहीं लिखा रहता है। और कभी कभी केन्या को छोड़ दिया जाता है। तो इस तरह की चीज़ें जो है अलग अलग दिखती हैं, लेकिन हॉर्न ऑफ अफ्रीका पूरा ये हॉर्न जैसे निकला है ना सींग, ये पूरा जो है हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आ जाता है। Eritrea, Djibouti, Somalia, Kenya, Ethiopia और तंजा-, तंजानिया इसमें नहीं आएगा। तो यहाँ पे मैंने हॉर्न ऑफ अफ्रीका का यहाँ तक लिख दिया है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं, अगला जो पार्ट है तीसरा, वो है पश्चिम से पूर्व देखेंगे बड़े बड़े कंट्रीज। पहले ये जो पार्ट है ये वाला है तीसरा वाला पार्ट। इसमें जो है पश्चिम से पूर्व पहले बड़े देश, ये वाला पश्चिम में मैरितोनिया, ये कंट्री हो गई मैरितोनिया, जिसकी राजधानी है नुआकचॉट, इसे राजधानी इंपॉर्टेंट नहीं है। तो उसके बाद आता है माली, ये हो गया माली, अगला वाला सेकंड माली हो गया, जिसकी राजधानी, इसकी राजधानी इंपॉर्टेंट है बमाको। यहाँ पे माली और नाइजर दोनों लैंड लॉक्ड हैं, याद रखिएगा। माली जो है इसकी राजधानी बमाको और नाइजर की राजधानी है ने-, नेक्स्ट वाला तीसरा वाला, नाइजर की राजधानी है निमाई। माली की राजधानी बमाको, नाइजर की राजधानी निमाई, और ये दोनों जो है लैंड लॉक्ड कंट्रीज़ हैं। अब तो ये ऊपर वाला हो गया तीसरे पार्ट में, अब नीचे वाला पार्ट देख लेते हैं, पुनः नीचे वाले पश्चिम से पूर्व, फिर यहाँ से यहाँ तक चलते हैं। ये छोटे-छोटे जो कंट्री हैं इनसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, मुझे ऐसा लगता है कि कभी भी इससे पूछे जा सकते हैं। ये जो इसको अरेंज करने को आ जाता है कि आ सकता है कि पश्चिम से पूर्व या पूर्व से पश्चिम, क्योंकि छोटे कंट्रीज़ को इस तरह से ज़्यादा पूछ लेते हैं। आगे यहाँ पे देखते हैं कौन कौन सा है इसमें छोटे वाले में पश्चिम से पूर्व। पहला आता है सेनेगल, यहाँ पे सेनेगल आएगा सबसे पहले, मैप में देखते हैं, ये आ गया सेनेगल।
सेनेगल की राजधानी क्या है? तो डकार। सेनेगल की राजधानी क्या है? डकार। फिर आता है गैम्बिया। फिर यहाँ पे छोटा सा कंट्री आएगा गैम्बिया। गैम्बिया की राजधानी क्या है? तो गैम्बिया की राजधानी है बांगुल, बांजुल। गैम्बिया की यहाँ पे कैपिटल क्या है? बांजुल, ये लिखी हुई है बांजुल। फिर आता है गिनी बिसाऊ। गिनी बिसाऊ कहाँ पर है? तो गिनी बिसाऊ ये है छोटा सा गिनी बिसाऊ। गिनी बिसाऊ की कैपिटल क्या है? बिसाऊ। गिनी बिसाऊ की कैपिटल है बिसाऊ। फिर आता है गिनी, पहले गिनी बिसाऊ आएगा फिर गिनी आएगा, और गिनी की कैपिटल क्या है? कोनाक्री। कोनाक्री है गिनी की कैपिटल। यहाँ पे कोनाक्री जो है ये गिनी की कैपिटल है। अगला जो यहाँ पे कंट्री आएगा सियरा लियोन। नेक्स्ट यहाँ पे जो आएगा सियरा लियोन, ये है सियरा लियोन जिसकी राजधानी है फ्री टाउन। और सियरा लियोन की राजधानी बहुत एग्जाम में पूछी जाती है, मैचिंग में वगैरह, और या फिर गलत दे दिया रहता है निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, इस तरह से। फिर आती है लाइबेरिया कंट्री। लाइबेरिया की राजधानी है मोनरोवी। लाइबेरिया की राजधानी मोनरोवी है। फिर आता है यहाँ पर आइवरी कोस्ट, ये आइवरी कोस्ट वाला है जिसे लिखते हैं कोट द आइवरी, ऐसे लिखा जाता है। लाइबेरिया के बगल में आता है और इसकी राजधानी क्या है? तो राजधानी यमोत सोक्रो। इसकी राजधानी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, यमोत सोक्रो जो भी राजधानी है इसका नाम जो है ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे अगला जो कंट्री है वो है घाना। अगला जो कंट्री है वो है घाना, ये है घाना। और घाना की कैपिटल क्या है? तो घाना की कैपिटल है अकरा। ये इंपॉर्टेंट है कैपिटल, घाना की कैपिटल क्या है? अकरा। फिर आता है टोगो जिसकी राजधानी है लोम। टोगो आता है, टोगो की राजधानी है लोम। फिर आता है बेनिन, बेनिन की राजधानी है पोर्टो नोवो। बेनिन की राजधानी है पोर्टो नोवो। फिर आता है नाइजीरिया। नाइजीरिया की राजधानी क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, नाइजीरिया की राजधानी है अबू। फिर से एक बार देख लेते हैं, नाइजीरिया जो भी हमने देखा था ये सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है, अफ्रीका का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश जो है वो है नाइजीरिया। आगे यहाँ पे बात करेंगे, फिर से देख लीजिए यहाँ पे सेनेगल आता है, सेनेगल के बाद क्या आएगा, द गैम्बिया आता है, गैम्बिया कंट्री आता है। फिर यहाँ पर गिनी बिसाऊ आता है, फिर गिनी आता है, फिर सियरा लियोन आएगा, फिर लाइबेरिया, फिर को, कोस्टारिका, कोस्टारिका नहीं आइवरी कोस्ट, ये आइवरी कोस्ट कंट्री है, कोस्टारिका यहाँ नहीं है, अभी आगे किसी और महाद्वीप में अभी हम देखेंगे। घाना की बात करें तो ये है घाना, उसके बाद टोगो है, फिर बेनिन है, फिर आता है नाइजीरिया। अब इन सबके बीच में, नीचे वालों के बीच में ये सभी कोस्ट लाइन पे हैं, सभी कोस्ट लाइन पे हैं जो कि साउथ अटलांटिक से सीमा साझा कर रहे हैं। और इसमें जो एक फंसा हुआ कंट्री है वो है बुर्किना फासो। बुर्किना फासो इन सबके बीच में फंस गया है, तो ये जो है लैंड लॉक्ड कंट्री है। तो कौन कौन सा इस पार्ट में लैंड लॉक्ड हो गया, एक माली हो गया, एक नाइजर हो गया, एक बुर्किना फासो हो गया। आगे देख फिर से यहाँ पर सेनेगल की राजधानी बका यहाँ पर डकार है। इसके अलावा गैम्बिया की राजधानी है बांजुल, गैम्बिया की राजधानी बांजुल है। गिनी बिसाऊ की बिसाऊ का, गिनी की कोनाक्री है।
सियरा लियोन की फ्री टाउन है, इंपॉर्टेंट है। लाइबेरिया की मोनरोबिया है, कोस्ट कोस्ट द आइवरी या फिर आइवरी कोस्ट की क्या है, यामोसोक्रो। फिर घाना की अकरा है, इंपॉर्टेंट है घाना की अकरा। टोगो की लोम है, बेनिन की पोर्टोनोवो है, बेनिन की पोर्टोनोवो है। नाइजीरिया की अबूजा है, बुर्किना फासो की ओगाडोगू है। ओगाडोगू किसकी राजधानी है? बुर्किना फासो की। और ये इन सब के बीच में फंसा हुआ है, मतलब अभी अभी हमने जो देखा फंसा हुआ कंट्री है, और ये इन सब के बीच में फंसा हुआ है बुर्किना फासो। नेक्स्ट यहाँ पे अगला जो है, अगला पार्ट जो है वो है चौथा पार्ट, फोर्थ, और ये जो है मैंने दिखा दिया इसे रेड कलर से। तो इसमें सबसे पहले कोस्ट लाइन वाली देख लेते हैं। कोस्ट लाइन वाले जो जो है उत्तर से दक्षिण, यहाँ पे जो कोस्ट लाइन से सीमा साझा कर रहे हैं, पहला आएगा कैमरून, पहला आता है कैमरून जिसकी राजधानी याओंदे। अगर बात की जाए अफ्रीका में सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ पर होती है तो यही यही कैमरून में होती है सर्वाधिक वर्षा, ये है कैमरून। आगे यहाँ पे देख लेते हैं, फिर से यहाँ पे मैप के माध्यम से ही पूरा देख लेंगे। यहाँ हो गया ये कैमरून हो गया, फिर आता है यहाँ पर ये वाला जो है, ये वाला ये वाला कंट्री कौन सा है, तो ये है इक्वेटोरियल गिनी, इक्वेटोरियल गिनी। और यहीं पर जो है जो अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा मिलती है आपस में आके। फिर आता है इधर गैबोन, ये है गैबोन। फिर आता है यहाँ पर Republic of Congo, Republic of Congo और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो जो है ये भी सीमा साझा कर रहा है समुद्र से, तो ये भी यहाँ पे समुद्र से सीझा, सा, सीमा साझा करने वाला ही देश है। कैमरून हो गया, फिर से देख लेते हैं यहाँ पर कैमरून हो गया जिसकी राजधानी याउंदे, जहाँ पर सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। फिर इक्वेटोरियल गिनी जिसकी राजधानी है मलाबो, गैबोन जिसकी राजधानी है लिब्रेविले, फिर रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो जिसकी राजधानी ब्राज़ाविले, ये इंपॉर्टेंट है ये वाली राजधानी ब्राज़ाविले। फिर आगे है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो जिसकी राजधानी किंशासा। तो यहाँ पर दोनों यहाँ पे कॉन्गो वाली राजधानियाँ इंपॉर्टेंट है। रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की राजधानी ब्राज़ाविले और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की राजधानी किंशासा। अब ये तो हो गए फोर्थ पार्ट में जो कि कोस्ट लाइन से सीमा साझा कर रहे थे। अब यहाँ पे चार देश ऐसे हैं जो स्थल रुद्ध हैं। इसी वाले पार्ट में चार देश ऐसे हैं जो कि स्थल रुद्ध हैं। कौन कौन से? पहले तो हो गया ये चाड, पहला हो गया चाड, दूसरा यहाँ पर हो गया Central African Republic, Central African Republic. Central African Republic के बाद में कौन सा है यहाँ पर? यहाँ पे दो छोटे छोटे कंट्री हैं, कौन कौन से हैं? पहला तो हो गया युगांडा, पहला तो हो गया युगांडा, उसके बाद यहाँ पर बुरुंडी, बुरुंडी और रवांडा भी आ जाता है इसी में। इसी में छोटे छोटे दो हैं, युगांडा हो गया, बुरुंडी हो गया और रवांडा हो गया। तो यहाँ फिर से देख लीजिए, चाड, चाड की जिसकी राजधानी है नटजामेना, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। युगांडा की राजधानी कंपाला इंपॉर्टेंट है। रवांडा की किगाली है, फिर बुरुंडी की गितेगा है। पहले रवांडा आएगा फिर बुरुंडी आएगा, याद रखिएगा। ऊपर पहले उत्तर में है रवांडा, फिर है बुरुंडी। तो ये दोनों की राजधानी अभी इंपॉर्टेंट है, गितेगा इसकी राजधानी है बुरुंडी की। नेक्स्ट बात करें, अगला जो इसका पार्ट है, अगला पार्ट है इसका फिफ्थ, और ये जो है सबसे साउथ वाला पार्ट है, फिफ्थ पार्ट। इसमें देखते हैं कोस्ट लाइन से सीमा साझा करने वाले देश कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे अंगोला आएगा, अंगोला की राजधानी है लुआंडा। फिर आता है नामीबिया, नामीबिया है ये, जिसकी राजधानी है विंडहॉक, इसकी राजधानी है इंपॉर्टेंट है, अंगोला के लुआंडा, नामीबिया के विंडहॉक। फिर आएगा साउथ अफ्रीका, सबसे नीचे वाला साउथ वाला, साउथ अफ्रीका जिसकी तीन तीन राजधानियाँ हैं, कौन कौन सी? तो यहाँ पर प्रिटोरिया है जो कि कार्यपालिक, कार्यपालिका है जहाँ पर। फिर आती है ब्लोमफोंटेन जिसकी जो कि न्यायिक राजधानी है, केप टाउन, केप टाउन जो कि विधायी राजधानी है। तो प्रिटोरिया, ब्लोमफोंटेन और केप टाउन तीनों साउथ अफ्रीका की राजधानियाँ हैं। फिर आता है यहाँ पर मोजाम्बिक देश, ये वाला हो गया मोजाम्बिक, जिसकी राजधानी है मापुतो। अब इसी में लैंड लॉक्ड कंट्रीज देख लेते हैं कौन कौन सी है। तो लैंड लॉक्ड यहाँ पर जाम्बिया है, जाम्बिया है, जाम्बिया कहाँ पर है? ये वाला जाम्बिया है, जाम्बिया की राजधानी लुसाका है, राजधानी इसकी इंपॉर्टेंट है। फिर जिम्बाब्वे है, जिम्बाब्वे की राजधानी हरारे, सबसे ज़्यादा साक्षरता जिम्बाब्वे में है अफ्रीका की बात करें तो। यह आ गया जिम्बाब्वे जिसकी राजधानी हो गई हरारे। फिर आता है मलावी, मलावी, मलावी कंट्री यहीं पे छोटा सा है मलावी। मलावी की राजधानी, राजधानी है लिलोंगवे। फिर आता है बोत्सवाना बीच में सबसे, और बोत्सवाना जो है इसकी राजधानी है गैब्रोन। लेसोथो और यहाँ पे एस्वातिनी दोनों साउथ अफ्रीका के बीच में आते हैं, मतलब दोनों चारों तरफ से जो है साउथ अफ्रीका से घिरे हुए हैं, उसके अंदर ही आते हैं। तो लेसोथो और एस्वातिनी, एस्वातिनी की पुराना नाम है स्वाजीलैंड, इसकी राजधानी क्या है तो मबाबने। तो लेसोथो एस्वातिनी पूछा जाता है कि निम्न में से कौन से दक्षिण अफ्रीका से घिरे हुए, दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत कौन से देश हैं, तो लेसोथो और एस्वातिनी। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे अफ्रीका से संबंधित कुछ द्वीप हैं, जैसे पूर्व में ये द्वीप बहुत पूछ लिए जाते हैं। पूर्व में कौन कौन सा द्वीप है तो सोकोत्रो है और सिचलिस है। सोकोत्रो है, सोकोत्रो किसके अंतर्गत आता है ये पूछा गया है कई बार कि यमन का द्वीप है ये। सोकोत्रो किसकी टेरिटरी है, यमन की, और ये अफ्रीका के पूर्व में स्थित है, ये छोटा छोटा। फिर आता है दक्षिण पूर्व में क्या क्या है, तो दक्षिण पूर्व में एक मेडागास्कर जो कि सबसे बड़ा द्वीप है यहाँ का, और पूरे हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप है मेडागास्कर। मेडागास्कर की राजधानी काफ़ी इंपॉर्टेंट है अंतानानारियो, अंतानानारियो जो किसकी राजधानी है, इसको जैसे भी प्रोनाउंस किया जाएगा अंतानानारियो, ये किसकी राजधानी है मेडागास्कर की। फिर आता है कोमोरोस, ये है मयोती इसकी राजधानी। फिर आता है मॉरिशस, मॉरिशस भी दक्षिण पूर्व में और सबसे ज़्यादा घनत्व वाला यहाँ पे सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व है पूरे अफ्रीका में, सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व मॉरिशस में है। राजधानी है पोर्ट लुइस, द्वीपीय देश है, यहाँ पे सब लोग घूमने वगैरह जाते हैं। रीयूनियन द्वीप, ये इसकी राजधानी है, इसकी अपनी एक शहर है, उसकी राजधानी है सेंट डेनिस। रीयूनियन द्वीप की राजधानी सेंट डेनिस। फिर आता है कोमोरोस, कोमोरोस की राजधानी मोरोरी। उसके बाद फिर सेसेल्स आता है, सेसेल्स की राजधानी विक्टोरिया। सेसेल्स काफ़ी पूछा जाता है, राजधानी विक्टोरिया। कोमोरोस की राजधानी मोरोनी है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये सभी जो है इधर साइड वाले द्वीप हो गए।
आगे बात करेंगे अगला जो है पश्चिम में कौन कौन से द्वीप हैं। पश्चिम में अभी हमने देखा था गिनी की खाड़ी में साओ टोमे और प्रिंसेप। साओ टोमे और प्रिंसेप की राजधानी क्या है? तो साओ टोमे। फिर एक केप वर्डे द्वीप है पश्चिम में ही, जिसकी राजधानी प्राइया। कनारी द्वीप समूह है, कनारी जलधारा भी कही जाती है, ठंडी जलधारा है कनारी जलधारा, जो जलधाराओं वाले सेक्शन में हम देखेंगे। यहाँ पे एक मेडीरा द्वीप है, मेडीरा जो है शराब यहाँ पे बनाई जाती है। इसके अलावा एक मैपल नाम का पौधा होता है यहाँ पर, जो कि रोने वाला पौधा कहा जाता है। तो पूछा जा सकता है मेडीरा कहाँ पर है, तो ये अटलांटिक महासागर में स्थित है, एक द्वीपीय देश है, अफ्रीका के अंतर्गत आता है। फिर एक अर्सोस द्वीप भी इधर ही है, अफ्रीका के पश्चिम में। आगे बात करेंगे कुछ झीलें। अब झीलों से, नदियों से, इनसे अफ्रीका महाद्वीप में ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। तो सबसे बड़ी जो झील है यहाँ की वो है विक्टोरिया झील, अफ्रीका की सबसे बड़ी झील। अगर विश्व की बात करी, करी जाए तो मीठे पानी की तीसरी सबसे बड़ी झील। और इससे किसे किसे ये सीमा साझा करती है? तो युगांडा, केन्या और तंजानिया से। युगांडा, केन्या और तंजानिया से सीमा साझा करती है। और यहीं से वाइट नील निकलती है, वाइट नाइल जो है रिवर, ये यहीं से निकलती है। और यहाँ से ब्लू नाइल नहीं निकलती, याद रखिएगा, ब्लू नाइल अभी आगे देखेंगे। और ये जो है भ्रंश घाटी में नहीं रहती, इतनी बड़ी झील है और अफ्रीका में बहुत बड़ी भ्रंश घाटी है, आपको पता ही होगा। ये पूर्व साइड में पूरी जो है भ्रंश घाटी और बहुत सारी झीलें इसमें हैं, लेकिन विक्टोरिया झील जो है ये भ्रंश घाटी के अंतर्गत नहीं आती है। फिर आता है टंगनिका झील। टंगनिका झील जो है विश्व की सबसे लंबी झील है, लंबाई में बहुत ज़्यादा है, अभी हम मैप में भी देखेंगे। और ये किससे किससे सीमा साझा करती है? तो कांगो से, तंजानिया से, जाम्बिया से और बुरुंडी से। कांगो, तंजानिया, जाम्बिया, बुरुंडी से सीमा साझा करती है टंगानिका लेक। फिर आती है लेक अल्बर्ट, जो कि युगांडा और कांगो की सीमा पर स्थित है, लेक अल्बर्ट। अगली यहाँ पर रुकुआ झील। रुकुआ झील कहाँ पर है? तो रुकुआ झील है तंजानिया में। रुकुआ झील कहाँ है? तंजानिया में। और इस झील के मुज नामवेले और कोमोलो क्षेत्र में क्या पाया जाता है? तो इस कोमोलो क्षेत्र में कोयला पाया जाता है। मुज नामविले कोमोलो क्षेत्र में क्या पाया जाता है? कोयला। और ये रुकुआ झील का ही क्षेत्र है। अब यहाँ पे पूछ लिया जाता है कि भ्रंश घाटी की झीलों को उत्तर से दक्षिण अरेंज करिए। तो रुडोल्फ झील हो गई जो कि केन्या में है, अल्बर्ट झील युगांडा केन्या में, फिर एडवर्ड झील जो कि युगांडा केन्या में, कीवू, टंगानिका, न्यासा, ये जो है टंगानिका, न्यासा, ये भी हम देखेंगे, सभी सभी झीलें यहाँ पर देखेंगे मैप से। लेक मावेरू है कांगो जाम्बिया, जो कि कांगो और जाम्बिया की सीमा पर है। लेक वंगेलू है जो कि जाम्बिया पर है। कुछ चीज़ें इसमें रटनी भी पड़ेंगी जो कि पूछी जाती है एग्जाम में। लेक चिलवा की बात करें तो तंजानिया, मोजाम्बिक और मलावी की सीमा पर है। लेक तुर्काना बहुत पूछी जाती है और लेक ताना। लेक तुर्काना कहाँ है? केन्या में। लेक ताना कहाँ है? इथोपिया में। लेक ताना से ही जो ब्लू नाइल है वो निकलती है, इथोपिया से लेक ताना से ब्लू नाइल निकलती है और विक्टोरिया झील से वाइट नाइल निकलती है। दोनों कहाँ मिलती है? तो खार्तूम शहर में मिलती है। उसके बाद उसका नाम नील नदी हो जाता है। आगे बात करेंगे वोल्टा झील कहाँ है? तो घाना में। वो घाना कहाँ पर है? तो घाना यहाँ पर है।
वोल्टा झील कहाँ से निकलती है? वोल्टा झील कहाँ पर स्थित है? घाना में। अब चाड झील, चाड झील बहुत बहुत पूछी जाती है किस किस कौन कौन से देश की सीमा पर है, तो चाड की सीमा पर है नाइजर, कैमरून और नाइजीरिया। नाइजीरिया भी इस पे आता है। चाड झील जो है चाड, नाइजर, कैमरून और नाइजीरिया से सीमा साझा करती है। अब आगे असाल झील जो कि जिबूती में है। असाल झील जो है ये सबसे न्यूनतम बिंदु है, अगर झीलों की बात की जाए यहाँ पे अफ्रीका का सबसे न्यूनतम बिंदु कौन सा है, तो असाल झील है जो कि जिबूती में स्थित है। जिबूती किस में आता है? हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आता है और ये भ्रंश घाटी की झील है असाल झील। अब यहाँ पे मैप से भी देख लेते हैं। सबसे पहले लेक तुर्काना आएगी, यह लेक तुर्काना, और इससे ऊपर ही यहाँ पे उत्तर में लेक ताना है जो कि इथोपिया में है। लेक तुर्काना कहाँ पे? केन्या में। फिर आती है यहाँ पर कोयोगी झील, कोयोगू झील आएगी, अल्बर्ट झील आती है, उत्तर से दक्षिण पूछ लिया जाता है इसलिए मैप देख रहे हैं। लेक विक्टोरिया जो कि सबसे बड़ी है, जो कि केन्या, तंजानिया, युगांडा की सीमा पर है। फिर कियोगा आती है यहाँ पर, क्यू आती है, फिर टंगानिका लेक आती है, फिर इधर मवेरू लेक है, लेक बेंगावेलू है, इधर मलावी लेक है जो कि मोजाम्बिक और यहाँ पे तंजानिया और मलावी की सीमा पर स्थित है। आगे बात करेंगे लेक करीबा आती है जो कि जाम्बिया और जिम्बाब्वे की सीमा पर स्थित है। आगे यहाँ पे नदियों की बात कर लेते हैं। अब झीलों को देख लिया हमने, झीलें जो है कुछ रटनी भी पड़ेंगी आपको, जितनी भी झीलें यहाँ पर देख लीजिए उसको रटना पड़ेगा। नदियों की बात करें तो सबसे लंबी नदी जो है वो है नील नदी, और वाइट नाइल और ब्लू नाइल से मिलकर बनती है ये। वाइट नाइल निकलती है विक्टोरिया झील से और ब्लू नाइल निकलती है ताना झील से। अब यहाँ पे जो वाइट नाइल है ये इस पर जो युगांडा की राजधानी कंपाला वो स्थित है। तो युगांडा की राजधानी कंपाला किस नदी पर स्थित है? तो वाइट नाइल पर स्थित है, पूछ लिया जाता है अक्सर। और ये जो है इसी पर वाइट नाइल पर एक बांध बना है जिसका नाम है ओवन बांध। ओवन बांध किस नदी पर है? तो वाइट नाइल भी दे दिया, अगर ब्लू नाइल भी दे दिया, नाइल भी दे दिया तो वाइट नाइल पर है। फिर ब्लू नाइल की बात करें तो ताना झील से निकलती है इथोपिया से, और दोनों कहाँ पे मिलती हैं? तो खार्तूम में मिलती है, उत्तरी सूडान में। सूडान में जाकर मिलती है खार्तूम में, और ये दोनों नदी, उसके बाद नील नदी इसका नाम पड़ जाता है, जाकर भूमध्य सागर में गिरती है। और ये जो है जो ब्लू नाइल है, ये वाली नदी, अभी हमने देखा था व्हाइट नाइल पर ओवन बांध है, लेकिन जो ये ब्लू नाइल है इस पर कौन सा बांध है? तो सोनार बांध है। ब्लू नाइल पर कौन सा बांध है? सोनार पर। और व्हाइट नाइल पर कौन सा बांध है? ओवन बांध। और ये सोनार बांध कहाँ पर है? तो सूडान में ही स्थित है। फिर आता है ये तीनों बांध इंपॉर्टेंट है। एक तो हो गया ओवन जो कि व्हाइट नाइल पर है, फिर हो गया सोनार जो कि ब्लू नाइल पर है, फिर जब ये नील नदी बन जाती है तो इस पर एक बांध है आसवान बांध जो कि मिस्र में स्थित है। आसवान बांध मिस्र में स्थित है। सोनार बांध और सोनार बांध सूडान में है और यहाँ पर ओवन बांध युगांडा में है। अब यहाँ पे देख लेते हैं इसके मुहाने पर, नील नदी के मुहाने पर एक शहर है, जब ये भूमध्य सागर में गिरती है तो इसका नाम है अलेक्जेंड्रिया शहर। अलेक्जेंड्रिया शहर कहाँ पर है? तो नील नदी के मुहाने पर है। अब ये जो नील नदी है ये डेल्टा का निर्माण करती है, बहुत बड़े डेल्टा का निर्माण करती है, विश्व के second largest, second largest delta का निर्माण करती है। नंबर वन पे हमारा सुंदरबन आता है। आगे बात करेंगे कांगो या जायरे नदी जो है, कांगो जायरे नदी किससे मिलकर बनी है? तो लुआ लाबा और लुआ पुला नदी से, लुआ लाबा और लुआ पुला नदी से मिलकर बनी है। अपोहन की दृष्टि से अगर देखा जाए तो अफ्रीका की सबसे लंबी, सबसे बड़ी नदी है। अपोहन मतलब जितना जल क्षेत्र, जितना आयतन लेकर ये चलती है, बहुत पानी लेकर चलती है और क्षेत्रफल मतलब अपोहन के क्षेत्र की दृष्टि से सबसे बड़ी है। फिर आती है सहायक नदियों की बात करें तो इसकी सहायक नदियाँ हैं कसाई और उबांगी। कसाई और उबांगी, ये नदी जो है कांगो नदी और कसाई नदी, उबांगी नदी, ये सभी कटंगा पठार से निकलती हैं। कटंगा पर्वत जो है वहाँ से निकलती हैं ये नदियाँ। इसकी सहायक नदियाँ भी और ये खुद भी। इसके अलावा ये जो कसाई नदी है हीरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। कसाई नदी जो कि कांगो की सहायक है, ये हीरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। और ये कांगो नदी जो है, ये ये वाली बात कर रहे हैं जो कांगो नदी, ये भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। एकमात्र ऐसी नदी है जो भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। इसके अलावा इंडिया में जो माही नदी है वो कर्क रेखा को दो बार काटती है। माही नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है, एकमात्र ऐसी नदी है। और ये जो कांगो नदी है ये भूमध्य रेखा को दो बार काटती है, एकमात्र ऐसी नदी है। और एक लिम्पोपो नदी, यही अफ्रीका में, हम साउथ अफ्रीका में भी देखेंगे लिम्पोपो नदी, जो कि मकर रेखा को दो बार काटती है। अब यहाँ पर कांगो नदी पर एक बांध स्थित है जिसका नाम है इंगा बांध। इंगा बांध किस पर स्थित है? कांगो नदी पर। और ये नदी डेल्टा नहीं बनाती है, कांगो नदी जो है डेल्टा नहीं बनाती है। नील नदी डेल्टा बनाती थी, लेकिन कांगो नदी जो है ये डेल्टा का निर्माण नहीं करती है। आगे बात करेंगे नेक्स्ट जो है वो है जाम्बेजी नदी। नेक्स्ट जो है वो है जाम्बेजी नदी। और ये जाम्बेजी नदी जो है कटंगा पठार से ही निकलती है। यहाँ पे साउथ में जितनी भी नदियाँ हैं अफ्रीका के, वो लगभग सभी कटंगा पठार से निकलती हैं। और जाकर कहाँ गिरती है? तो मोजाम्बिक चैनल में। मोजाम्बिक चैनल कहाँ है? ये साउथ अफ्रीका हो गया, इधर से निकलती है और इधर मोजाम्बिक चैनल में आके गिरती है। इधर मोजाम्बिक देश है, इधर मेडागास्कर द्वीप है, बीच में जो चैनल है, बीच में जो पानी है उसको क्या कहते हैं? मोजाम्बिक चैनल। तो वहाँ पे जाके गिरती है। और जाम्बेजी नदी पर एक बांध है जिसका नाम है करीबा बांध। बहुत पूछा जाता है मैचिंग में आसवान बांध, आसवान बांध और करीबा बांध। आसवान बांध किस पर है? तो नील नदी पर, और करीबा बांध जाम्बेजी नदी पर। और ये जो है जाम्बेजी नदी पर एक जलप्रपात है जिसका नाम है विक्टोरिया जलप्रपात। ये विश्व का सबसे चौड़ा जलप्रपात है। ऊंचाई की बात नहीं की जा रही, चौड़ाई की। तो विक्टोरिया जलप्रपात जाम्बेजी नदी पर है और विश्व का सबसे चौड़ा जलप्रपात है। अगली जो नदी है वो है ऑरेंज रिवर, और ये कहाँ पर है? ये ड्रेकेंसबर्ग पर्वत से निकलती है, जो कि साउथ अफ्रीका में ड्रेकेंसबर्ग। यहाँ से निकलेगी और कहाँ जाएगी? तो ये अटलांटिक महासागर में जाके गिरती है। ऑरेंज नदी अटलांटिक महासागर में गिरती है। अगला है यहाँ पर नाइजर नदी। नाइजर नदी जो है सियरा लियोन से गिनी से होते हुए, ये कौन सा एरिया है? अगर ऐसे अफ्रीका की बात करें तो ये कौन सा एरिया है? तो यहाँ से निकलेगी और सियरा लियोन से गिनी, माली वगैरह होते हुए, नाइजर होते हुए, नाइजीरिया होते हुए गिनी की खाड़ी में आके गिरती है। तो नाइजर नदी सियरा लियोन से निकलकर गिनी की खाड़ी में आकर गिरती है। और इस पर जो बांध बना है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन सा बांध है? कैंजी बांध। कैंजी बांध किस नदी पर है? तो नाइजर नदी पर। और इसके डेल्टा में एक, इसका जब जहाँ पे गिरती है वहाँ पे एक पोर्ट है जिसका नाम है पोर्ट हारकोर्ट। पोर्ट हारकोर्ट जो है पेट्रोलियम निर्यातक एक पोर्ट है, बहुत बड़ा पोर्ट है, जो कि कहाँ पर स्थित है? तो नाइजीरिया में ही स्थित है, नाइजीरिया में स्थित है।
नेक्स्ट बात करेंगे अगला जो यहाँ पे पर्वतों पठारों की बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो एटलस माउंटेन। एटलस माउंटेन कहाँ है? ये वाला एरिया है एटलस माउंटेन। एटलस माउंटेन कौन कौन से देश में आता है? तो मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया। मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया। माउंट किलीमंजारो कहाँ पर है? यहाँ पे मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया जो है इसको बर्बरी स्टेट कहा जाता है। आईएएस में एक क्वेश्चन पूछा गया था, बर्बरी स्टेट किसको कहते हैं? तो मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया को। और यहाँ पे जो एटलस माउंटेन है इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो टॉबकल, टॉबकल माउंट टॉबकल जो है ये सबसे ऊंची चोटी है एटलस की। फिर आता है माउंट किलीमंजारो जो कि तंजानिया में है, सबसे ऊंचाई पर स्थित है और इस, इतना ऊंचा है ये अफ्रीका में कि ये जो भूमध्य रेखा के आसपास ही स्थित है। यहाँ बहुत गर्मी पड़नी चाहिए, लेकिन किलीमंजारो के ऊपर जो है बर्फ़ पड़ती है। तो ये स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन बन जाता है, ऊंचाई के कारण जो है ये बर्फ़ पड़ती है। ये एक मृत ज्वालामुखी है जो कि अफ्रीका का सबसे ऊंचा पर्वत है, तंजानिया में स्थित है। अगला माउंटेन है माउंट एल्गन जो कि केन्या और युगांडा की सीमा पर भी है और ये भी एक ज्वालामुखी पर्वत है। माउंट एल्गन कहाँ पर है? केन्या, युगांडा में। कुछ चीज़ें इसमें ऐसे भी पूछ ली जाती है कि अफ्रीका के किस साइड में है, पूरा पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, तो इस तरह से भी पता होना चाहिए मैप में कहाँ कौन सी चीज़ है। फिर आता है माउंट कैमरून। माउंट कैमरून जो है कैमरून में स्थित है, एक सक्रिय ज्वालामुखी है माउंट कैमरून। फिर आता है कटंगा पर्वत। कटंगा पर्वत जो है जायरे और जाम्बिया में स्थित है, यहाँ पर स्थित है जायरे और जाम्बिया में। फिर आता है मुचिंगा पर्वत जो कि तंजानिया, जाम्बिया और मलावी में है। मुचिंगा पर्वत कहाँ है? जो कि तंजानिया, जाम्बिया और मलावी में है। फिर आता है लोमा पर्वत गिनी और सियरा लियोन में, गिनी और सियरा लियोन में है यहाँ पर लोमा पर्वत। फिर आता है जॉस पठार जो कि नाइजीरिया में है, जॉस पठार। फिर टेबल पर्वत दक्षिण अफ्रीका में है टेबल पर्वत, यहाँ पे एक पठारी एक रूप है ये। नेक्स्ट बात करेंगे अगला बिंगा पर्वत मोजाम्बिक में है बिंगा पर्वत। फिर आता है ड्रेकेंसबर्ग जो कि दक्षिण अफ्रीका में है। ड्रेकेंसबर्ग जो है ये अवशिष्ट पर्वत है, पूछ लिया जाता है कि किस तरह का पर्वत है ड्रेकेंसबर्ग। यहाँ पर स्थित है ड्रेकेंसबर्ग और ये एक अवशिष्ट पर्वत है। और इससे पहले जो हमने सबसे बड़ा जो पर्वत देखा था यहाँ पे अफ्रीका महाद्वीप का, वो है एटलस माउंटेन। एटलस माउंटेन जो है नवीन पर्वत है, नवीन मोड़दार पर्वत है। फिर कुछ पठार यहाँ पर, अबिशीनिया पठार, अबिशीनिया पठार कहाँ पर है? इथोपिया में। अदामावा पठार कहाँ है? नाइजीरिया और कैमरून में। नाइजीरिया और कैमरून में है अदामावा। और यहाँ पर इथोपिया में कौन सा है? तो अबिशीनिया पठार है। आगे बात करेंगे मरुस्थल की, तो सबसे बड़ा मरुस्थल और विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल यही है, सहारा मरुस्थल। ये पूरा उत्तरी अफ्रीका में फैला हुआ है, रेतीला है ये। इसकी जो रेतीले क्षेत्र को कहा, क्या कहा जाता है? तो अर्घ सहारा। रेतीला भी है, कहीं पथरीला भी है। जो पथरीला क्षेत्र होता है उसको हमदा सहारा कहते हैं और जो रेतीला क्षेत्र होता है उसे अर्घ सहारा कहा जाता है। फिर आता है नूबियन मरुस्थल जो कि उत्तर पूर्वी सूडान में स्थित है। नूबियन मरुस्थल, ये सहारा का पूर्वी भाग जो होता है उसको नूबियन मरुस्थल कह दिया जाता है। सहारा को अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम से भी जाना जाता है। नील नदी और लाल सागर के बीच का ये क्षेत्र होता है नूबियन मरुस्थल। मिस्र में आपने देखा होगा नील नदी बह रही है, इधर सुएज नहर है, इधर लाल सागर है, इधर लाल सागर हो गया, तो इसके बीच वाला जो मरुस्थल है उसको कहते हैं नूबियन मरुस्थल।
आगे देखेंगे यहाँ पर नामीब मरुस्थल, ये नामीबिया से दक्षिण अफ्रीका तक फैला हुआ है। दक्षिण में नामीबिया से लेकर दक्षिण अफ्रीका तक फैला हुआ है नामीब मरुस्थल। फिर आता है कालाहारी, जो कि नामीबिया, बोत्सवाना और दक्षिण अफ्रीका तीनों में फैला हुआ है। कालाहारी मरुस्थल जहाँ पे बुशमैन जनजाति पाई जाती है। जनजातियों का सेक्शन अलग एक जनजाति वाले वीडियो में तीन चार दिन पहले किया है, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट दी हुई है। कालाहारी मरुस्थल की बात करें तो नामीबिया, बोत्सवाना और दक्षिण अफ्रीका में है। नूबियन मरुस्थल कहाँ है? नूबियन मरुस्थल मिस्र में है। अभी हमने देखा था नूबियन मरुस्थल यही वाला है, उत्तर पूर्वी सूडान और नील नदी और लाल सागर के बीच का ये क्षेत्र है, तो ये मिस्र में भी आता है, मिस्र। आगे बात करेंगे नेक्स्ट जो है वो है अन्य प्रमुख बिंदु जो है, घास के मैदान कौन कौन सी यहाँ पर, तो सवाना है। सवाना कैसा घास का मैदान है, तो उष्णकटिबंधीय है, मतलब गर्मी यहाँ पर ज़्यादा होती है। भूमध्य रेखा के आसपास वाला क्षेत्र क्या कहा जाता है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। इधर कर्क रेखा तक, इधर मकर रेखा तक। वेल्ड जो है ये शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है जो कि दक्षिण अफ्रीका में है। ये मैदान पूछे जाते हैं अक्सर मैचिंग में, तो वेल्ड दक्षिण अफ्रीका में है। फिर जो साउथ अफ्रीका है ये सोने के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है और यहाँ का जो जोहान्सबर्ग है इसको सोने की मंडी कहा जाता है। साउथ अफ्रीका का जोहान्सबर्ग सोने की मंडी कहलाता है। घाना के तट को क्या कहा जाता है, गोल्ड कोस्ट। घाना के तट को गोल्ड कोस्ट कहा जाता है। ये भी सोने के लिए काफ़ी फेमस हुआ करता था। फिर किम्बर्ले खान कहाँ है? किम्बर्ले खान जो है सोना और हीरा से संबंधित है। दक्षिण अफ्रीका की किम्बर्ले खान काफ़ी फेमस है। कोयला के लिए प्रसिद्ध जो देश है वो है तंजानिया और दक्षिण अफ्रीका। जो दक्षिण अफ्रीका का नटाल एरिया आगे आगे हम देखेंगे वो अब कोयले के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। तांबा और कोबाल्ट जो है ये जायरे का प्रसिद्ध है, तांबा और कोबाल्ट। लौंग द्वीप, लौंग द्वीप या फिर लौंग का उत्पादन यहाँ पे ज़्यादा होता है इसलिए लौंग द्वीप कह दिया जाता है। पंबा और जंजीबार, पंबा और जंजीबार लौंग इलायची के लिए प्रसिद्ध है। दोनों कहाँ पर हैं? पंबा और जंजीबार, जंजीबार ये पूछा जा चुका है, दोनों तंजानिया में है। आगे यहाँ पे बात करेंगे नेक्स्ट जो है वो है पुराना नाम, कुछ पुराने नाम दिए गए हैं जिनका पूछा जा सकता है कि इनका पुराना नाम क्या है। तो मेडागास्कर, मेडागास्कर ये पुराना नाम था, अब नया नाम क्या है? तो इसका नया नाम है मालागासी। मेडागास्कर पुराना नाम था, नया नाम है मालागासी। बोत्सवाना का पुराना नाम क्या है? तो बेचुआना लैंड। जाम्बिया का पुराना नाम है उत्तरी रोडेशिया, ये पूछा जा चुका है पहले। और जिम्बाब्वे का पुराना नाम है दक्षिणी रोडेशिया। फिर इथोपिया का पुराना नाम है अबिसीनिया और लुसाका जो कि जिम्बाब्वे जाम्बिया की राजधानी है लुसाका, इसका पुराना नाम लुसाका का क्या था? तो सेलिसबरी, सेलिसबरी लुसाका का पुराना नाम था और लुसाका अभी क्या है? जाम्बिया की कैपिटल। आगे बात करेंगे नेक्स्ट, स्लेव कोस्ट किसको कहा जाता है? तो स्लेव कोस्ट टोगो, बेनिन और नाइजीरिया को कहते हैं। टोगो, बेनिन और नाइजीरिया, आपने देखा होगा इधर है, इधर वाला एरिया है यहाँ पर स्लेव कोस्ट टोगो, बेनिन और नाइजीरिया, टोगो, बेनिन और नाइजीरिया। फिर आता है अल अजीजिया कहाँ पर है? तो लीबिया में है। ये सबसे गर्म स्थल है अफ्रीका का, सबसे गर्म गर्म जो रिकॉर्ड किया गया है अल अजीजिया में। फिर कॉन्गो नदी जो है ये डेल्टा नहीं बनाती है। ट्रांसवाल और नटाल कोयला खान कहाँ पर है? ट्रांसवाल और नटाल दोनों कोयला की खाने हैं और दोनों कहाँ पर हैं? दक्षिण अफ्रीका में। सोमालिया और पूर्वी इथोपिया के चरवाहे क्या कहे जाते हैं? सोमालिया और पूर्वी अफ्रीका के जो चरवाहे हैं उनको गल्ला कहा जाता है।
कागज़ बनाने में एक घास प्रयुक्त होती है जिसका नाम है एस्पेरेटो घास। एस्पेरेटो घास जो है उत्तरी अफ्रीका में काफ़ी पाई जाती है। पूछा जा सकता है कि इसलिए मतलब किसका, किस यूज़ में आती है या फिर कहाँ पे पाई जाती है, तो उत्तरी अफ्रीका में पाई जाती है। फिर आता है सर्वाधिक कोको कहाँ पाया जाता है, तो आइवरी कोस्ट में। सर्वाधिक कोको आइवरी कोस्ट में। नाइजर नदी को पाम तेल की नदी भी कहा जाता है। इसके अलावा मिस्र के किसान को फेल्ला कहते हैं, मिस्र के किसान को फेल्ला कहते हैं। अब कर्क रेखा कहाँ कहाँ से होकर जाती है, तो कर्क रेखा देखिए वेस्टर्न सहारा से जाएगी। वेस्टर्न सहारा साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा होती है वेस्टर्न सहारा। उसके बाद मैरितोनिया, माली, अल्जीरिया। फिर यहाँ पे जब तक मैप नहीं क्लियर रहेगा तब तक ये याद नहीं होता, कितना भी ट्रिक बना लो। फिर यहाँ पे हो गया वेस्टर्न सहारा, मैरितोनिया, माली, फिर आता है Algeria, Niger, Libya, Chad, Egypt, बस इतने कंट्रीज से होकर जाती है। और ये ऊपर वाले कंट्रीज याद करने की एक ट्रिक होती है, M A L E, M A L E, male, ये मेल हो गया और इधर वेस्टर्न सहारा से भी जाएगी, तो ये याद रखना है। और इधर माली, मैरितोनिया, नाइजर और चाड। नेक्स्ट बात करेंगे भूमध्य सागर की, भूमध्य रेखा की। तो भूमध्य रेखा जो है साओ टोमे, साओ टोमे प्रिंसेप, ज़्यादा भूमध्य रेखा ही पूछी जाती है, तो साओ टोमे और प्रिंसेप। नेक्स्ट यहाँ पे है जो गैबोन, साओ टोमे प्रिंसेप यहाँ पे छोटा सा द्वीप है। फिर आता है गैबोन, ये ग्रीन वाला। फिर आता है Republic of Congo, Republic of Congo, उसके बाद Democratic Republic of Congo, Congo, Democratic Republic of Congo. फिर आता है Uganda, Kenya, Somalia, Uganda, Kenya, Somalia. तो इतने कंट्रीज से होकर जाती है भूमध्य रेखा। मकर रेखा जो है नामीबिया, बोत्सवाना, दक्षिण अफ्रीका और मोजाम्बिक, नामीबिया, बोत्सवाना, दक्षिण अफ्रीका और मोजाम्बिक। फिर मेडागास्कर, यहाँ पे मेडागास्कर नहीं लिखा, मेडागास्कर भी होगा, ये अफ्रीका का ही आता है मेडागास्कर। तो इतनी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी, कर्क रेखा, मकर रेखा, भूमध्य रेखा जरूर अच्छे से देख लीजिएगा अपने अपने आपके पास जो मैप होगा उससे भी। वीडियो पसंद आया हो, यूजफुल लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को देखेंगे मैप के माध्यम से, जो चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट होगी और ख़ास करके इसमें जो इंपॉर्टेंट पार्ट है ये कैरेबियन सी वाला जो छोटे छोटे द्वीप समूह है यहाँ पर द्वीप हैं उनको देखेंगे। और ये जो उत्तरी अमेरिका दक्षिणी अमेरिका के बीच में जो कंट्रीज़ हैं छोटे, इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है, इनका क्रम, इनकी राजधानी और इनके बारे में जो चीज़ें पूछी जाती हैं वो सभी इसमें कवर करेंगे। ज़्यादा फोकस इसी पार्ट पर करना है हमें। और ये सीरीज़ आपको पसंद आ रही हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दिया करिए, जिससे पता चलता रहता है कि कितनी चीज़ें जो है सही चल रही हैं या नहीं चल रही हैं। तो चलिए सबसे पहले ये जो उत्तरी अमेरिका है ये तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है और ये विश्व के भूभाग का कितना है तो 16.3 परसेंट, सोलह दशमलव तीन परसेंट है पूरे भूभाग का, अगर सिर्फ स्थल पार्ट की बात की जाए तो। और इससे पहले जो सबसे बड़ा महाद्वीप था एशिया महाद्वीप, वो था लगभग थर्टी परसेंट, पूरे विश्व का लगभग थर्टी परसेंट था एशिया महाद्वीप, और ये सिक्सटीन पॉइंट थ्री परसेंट। इसकी खोज किसने की थी? तो खोज की थी कोलंबस ने, जो समुद्री मार्ग से चौदह सौ बानबे में खोज की थी। लोग पहले से भी यहाँ पर रहते होंगे, लेकिन जो समुद्री मार्ग से किसी एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप तक कोलंबस ने यहाँ पर यात्रा की थी। और नाम क्या दिया था इसको? तो नाम दिया था नई दुनिया।
अब इसका नाम अमेरिका कैसे पड़ा था? तो एक पुर्तगाली नाविक थे जिनका नाम था अमेरिगो वेस्पुक्की, अमेरिगो वेस्पुक्की। तो ये जो है पहले जो मेन पार्ट है अमेरिका का, वहाँ पे सबसे पहले कौन पहुँचा था इसके स्थल भाग पर? तो अमेरिगो वेस्पुक्की पहुँचे, पहुँचे थे और इन्हीं के नाम पे इसका नाम पड़ गया था, इसका नाम पड़ गया था अमेरिका। और ये जो कोलंबस थे ये कहाँ के थे? कोलंबस थे स्पेन के। अब थोड़ा सा ओवरव्यू देख लेते हैं कि चारों तरफ इसके क्या क्या है। तो उत्तर में क्या है? तो उत्तर में है आर्कटिक ओशन, आर्कटिक महासागर है ये वाला। और इधर जो है यहाँ पे एक चुक्ची सागर है जो हमने देखा था बेरिंग जलसंधि, एशिया वाले पार्ट में भी देखा था बेरिंग जलसंधि। तो बेरिंग जलसंधि के ऊपर वाले साइड पे चुक्ची सागर था और नीचे वाली साइड पे यहाँ पर बेरिंग सी था। ये चुक्ची सागर है, ये बेरिंग सी है और ये वाला पार्ट जो रसिया का हो गया ये हो गई बेरिंग स्ट्रेट, बेरिंग जलसंधि। और ये जो अलास्का पार्ट है ये अमेरिका का पार्ट है, यूएसए का पार्ट है, जो कि इसने रशिया से खरीदा है। इधर एक सागर हो गया इसके उत्तर में ही ब्यूफोर्ट सागर। इधर क्यून, क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड है, जो क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड पे जो चुंबकीय रेखा है उत्तरी ध्रुव वाली इसी से जाती है, क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड से। इसके अलावा ये बैफिन बे हो गई। बैफिन बे कहाँ पर है? तो ग्रीनलैंड और यहाँ पे कनाडा के बीच में स्थित है, ग्रीनलैंड और कनाडा के बीच में स्थित है बैफिन बे। नेक्स्ट है यहाँ पर एक डेविस स्ट्रेट है, डेविस जलसंधि है, जो कि ग्रीनलैंड को यहाँ पे कनाडा से कह सकते हैं या उत्तरी अमेरिका महाद्वीप से अलग करती है, डेविस जलसंधि। ये एलिस मेरे आइलैंड है, अभी हमें आगे देखना है। यहाँ पे ये एलिस मेरे आइलैंड हो गया। इधर हडसन की खाड़ी हो गई, हडसन की खाड़ी बहुत बड़ी खाड़ी है। इधर लेब्राडोर सागर हो गया, तो लेब्राडोर सागर इधर है, इधर बैफिन बे, बीच में क्या है, ये है डेविस जलसंधि। नेक्स्ट यहाँ पे कुछ चीज़ें आसपास की बस देखनी है हमें। कनाडा के नीचे ये सबसे बड़ा कंट्री हो गया यहाँ का कनाडा, जो कि सेकंड लार्जेस्ट है पूरे विश्व का, सबसे बड़ा देश रूस है, सेकंड पे कनाडा आता है। और इसी में है ये नीचे वाला पार्ट यूएसए, ये है यूएसए या अमेरिका। सिर्फ इतने पार्ट की बात करें तो ये छोटा है, लेकिन यूएसए की टेरिटरी बहुत बड़ी है। यूएसए की टेरिटरी अलास्का भी इसके यूएसए के बहुत सारे द्वीप हैं, तो वो सब मिला लिया जाए तो यूएसए बहुत बड़ा हो जाता है। आगे बात करते हैं, नीचे जो सबसे बड़ा मुख्य देश है वो है मैक्सिको। सबसे बड़ा यहाँ पे मुख्य देश जो हो गया मैक्सिको। तीन प्रमुख देश हो गए, एक तो कनाडा, एक यूएसए और एक मैक्सिको। और इसके जो पूरब में है नॉर्थ अटलांटिक सागर है, अटलांटिक सागर है मतलब, और अटलांटिक सागर के इधर में ये नॉर्थ अटलांटिक है क्योंकि भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा बीच से होकर जाती है, दक्षिणी अमेरिका से होकर जाती है, और इधर वाला जो ओशन होगा वो नॉर्थ अटलांटिक होगा। जो भूमध्य रेखा के ऊपर होगा वो नॉर्थ अटलांटिक होगा, नीचे जो होगा वो साउथ अटलांटिक। इधर जो है नॉर्थ पैसिफिक ओशन है, यानी प्रशांत महासागर है, पश्चिम में प्रशांत महासागर है। तो आगे यहाँ पे सबसे पहले कुछ और चीज़ें, उत्तर में हो गया आर्कटिक महासागर जो हमने देखा था, फिर पूर्व में हो गया अटलांटिक महासागर, पश्चिम में हो गया प्रशांत महासागर, पश्चिम में हो गया इधर वाला साइड प्रशांत महासागर, फिर दक्षिण में हो गया प्रशांत महासागर और दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप, प्रशांत महासागर और दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप दक्षिण में हो गए।
अब इसका जो बड़े देश है उसको देख लेते हैं, तीनों बड़े देश को। कनाडा की बात करें तो इसकी राजधानी है ओटावा। कनाडा की राजधानी ओटावा और ये विश्व का सेकंड लार्जेस्ट कंट्री है। और यहाँ पे अगर अमेरिका महाद्वीप की, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की बात करें तो सबसे बड़ा है। और इसके अलावा यहाँ पे कनाडा की ही सिर्फ बात कर ली जाए तो उत्तर में क्या क्या दिखा था अभी हमें, ब्यूफोर्ट सागर दिखा था, क्वीन एलिजाबेथ द्वीप दिखा था हमें, हडसन की खाड़ी दिखी थी और एलिस मरे द्वीप दिखा था। ये अगर पूरी बात की जाए उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की तो उसके भी उत्तर में है और कनाडा सबसे उत्तर में है उत्तरी महाद्वीप के, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के, तो इसलिए उसके उत्तर में भी यही चीज़ें होंगी, ब्यूफोर्ट सागर, क्वीन एलिजाबेथ द्वीप, हडसन की खाड़ी और एलिस मरे द्वीप। उत्तर पूर्व में क्या है तो ग्रीनलैंड है, बैफिन की खाड़ी है, लेब्राडोर सागर है। जो जो चीज़ें अभी हमने देखी थी यहाँ पर सभी है यहाँ पर। ये हो गई डेविस जलसंधि, बैफिन बे, लेब्राडोर सागर, इधर ग्रीनलैंड हो गया, इधर क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड हो गया और इधर ब्यूफोर्ट सागर। आगे बात करते हैं इसके दक्षिण में क्या है तो दक्षिण में है अमेरिका, यूएसए है इसके दक्षिण में। नेक्स्ट है कनाडा की झीलें। ये झीलों से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, यूपी पीसीएस में पहले भी पूछा जा चुका है, इनको अरेंज करने को आता है। तो यहाँ पे सभी झीलें देख लेते हैं। ग्रेट बियर हो गई, ग्रेट स्लेव, अथाबस्का, रेंडियर और विनीपेग। अब कनाडा की पांचों झीलें जो है यहाँ पे मैप के माध्यम से देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो सबसे उत्तर में है वो है ग्रेट बियर लेक, ये हो गई great bear lake. Great bear lake के बाद में जो अगली जो लेक है वो है great slave lake. Great slave lake से एक नदी निकलती है जिसका नाम है मैकेंजी नदी। ये है मैकेंजी नदी जो कि जाके ब्यूफोर्ट सागर में गिरती है। मैकेंजी नदी जो है ब्यूफोर्ट सागर में गिरती है, ग्रेट स्लेव से निकलती है और यहीं पे मैकेंजी रेंजेस भी हैं, मैकेंजी रेंजेस भी यहीं पर है। आगे बात करेंगे, पहली तो हो गई ग्रेट बियर, फिर आ गई स्लेव, फिर ये है अथाबस्का लेक। अथाबस्का लेक के बाद आएगी रेंडियर लेक, ये है रेंडियर लेक। नेक्स्ट है यहाँ पर सबसे लास्ट वाली विनीपेग। विनीपेग से एक नदी निकलती है जिसका नाम है नेल्सन नदी। नेल्सन नदी जाके हडसन की खाड़ी में गिरती है। नेल्सन नदी जो है हडसन की खाड़ी में आके गिरती है। तो पांचों लेक हो गई, सबसे पहले बियर, फिर आती है स्लेव, अथाबस्का, रेंडियर और विनीपेग। ये पांचों लेक बहुत पूछी जाती हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे, अगला जो कनाडा के बारे में इम्पोर्टेंट है वो है इसकी जनसंख्या के बारे में कि जो इसका जो राजधानी है ओटावा, वहाँ से ज़्यादा जनसंख्या मॉन्ट्रियल में रहती है। ओटावा के बगल में ही है मॉन्ट्रियल, तो वहाँ पे रहती है सबसे ज़्यादा जनसंख्या। और मॉन्ट्रियल का फेमस जो उद्योग है वो है कागज़ उद्योग, क्योंकि यहाँ की जो पेड़ होते हैं उसकी नरम लकड़ी पाई जाती है तो उसकी लुगदी बना के कागज़ बनाया जाता है। तो मॉन्ट्रियल शहर जो है कागज़ उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। अगला यहाँ पे बात करेंगे विनिपेग जो इसका शहर है, जो कि विनिपेग जो झील है उसके पास है, तो ये संसार की सबसे बड़ी गेहूँ मंडी कही जाती है। संसार की सबसे बड़ी गेहूँ मंडी विनिपेग नगर को कहा जाता है। विश्व का जो सबसे बड़ा पार्क है वो भी यही है, Wood Buffalo National Park. Wood Buffalo National Park कहाँ है? तो कनाडा में है। एलिजाबेथ द्वीप पर पृथ्वी की उत्तरी चुंबकीय ध्रुव स्थित है। पृथ्वी का उत्तरी चुंबकीय ध्रुव कहाँ पर स्थित है? तो एलिजाबेथ द्वीप पर, जो कि कनाडा के अंतर्गत आता है, जो कि उत्तर में था।
अब अमेरिका की बात कर लेते हैं। जो इसका फिजिकल फीचर है उत्तरी अमेरिका का, जो भौगोलिक जो स्थिति है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसकी, उसके ये वाली स्थिति से जो पॉलिटिकल स्थिति है। अमेरिका की बात करें तो रूस, कनाडा, चीन के बाद ये चौथा सबसे बड़ा देश है। सिर्फ अमेरिका की यहाँ पे बात की जा रही है ये वाले एरिया की। अगर इसकी सभी टेरिटरी मिला ली जाएगी, जितनी भी जगह जगह पे इसके द्वीप हैं वो सब मिला लिया जाएगा, तब ये थर्ड पे आ जाता है। यूएसए जो है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका अगर कहा जाए, यूएसए अगर लिखा रहे तो तीसरा सबसे बड़ा देश हो जाता है। लेकिन ये अगर यूएसए की जगह पे सिर्फ अमेरिका लिखा रहे तब वो फोर्थ लार्जेस्ट होता है। आपने जहाँ पे भी लिखा देखा होगा, अगर यूएसए लिखा होगा तो थर्ड होगा, अगर अमेरिका सिर्फ लिखा होगा तो चौथा बड़ा देश होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर यूएसए की स्थापना कब हुई थी? स्थापना हुई थी 4 जुलाई को, 4 जुलाई 1776 को, 1776 को। अब ब्रिटेन ने इसको कब आज़ादी दी थी, अपनी स्वतंत्रता कब दी थी, मतलब खुद से आज़ाद कब किया था? तो 4 नवंबर 1782 को, 4 नवंबर 1782 को। इसका जो दिवस मनाया जाता है 4 जुलाई को ही मनाया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे यूएसए ने अलास्का, अलास्का किसे खरीदा था? तो सोवियत संघ रूस जब था अठारह सौ उनसठ में खरीदा था। अठारह सौ उनसठ में अलास्का वाला पार्ट जो कि कनाडा के उत्तर में लगा हुआ था, तो वो जो है खरीदा था किससे? तो सोवियत संघ रूस से खरीदा था सत्रह सौ उनसठ में। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है पीसीएस में पिछली बार। और ये जो अलास्का है इसको राज्य का दर्जा कब दिया था अमेरिका ने? तो सत्रह सौ सा-, उन्नीस सौ साठ में राज्य का दर्जा मिला था 1960 में, खरीद लिया था उन्नीस सौ, अठारह सौ उनसठ में ही, 100 साल पहले खरीद लिया था और दर्जा दिया राज्य का 1960 में आके। नेक्स्ट है यहाँ पर 1960 में ही हवाई को, हवाई द्वीप जो है अमेरिका में, प्रशांत महासागर में स्थित ये द्वीप है हवाई द्वीप, छोटे-छोटे, इधर ही स्थित है मैप में हवाई द्वीप, तो यही हवाई द्वीप है, इनको भी 1960 में ही दर्जा मिला। तो हवाई द्वीप को भी 1960 में राज्य का दर्जा मिला और यहाँ पे अलास्का को भी, अलास्का वाले एरिया को भी 1960 में ही राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ था। अगला जो प्रमुख चीज़ है यहाँ पर, यूएसए के चार बड़े राज्य कौन-कौन से हैं? तो चार बड़े राज्य हैं अलास्का, टेक्सास, कैलिफोर्निया और मोंटाना। कहाँ कहाँ पर हैं, किस किस एरिया में, तो प्रमुख यहाँ पे जो इसके शहर हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे वाशिंगटन डीसी, वाशिंगटन डीसी यहाँ पर है जो कि इसकी राजधानी है। तो पूछा जा सकता है इसकी राजधानी किस कोस्ट पर स्थित है, किस मतलब उत्तरी में, उत्तर में है या फिर दक्षिण में है, तो ये पूर्व में है। वाशिंगटन डीसी जो है पूर्व में है और इसका एक वाशिंगटन शहर भी है इधर जो कि इसके पश्चिम में है। वाशिंगटन इधर भी है, ये वाशिंगटन डीसी जो कि कैपिटल है। इसके अलावा न्यू जर्सी यहाँ पर स्थित है। न्यूयॉर्क जो है यहाँ पे इस जगह पे स्थित है न्यूयॉर्क, अभी हम देखेंगे मैप में, जो मेन मैप है उस पर भी यहाँ पर स्थित है मैप। यहाँ पे ग्रेट लेक्स हैं, जो पांचों लेक्स हैं अभी वो भी देखना है, कवर करना है मैप के माध्यम से ही। इधर जो है ये मोंटाना सिटी है, मोंटाना स्टेट है। इसके अलावा इधर ओ, ओ, एरिजोना स्टेट है, इधर टेक्सास है। ये है कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया पूछा जाता है किस साइड है, तो ये है कैलिफोर्निया और उसमें एक शहर है सैन फ्रांसिस्को। ये हो गई कारपेंट्रिया की खाड़ी, कारपेंट्रिया की खाड़ी है ये। ये है फ्लोरिडा, इधर वाला जो लटका हुआ पार्ट है इसको कहते हैं फ्लोरिडा, और इसके जो दक्षिण में है मैक्सिको की खाड़ी। ये पूरा हो गया अमेरिका।
और अमेरिका के यहाँ पे दक्षिण में क्या आ जाता है? मैक्सिको। मैक्सिको ज़्यादा नहीं पढ़ना है हमें, थोड़ा बहुत यहाँ पे मैक्सिको के बारे में देखना है बस। मैक्सिको की राजधानी क्या है? Mexico city. अब यहाँ पे अमेरिका की बात करें तो सबसे बड़ा जो इसका राज्य हो गया अलास्का। अलास्का जो कि कनाडा से लगा हुआ था वो सबसे बड़ा राज्य हो गया इसका। नेक्स्ट यहाँ पे है दूसरा जो सबसे बड़ा यहाँ पर राज्य है अमेरिका का वो है टेक्सास। ये टेक्सास राज्य है जो सेकंड लार्जेस्ट है। फिर कैलिफोर्निया आता है तीसरे नंबर पर कैलिफोर्निया, और चौथे नंबर पर मोन्टाना। तीसरे नंबर पर कैलिफोर्निया, चौथे नंबर पर मोन्टाना। अब मैक्सिको के बारे में सिर्फ इतना देखना है कि मैक्सिको की राजधानी क्या है, मैक्सिको सिटी, और यहाँ पर स्थित है। और इसी से बीच वाले सभी जो छोटे छोटे कंट्री हैं उसको देखना है, वो जो लटके हुए कंट्री हैं जो अटलांटिक और प्रशांत महासागर की, इधर अटलांटिक ओशन है, इधर प्रशांत महासागर है, इसके बीच वाले कंट्री देखने हैं। पहले ग्रेट लेक्स दे, दे, देख लेते हैं, जो पश्चिम से पूर्व पांचों लेक हैं ग्रेट लेक्स, इसमें कौन कौन सी आती है? तो लेक सुपीरियर आती है, ये सुपीरियर हो गई, सबसे पश्चिम में सुपीरियर आती है। और सुपीरियर जो है ये कनाडा और अमेरिका के बीच में स्थित है, दोनों सीमा पर स्थित है। सिर्फ एक ग्रेट लेक्स में सिर्फ एक लेक है मिशिगन लेक, जो कि सिर्फ और सिर्फ अमेरिका में स्थित है। बाकी जितनी लेक्स हैं सब अमेरिका कनाडा से सीमा साझा करती हैं। अब ग्रेट सुपीरियर के पास एक शहर है जिसका नाम है डुलुथ शहर। ग्रेट सुपीरियर के पास एक शहर है जिसका नाम है डुलुथ शहर, जो कि यूएसए का शहर है। डुलुथ किसका है? यूएसए का शहर है। डुलुथ कहाँ पर स्थित है? तो ये है डुलुथ, ग्रेट लेक सुपीरियर के पास डुलुथ है। इसके अलावा थंडर बे भी यहीं पर है। थंडर बे कहाँ है? यहीं पर स्थित है, लेक सुपीरियर के पास यही थंडर बे स्थित है, जो कि कनाडा के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट जो अगली यहाँ पे झील है वो है लेक मिशिगन। लेक मिशिगन की बात करें तो सेकंड वाली है ये वाली लेक मिशिगन है, जो कि पूरी तरह से अमेरिका में है और इसके तट पर शिकागो शहर स्थित है। शिकागो जो है इसके तट पर स्थित है, ये है शिकागो, ये वाला है शिकागो जो कि मिशिगन के तट पर स्थित है। नेक्स्ट है यहाँ पर लेक ह्यूरन, जो कि अमेरिका और कनाडा की सीमा पर है ह्यूरन, और इसकी सीमा पर क्या है? लवास और किसविल्ले। लेक ह्यूरन की सीमा पर लवास और किसविल्ले शहर हैं, जो कि दोनों यूएसए के शहर हैं। याद रखना है सिर्फ लवास और किसविल्ले यूएसए के हैं, लेक ह्यूरन के पास स्थित है। फिर आती है लेक ईरी, ये हो गई लेक ईरी। लेक ईरी भी अमेरिका कनाडा की सीमा पर है। इसके पास जो है बफेलो और टोलेडो शहर स्थित है। बफेलो और टोलेडो शहर यूएसए के किसके पास है? लेक ईरी के पास। फिर आती है लेक ओंटारियो, जो सबसे लास्ट वाली सबसे पूर्व में स्थित है लेक ओंटारियो, और इसकी सीमा पर क्या है? तो टोरंटो और हैमिल्टन। टोरंटो और हैमिल्टन जो है ये ग्रेट लेक ओंटारियो के पास है। इधर हो गया टोरंटो और इधर ही हो गया यहाँ पे हैमिल्टन हो गया, जो कि दोनों कनाडा के हैं, दोनों कनाडा के हैं। आगे बात करेंगे, फिर से देख लीजिए पश्चिम से पूर्व, पहले लेक सुपीरियर, लेक मिशिगन, फिर लेक ह्यूरन, लेक इरी, फिर लेक ओंटारियो। ये जो झील वाला सेक्शन है पहले भी हमने देख लिया है कि इसके बीच में क्या नहर है क्या, फिर झील वाला सेक्शन अलग से दो तीन वीडियो पहले है, प्लेलिस्ट में ही मिल जाएगा। अब सेंट्रल अमेरिका की बात करते हैं। सेंट्रल अमेरिका में उत्तर से दक्षिण कौन कौन से कंट्री आते हैं?
सबसे उत्तर में जो यहाँ पे आएगा बेलीज आता है, सबसे उत्तर में बेलीज है और ये है बेलीज। ये ग्रीन वाला जो पार्ट है मैप में देखिए, ये है बेलीज, ये हो गया बेलीज। और बेलीज की राजधानी क्या है? बेलमोपन। बेलीज की राजधानी क्या है? बेलमोपन। और ये जो है प्रशा यहाँ पे प्रशांत महासागर से सीमा साझा नहीं करता है, प्रशांत महासागर से ये सीमा साझा नहीं करता है बेलीज जो यहाँ पे देश है। पूछा जा सकता है कि निम्न में से जो बीच में सेंट्रल अमेरिका वाले कंट्रीज़ हैं इनमें से कौन सा जो है उससे प्रशांत महासागर से सीमा साझा नहीं करता। तो ये बेलीज जो है अटलांटिक से साझा करता है लेकिन प्रशांत से साझा नहीं करता है। सेकंड जो यहाँ पे कंट्री आता है वो है ग्वाटेमाला। ये वाला है ग्वाटेमाला, बैगनी वाला कलर जो है, और इसकी राजधानी क्या है? तो ग्वाटेमाला सिटी। इसकी राजधानी है ग्वाटेमाला सिटी। और ये जो है बाकी जितने भी देश होंगे अभी वो अटलांटिक से भी सीमा साझा कर रहे होंगे और प्रशांत से भी कर रहे होंगे। सिर्फ दो कंट्री यहाँ पर हैं, बेलीज और एल सल्वाडोर। तो एल सल्वाडोर केवल प्रशांत से करता है, बेलीज केवल अटलांटिक से करता है। बाकी जितने कंट्री हैं यहाँ पे वो दोनों से करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे जो कंट्री आता है ये ब्लू वाला है होंडुरास। ब्लू वाला जो है ये होंडुरास कंट्री है और ये जो है इसकी राजधानी क्या है? टेगुसिगल्पा। इसकी राजधानी है टेगुसिगल्पा और ये अटलांटिक और प्रशांत दोनों से सीमा साझा कर रहा है। अगला आता है एल सल्वाडोर। ये है एल सल्वाडोर जो कि यहाँ पे केवल प्रशांत महासागर से सीमा साझा करता है। इसकी राजधानी क्या है? सान सल्वाडोर। एल सल्वाडोर जो है केवल प्रशांत से सीमा साझा करेगा, अटलांटिक से नहीं करेगा। अगला आता है निकारागुआ, जिसकी राजधानी है, पीला वाला है निकारागुआ, इसकी राजधानी है मानागुआ। और इसकी इसके बारे में बस इतना है कि प्रशांत और यहाँ पे अटलांटिक दोनों से सीमा साझा करता है। फिर आता है कोस्टा रिका, ये है कोस्टा रिका रेड वाला। कोस्टा रिका की राजधानी है सान जोस और ये भी दोनों से सीमा साझा करता है, दोनों महासागरों से। फिर नेक्स्ट आता है पनामा। पनामा जो है सबसे पूरब में, सबसे दक्षिण की बात, उत्तर से दक्षिण देखें तो सबसे दक्षिण में आएगा पनामा। और राजधानी क्या है? पनामा सिटी। और ये किससे जुड़ता है? तो ये जो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप है उसके कोलंबिया जो उसका यहाँ पे कोलंबिया देश है, कोलंबिया देश से सीमा साझा करता है पनामा सिटी, पनामा देश। और यहीं पे है सुएज नहर, पनामा में ही है सुएज नहर। नेक्स्ट बात करेंगे, फिर से देख लीजिए इसको उत्तर से दक्षिण एक बार। इधर हो गया बेलीज, ऊपर हो गया सबसे ये बेलीज, फिर आता है ग्वाटेमाला, इधर आता है होंडुरास और इधर El Salvador. Belize, Guatemala, Honduras, El Salvador, Nicaragua, Costa Rica, फिर पनामा। अगला है जो कैरेबियन कंट्री है उसको देख लेते हैं। कैरेबियन कंट्री में ये जो इधर हमने देखा था, इधर मैक्सिको हो गया और ये सेंट्रल अमेरिका वाला जो भी हमने देखा, और ये हो गया बीच में जो सागर, इसको कहते हैं कैरेबियन सागर। कैरेबियन सागर में जो देश हैं ये पूछे जाते हैं। पश्चिम से पूर्व देख लेते हैं। सबसे पहले क्यूबा, क्यूबा की राजधानी क्या है? हवाना। ये हो गया क्यूबा, इसकी राजधानी है हवाना।
फिर आता है जमैका। जमैका ये इसके दक्षिण में है, क्यूबा के दक्षिण में है और थोड़ा पूरब करके है। तो जमैका की राजधानी क्या है? किंगस्टन। जमैका की राजधानी है किंगस्टन। फिर आता है हैती। हैती हैती की राजधानी पोर्ट प्रिंस। पोर्ट प्रिंस किसकी राजधानी है? तो ये है हैती की राजधानी। और ये सभी कैरेबियन कंट्री, ऐसे भी पूछ लिया जाता है निम्न में से कौन से कैरेबियन कंट्री हैं। फिर आता है डोमिनिकन रिपब्लिक। डोमिनिकन रिपब्लिक की राजधानी क्या है? तो सोंटो डोमिंगो। सोंटो डोमिंगा जो है ये डोमिकन, डोमिनिकन रिपब्लिक की राजधानी है। फिर आता है सान जुआन। सान जुआन की राजधानी क्या है? प्यूर्टो रिको। यहाँ पे सान जुआन, इसकी राजधानी प्यूर्टो रिको। फिर आता है वर्जिन आइलैंड एंटीगुआ। कुछ की यहाँ पर कैपिटल भी पूछ ली जाती है, जैसे ग्रेनाडा है, ग्रेनाडा की कैपिटल सेंट जॉर्ज है, यहाँ पर है ग्रेनाडा, इसकी कैपिटल है सेंट जॉर्ज। फिर बारबाडोस भी आता है, यहीं पर बारबाडोस है जिसकी कैपिटल है ब्रिज टाउन। बहामास है, बहामास उत्तर में, मैक्सिको के बगल में, इधर हो गया बहामास, बहामास। और बहामास की कैपिटल क्या है? नसाउ। बरमूडा आता है यहाँ पर, बरमूडा की कैपिटल है हैमिल्टन। फिर ट्रिनिडाड एंड टोबैगो आता है जिसकी पोर्ट ऑफ स्पेन है। ट्रिनिडाड एंड टोबैगो की यहाँ पर है टोबैगो, इसकी जो है पोर्ट ऑफ स्पेन है। अभी हमने देखा था बरमूडा कहाँ है, तो बरमूडा इसी यहीं पर स्थित है, बरमूडा इधर ही आसपास है बरमूडा। नेक्स्ट बात करते हैं, बरमूडा ट्रायंगल भी आपने सुना होगा, वही है ये। फिर आता है फिजिकल फीचर की बात कर लेते हैं कुछ, कहाँ कहाँ पे कौन सी पर्वत श्रेणियाँ वगैरह हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर ब्रुक्स रेंजेस हैं, इधर ही अलास्का से शुरू करें, ब्रुक्स रेंजेस हैं यहाँ पर। इधर हो गई मैकेंजी रेंजेस, ये कनाडा वाला एरिया है, पूरा उत्तरी अमेरिका महाद्वीप बना हुआ है। फिर इधर अलास्का रेंज हो गई, अलास्का रेंज में ही मैकिनले चोटी है जो कि उत्तरी अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी है। इधर कोस्ट रेंजेस हो गई जो कोस्ट के बगल में है, यहाँ पे प्रशांत महासागर वाला जो कोस्ट है, ये पूरा रॉकी माउंटेन हो गया यहाँ से यहाँ तक पूरा रॉकी माउंटेन्स जो हैं इसके उत्तरी अमेरिका के पश्चिम में स्थित हैं। और इसी तरह का एक माउंटेन है एंडीज पर्वत, जो कि सबसे लंबी पर्वतमाला है जो कि दक्षिणी अमेरिका में है, ये वाला है रॉकीज, नवीन पर्वत है ये। फिर आता है इधर मोजावे मरुस्थल है, इधर वाला मोजावे मरुस्थल है, ये है कास्केड रेंजेस, ये कास्केड रेंजेस हो गई। इधर हो गई Sierra Nevada ranges, Sierra Nevada, बस हाँ दिमाग में ये चीज़ें रहनी चाहिए। इधर हो गई कनाडियन शील्ड जो उच्च भूमि है। फिर ये है लेब्राडोर कोस्ट, यहाँ से लेब्राडोर जलधारा भी आती है, लेब्राडोर सागर भी है यहाँ पर। फिर आगे बात करेंगे, ये लेब्राडोर सागर है यही वाला। फिर आती है लॉरेंशियन अपलैंड, लॉरेंशियन अपलैंड है ये। फिर अलेगेनी रेंजेस हैं, अलेगेनी माउंटेन्स है ये वाले ब्राउन वाले। फिर अपलेशियन माउंटेन है जो जो सबसे पुराने वाले पर्वत हैं, अपलेशियन पर्वत यहाँ पर हैं। फिर ब्लू रिज माउंटेन है यहाँ पर, ब्लू रिज माउंटेन। इधर है मिसिसिपी का डेल्टा, मिसिसिपी यहाँ नदी, एक नदी आती है जो कि कई सारी नदियाँ इसकी सहायक नदियाँ सबसे बड़ा डेल्टा यहाँ पर बनाती है। मिसिसिपी नदी का ये डेल्टा काफ़ी बड़ा है, वैसे तो सुंदरबन सबसे बड़ा डेल्टा है। आगे बात करेंगे ओजार्क पठार है यहाँ पर, ये हो गया ओजार्क पठार, इधर कोलोराडो पठार है, इधर अल्बर्ट श्रेणी है, ओचिंगा पर्वत है, ओचिंगा रेंजेस है यहाँ पर, मैक्सिकन पठार है, ये एडवर्ड पठार है, इधर सोनोरन का मरुस्थल है, सोनोरन मरुस्थल जो कि मैक्सिको में है। तो ये सभी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। सोनोरन जो है ये यूएसए और यहाँ पे मैक्सिको दोनों पे है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे, इधर यूकाटन चैनल है, ये यूकाटन चैनल हो गया, ये हो गई मैक्सिको की खाड़ी। तो इस तरह थोड़ा बहुत बस मैप जो है दिमाग में रहना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं अगला जो है, ये कुछ रेंज यहाँ पे भी है मैक्सिको में, सियरा माद्रे है, ये सियरा माद्रे रेंज है, मैक्सिकन पठार है। इधर पनामा, ये पनामा नहर है, ये बीच वाले कंट्रीज हो गए, इधर दक्षिणी अमेरिका हो गया। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं जल संधियों को। जल संधियों को मैप के माध्यम से देखेंगे, पूछी जाती हैं काफ़ी। तो पहले नेयर्स जल संधि आती है, नेयर्स जल संधि ये ब्लैक वाली है और ये ग्रीनलैंड और एलिस मरे द्वीप के बीच में स्थित है। ये एलिस मरे द्वीप, ये ग्रीनलैंड, इसके बीच में नेयर्स जल संधि है। फिर डेविस जल संधि आती है, डेविस जल संधि जो है ग्रीनलैंड और बैफिन द्वीप के बीच में स्थित है, ग्रीनलैंड और बैफिन द्वीप के बीच में स्थित है। फिर हडसन जल संधि जो कि बैफिन द्वीप और उनआवा द्वीप है एक, ये जो कि कनाडा का द्वीप है उनावा, क्यूबेक का है, ये क्यूबेक है यहाँ पर, इधर क्यूबेक है, इसके बीच में जो द्वीप स्थित यहाँ पे स्ट्रेट स्थित है, इसको हडसन स्ट्रेट कहा जाता है। इधर हो गई फ्लोरिडा स्टेट जो कि फ्लोरिडा और क्यूबा के बीच में, ये फ्लोरिडा हो गया, ये क्यूबा हो गया, बीच में जो स्ट्रेट है उसको कहा जाएगा फ्लोरिडा जल संधि। इधर है युकाटन जल संधि जो कि युकाटन प्रायद्वीप, ये युकाटन प्रायद्वीप और क्यूबा के बीच में स्थित है। युकाटन जल संधि युकाटन प्रायद्वीप और क्यूबा के बीच में स्थित है। अगली जो जल संधि है प्रमुख वो है बेरिंग जल संधि जो कि रशिया को अलग करती है अलास्का से, रशिया को अलास्का से अलग करने वाली बेरिंग जल संधि। तो ये जल संधियाँ भी इंपॉर्टेंट है। और वीडियो अगर पसंद आया हो, यूजफुल लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इतनी चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो पूछी जा सकती हैं, अक्सर एग्जाम में पूछी जाती हैं। और यूपी पीसीएस या RO/ARO कोई भी ग्रुप ज्वाइन करने के लिए जो नंबर दिया है इस पर WhatsApp करके डिटेल्स ले सकते हैं। Thank you so much for watching Breaktime Classes.